है। तो टूर्नामेंट में हम सबसे पहले आगे बढ़ेंगे। हमारे महानुभाव उपस्थित है वीआईपी डायस के ऊपर, उसका हम पुष्पगुच्छ देके स्वागत करेंगे। तो सबसे पहले हमारे समाज के उप प्रमुख श्री अश्विन भाई पटेल का स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं। पंकित भाई पटेल के हस्तक से पुष्पगुच्छ देके स्वागत किया जाएगा। तो एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए हमारे अश्विन भाई पटेल पाटीदार समाज के उप प्रमुख के लिए। उसके बाद हम डायस की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारे माननीय सम्माननीय मंत्री श्री पाटीदार समाज के चेतन भाई एडवोकेट सर, जिसके स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं। जय किशन भाई के हस्तक से पुष्पगुच्छ दे के स्वागत किया जाएगा, जय किशन भाई के हस्तक से। उसके बाद इस टूर्नामेंट को एक आशीर्वाद, अपना आशीर्वचन देने के लिए उपस्थित हुए हैं हमारे कथाकार श्री मितेश भाई जोशी सर जी, उसका स्वागत के लिए फिर से मैं पंकित भाई को इनवाइट करता हूं। पंकित भाई पुष्प गुच्छ के स्वागत करेंगे। हमारे कथाकार है श्री मान्य सम्मान्य मितेश भाई जोशी, जोरदार ताली होनी चाहिए साहब के लिए। उसके बाद हमारे समाज के फ्रंट लाइन के मेंबर किरण भाई पटेल, जिसके स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं हर्ष भाई को। हर्ष भाई के हस्तक से किरण भाई का स्वागत किया जाएगा। बहुत ही एनर्जेटिक इंसान और हर काम के लिए तत्पर रहता है, ऐसा कोई इंसान है तो किरण भाई पाटीदार समाज की ओर से। उसके बाद अनिल भाई पटेल, जिसका स्वागत के लिए मैं इनवाइट करता हूं विरल भाई। विरल भाई के हस्तक से अनिल भाई का स्वागत किया जाएगा पुष्प गुच्छ देने के बाद। दिव्येश भाई उर्फे दीपू भाई के स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं DZCA ग्राउंड के ऑनर त्रुषित भाई के हस्तक से स्वागत किया जाएगा दिव्येश भाई उर्फे दीपू भाई का। उसके बाद जीतू भाई अमीन सर का स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं बाबा फड़वेल। बाबा फड़वेल के हस्तक से स्वागत किया जाएगा जीतू भाई अमीन सर का। हरीश भाई पटेल सर का स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं हिरेन भाई को। हिरेन भाई पुष्पगुच्छ देके स्वागत करेंगे हरीश भाई पटेल सर का। उसके बाद हमारे मान्य सम्मानीय मितेश जोशी सर के साथ उपस्थित हुए श्री रमेश भाई, जिसका स्वागत के लिए इनवाइट करता हूं राहुल भाई। राहुल भाई वापी से बिलोंग करते हैं, तो राहुल भाई के हस्तक से स्वागत किया जाएगा।
टूर्नामेंट को आगे बढ़ाने से पहले और उद्घाटन को आगे बढ़ाने से पहले मैं इनवाइट करूंगा हमारे माननीय सम्माननीय मंत्री श्री चेतन भाई पटेल, जो अपनी जुबानी इस टूर्नामेंट के बारे में और हमारे पाटीदार समाज और जो इवेंट सेवा कार्य किया जाता है क्रिकेट के जरिए उसके बारे में अपनी जुबानी कुछ बनाएंगे। तो welcome sir, आपका स्वागत है। चेतन भाई पटेल के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए।
પ્રમુખ કેટરર્સ દ્વારા આયોજિત પાટીદાર ક્રિકેટ ટુર્નામેન્ટમાં આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત સમાજના ઉપપ્રમુખ શ્રી અશ્વિનભાઈ, કથાકાર શ્રી મેહુલભાઈ, સોરી મિતેશભાઈ, એમની સાથે ઉપસ્થિત રમેશભાઈ, મારા કારોબારી મંડળના તમામ સભ્યો તથા સમાજના સૌ ખેલાડી મિત્રો, આજની આ ટુર્નામેન્ટનો એ જે હેતુ છે કે અનાથ આશ્રમ માટે જો કોઈ આયોજન કર્યું હોય તો કદાચ આ સમાજ માટે પહેલું આયોજન હશે, તો એ આપણે આયોજન કરતાને જોરદાર દિલથી આપણે વધાવીએ. જનરલી આયોજન કોઈ પોતાના માટે કરતા હોય, પોતાના ગામ માટે કરતા હોય, પણ કોઈ પરોપકાર માટે બીજા માટે જો કોઈ આયોજન કર્યું હોય તો પંકિતભાઈ અને એમની સમગ્ર ટીમને ખરા દિલથી સમાજ વતી પણ અમે હૃદયપૂર્વક એમને અભિનંદન આપીએ છીએ. અને આવા સમયે આપણને સંતો મહંતોના આશીર્વાદ પણ અહીંયા ઉપસ્થિત છે, તો સો ટકા આપણે આપણા સમાજના દરેક ખેલાડીઓ આ ટુર્નામેન્ટને જે હેતુ માટે આયોજન કરેલું છે તો હેતુને સાર્થક થાય અને સમાજની ઇજ્જત કોઈ રીતે નુકસાન ન થાય એટલી ખેલદિલીપૂર્વક આ ટુર્નામેન્ટ આપણે સાથે રહીને રમીશું એવી હું આપ સૌને શુભેચ્છા આપું છું. અને ટુર્નામેન્ટનું આયોજન કરવા બદલ પંકિતભાઈ અને એમની સમગ્ર ટીમને પણ શુભેચ્છા આપું છું. અને સાથે અમારી કારોબારી તરફથી અમે અગિયાર હજાર રૂપિયા આ અનાથ આશ્રમ માટે દાન આપીએ છીએ.
Thank you, thank you. જોરદાર, ખૂબ જ સરસ વાત કરી સાહેબે આપણને આ ટુર્નામેન્ટ માટે. પાટીદાર સમાજ માટે ફરી એકવાર યાદ કરાવી દઉં કે પાટીદાર સમાજના ફ્રન્ટ લાઇનના મેમ્બર માન્ય સન્માન્ય રમેશ કાકા, જે સમાજના પ્રમુખશ્રી છે, હેલ્થ ઇસ્યુના કારણે ઉપસ્થિત નથી હોઈ શક્યા, તો તેમણે શુભકામના આપી છે ટુર્નામેન્ટ માટે, તો તેમનો પણ ખૂબ ખૂબ આભાર. તો ફરી એકવાર સેવા કાર્ય, હવે આપણે જે વ્યક્તિને સાંભળવા માટે જઈ રહ્યા છે તો આ વાત જણાવવી જરૂરી છે કે પાટીદાર સમાજ દ્વારા જેમસન ક્રિકેટ ગ્રાઉન્ડ ઉપર જ્યારે આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું તો સમાજના શિક્ષણ અને મેડિકલ ક્ષેત્રે પૈસાનો ઉપયોગ કરવામાં આવ્યો હતો. ત્યારબાદ ઉંડા ડ્રીમલેન્ડ દ્વારા આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું સંજય ફાર્મ ક્રિકેટ ગ્રાઉન્ડ ઉપર, ત્યાં પણ કમસે કમ છ લાખની નજીકની એમાઉન્ટ ભેગી થઈ હતી અને સમાજ માટે દાનમાં આપવામાં આવ્યો હતો. અને આ ત્રીજી ટુર્નામેન્ટ છે અન્નદાન મહાદાન, જેનો મેઇન પર્પઝ છે, મેઇન હેતુ છે, તો એમના માટે પણ જોરદાર તાળી થવી જોઈએ. આ કાર્ય જો કોઈ કરી શકતું હોય તો વન એન્ડ ઓનલી લેઉવા પાટીદાર સમાજ જ કરી શકે છે. અને આ ટુર્નામેન્ટ માટે ઓફિસર્સની વાત કરીએ તો બીડીસીએથી એમ્પાયર સરને ઇન્વાઇટ કરવામાં આવે છે, એમના માટે જોરદાર તાળી થઈ જાય. સ્કોરર ક્રિક હીરોઝ ઓનલાઈન આકાશ, કોમેન્ટર મારી સાથે જીતુભાઈ પટેલ ફ્રોમ વલસાડ, સરફરાઝ માકડા ચાચા, મેં કોમેન્ટર રાજ ચૌહાણ તેજલાવ અને Smilechannel જેના પ્રોપરાઇટર આનંદ અને કેમેરામેન જિગ્નેશ માટે પણ એકવાર જોરદાર તાળી થવી જોઈએ. ત્યારબાદ સોળ ટીમના સોળ ટીમોના ઓનર્સે એન્ટ્રી લીધી છે, ઓક્શન કરી ટીમ બનાવવામાં આવી છે, આઇકોન આપવામાં આવે છે, તો એમના માટે પણ એકવાર જોરદાર તાળી થવી જોઈએ. અને ખાસ એક મેસેજ છે, દરેકે પોતાની સ્પોર્ટ્સમેન સ્પિરિટ સાથે આ ગ્રાઉન્ડ ઉપર રમવાનું છે અને જે બી આપણા કમિટી મેમ્બર્સ, આયોજક, એમ્પાયર્સના ડિસિઝન હશે એને ધ્યાનમાં રાખી આગળ વધીશું. તો thank you, આ ખાસ મેસેજ હતો. તો હું ઇન્વાઇટ કરીશ આ ટુર્નામેન્ટના મુખ્ય મહેમાન શ્રી મિતેશભાઈ જોશી, કથાકાર છે. તો સર આપણને કંઈક મેસેજ આપશે ટુર્નામેન્ટને લઈને, સમાજને લઈને અને પાટીદાર સમાજને લઈને. તો સર માટે જોરદાર તાળી થવી જોઈએ. Welcome sir.
Vakratunda મહાકાય સૂર્યકોટિ સમપ્રભ નિર્વિઘ્નમ કુરુ મે દેવ સર્વકાર્યેષુ સર્વદા. પાટીદાર સમાજ એમાં ખાસ કરી અને ડાયસ ઉપર બિરાજમાન તમામ મહાનુભાવો, તમામને જય શ્રી કૃષ્ણ. પ્રમુખ કેટરર્સ અમારે પંકિતભાઈ પટેલ અને એમની આખી ટીમ, અમારા સોળે સોળ ટીમના ઓનરો, તમામ ખેલાડી મિત્રો અને ખાસ કરીને જેની સાથે અમારો એક દૈહિક નાતો છે એવો અમારો ભાણેજ તૃષિત પટેલ, આ બધાને મારા જય શ્રી કૃષ્ણ. પરોપકારાય જીવેતિ સો જીવીતિ જીવન. વેદ એમ કહે છે સાહેબ કે પોતાના માટે તો કૂતરાને ખબર છે, પોતાના માટે તો બિલાડીને ખબર છે. કોઈ કૂતરી વિયાઈ હોય અને એને આપણે એક ટુકડો રોટલો આપીએ એટલે એના બખોલ સુધી લઈ જાય અને એના બચ્ચાઓ સાથે પાટ કરી અને એ ખાય. કમાઈ આવવું અને પરિવાર જોડે બનબારણે ખાય એવું એ તો કૂતરાની પ્રકૃતિ છે, પણ મળ્યું હોય એમાંથી દિનહીનને આપવું, નિરાધારને આપવું, અનાથોને આપવું, ગરીબોને આપવું, એ કોઈ આ પરિવારમાંથી શીખીને જો કોઈ જાણ્યું હોય તો પંકિતભાઈ દેસાઈએ એવો, અ, પટેલે એવો મંત્ર લીધો છે કે જે પણ આવે એ બધું અનાથ આશ્રમને આપવું જોઈએ.
અન્નદાનથી મોટું જગતમાં કોઈ દાન નથી. અમે તો કથાઓમાં એમ કહીએ કે કોઈ માણસ તમને હોકી અને પાઇપ લઈને મારવા આવે તો એને એમ કહેવાનું કે પહેલાં તું જમી લે, તારે મને જેટલો મારવો એટલો મારી લે, પણ પહેલાં તું જમી લે. એક લાખ ટકા ગેરંટી આપું કોરા કાગળ ઉપર, એ માણસ જમી લે એટલે એનો વેર ભૂલી જાય, એ મારવાનું ભૂલી જાય અને પગે લાગીને જતો રહે કે thank you very much, આજથી આપણે દોસ્તી પાકી. આટલી તાકાત અન્નમાં છે. એક વાંસળીવાળો હતો ને, એ વાંસળી વગાડતો હતો. થોડા છોકરાઓ આજુબાજુ હતા, એટલે પેલો એક રાગ વગાડે કેદાર, પછી છોકરાઓને પૂછે કે આ રાગ કેવો લાગ્યો? એટલે છોકરાઓ ડોકું હલાવે, મંત્રી સાહેબ. બીજો રાગ વગાડે માલકોસ, પછી કહે કે આ રાગ કેવો લાગ્યો? છોકરાઓ ડોકું હલાવે. ત્રીજો વગાડે શિવરંજની, આ કેવો લાગ્યો? છોકરા ડોકું હલાવે. હવે એ જ જ્યાં વાંસળી વગાડે એની સામે કાંઠે એક સંતનો આશ્રમ, અને ત્યાં બપોરે બાર વાગે હરિહરનો સાદ પડ્યો. હરિહરનો સાદ પડ્યો, બપોરે ભગવાને થાળ ધરાવ્યો એટલે કીધું હરિહર ચાલો બધા પ્રસાદ લેવા. એટલે છોકરાઓએ કીધું પેલા વાંસળીવાળાને કે અમને બધા રાગ કરતા આ રાગ વધારે ગમે છે. આ જીવનમાં સાચું શું છે? આપણે નથી પામ્યા એ કોકને આપતા શીખો. એક દિન હમ ટહેલને નિકલે, મન મેં કઈ અરમાન थे, એક તરફ જંગલ દૂસરી તરફ સ્મશાન थे, चलते चलते हमारा पैर एक हड्डी से टकराया तो वो हड्डी के भी बयान थे कि चलने वाले जरा संभल के चल, हम भी कभी इंसान थे। એટલે જ્યાં દયા છે, જ્યાં પ્રેમ છે, જ્યાં કરુણા છે, ત્યાં જ આવું કામ થઈ શકે. અને આમ તો સાત વાર છે, આઠમો વાર પાટીદાર. હું કાયમ કહું છું, સાત વાર તો છે જ, આપણે સાત વાર તો જીવવાના જ છે, પણ એક વાર અલગ છે આ સમાજમાં, એ છે પાટીદાર. એક વાર છે. અને સમાજને કદાચ કોઈ આપ્યું હોય, સમાજને કોઈએ કંઈ શીખવાડ્યું હોય, અને ભારતને જો કોઈ દેવાની વૃત્તિ આપી હોય તો પાટીદાર સમાજે આપી છે. આવું હું કાયમ બોલ્યો છું. અને આ સંસ્કારો ડીપે આપણા માવતરે કર્યું હોય તો આપણામાં આવે. દેશી કહેવત છે, કૂવામાં હોય તો હવાડામાં આવે, એ તો કોરું કટરે. ઘણા હોય ને એ થાળા ભરે, વાડકા ભરે, કુંડા ભરે પશુઓ માટે, પક્ષીઓ માટે. ને ઘણા હોય ને તો હવાડાના ડાટા મારેલા નિકાલ નાખે, પાણી ભરેલા હવાડાના ડાટા કાઢે. અમુક સંતાનો એવી આવે જે તરસ્યા કાઢે, અને અમુક સંતાનો સંસ્કાર લઈને એવા આવે જેના માવતરે પુણ્ય કર્યા હોય એને આવી સંતાનો, આવા વિચારો એને આવે. જેણે કર્યું હોય એ કરી શકે, જેણે દીધું એ દઈ શકે. બાકી દેવાથી કોઈનું ઘટ્યું નથી, કોઈનું ઘટ્યું એવો કોઈ પણ હિસાબ આ દુનિયામાં છે જ નહીં. હા, ભેગું કર્યું એ સાથે નથી લેવું, એ વાત સાચી છે.
ભેગું કરનારો સાથે નથી લઈ ગયો એ વાત સત્ય છે, પણ જેણે વાપર્યું છે એ એની સાથે પુણ્યનું ભાથું લઈ ગયો, લઈ ગયો અને લઈ ગયો જ છે. તો આ આવડું મોટું કામ જ્યારે પંકિતભાઈ લઈને બેઠા છે, પાટીદાર સમાજ એના આ ડાયસ ઉપર બેઠેલા મહેમાનોએ એમનું દાન યોગદાન આપ્યું છે, તો હું પણ કંઈક આપું એવી મારી ઈચ્છા. તો એકાવનસો રૂપિયા હું આ કામને અર્પણ કરું છું, કારણ કે હું, હું આપું તો કોકને કહી શકું ને તમે આપજો એમ, બરોબર? એટલે એક ભાવ એવો પણ રાખી શકું. અને સમાજને એમ કહું કે અગિયાર હજાર થોડું ઓછું છે, એટલે થોડું તમે જોઈ લેજો તમારા હિસાબે. હા, હું મેં આપ્યા ત્યારે જ કહી શકું ને, હું ન આપું, કારણ કે હું એકલો માણસ, નાનો માણસ છું, એટલે હું મારી રીતે એકાવનસો રૂપિયા આ આયોજનને આપું છું. અને સમાજને કહું છું કે તમે જે આપ્યા છે એમાં કંઈક મોરપીંછ વધારી દેજો, કારણ કે એના માટે નથી. આ જે પણ છે, મરું પણ માંગુ નહીં અપને તન કે કાજ, પણ પરમારથ કે કામમાં મને માંગતા ન આવે લાજ. આ તો બીજા માટે છે, એ બાળકો માટે છે, અને એના આશીર્વાદ આપણા આપણા પરિવારને મળતા રહે. અને આયોજન તમામે તમામ ટીમને, તમામે તમામ ખેલાડીને ખેલદિલી રાખવા, આનંદથી રમવા, એન્જોય કરવા. આ રમત છે, આ રમતને ઘરે ન લઈ જવાય, રમતને ગ્રાઉન્ડ પર મૂકીને જવાય. એટલે રમત ગ્રાઉન્ડ પૂરતી રમત છે, બાકી જીવન પણ એક રમત જ છે. આપણે રમીએ છીએ, બહાર નહીં રમવાનું, ખ્યાલ આવ્યો ને? આપણે રમીએ છીએ ગ્રાઉન્ડમાં રમવાનું, ગ્રાઉન્ડની બહાર રમત રમવાની નહીં. આપણે ગ્રાઉન્ડમાં રમીએ બહુ બહુ થઈ ગઈ. અને હું પણ દર વર્ષે રમાડું, દર ધૂળેટી હું સમાજનું આયોજન હું પોતે રમું આ જ ગ્રાઉન્ડ ઉપર, અને ફિક્સ કરેલું વાણિયા હાથે ધૂળેટી અમારું હોય જ બ્રહ્મ સમાજનું. એટલે હું પણ એક ખેલાડી છું, એટલે ખેલાડીને ઓળખું છું કેવી રીતનો ભાવ હોય. તો ખૂબ આનંદથી રમો. અને આ આયોજન પંકિતભાઈનું ઠાકોરજી ખૂબ નિર્વિઘ્ને પાર પાડે અને બાપાના આશીર્વાદથી ખૂબ નિર્વિઘ્ને આપણું આ કામ સંપન્ન થાય એવી મંગલ કામના. ખૂબ આશીર્વાદ, સૌનો આભાર. જય શ્રી કૃષ્ણ.
જય શ્રી કૃષ્ણ મિતેશભાઈ મહારાજ માટે ખૂબ જ સરસ વાત કરી મિતેશભાઈ મહારાજે. ત્યારે મને પણ એક વિચાર આવ્યો कि जिंदगी में सब कुछ मिल जाएगा, जिंदगी में सब कुछ मिल जाएगा, तो तमन्ना किसकी करोगे? कुछ अधूरी ख्वाहिशें जिंदगी जीने की मजा देती है। तो एक बार याद कर लेना कि किसी को मदद करना है, जिंदगी जीने की मजा आ जाएगा। अपना प्रॉब्लम साइड में रह जाएगा, किसी को मदद कर लेना, एक बार सोच बना लेगा इंसान तो बहुत आगे बढ़ जाता है મહારાજ. તો જય શ્રી કૃષ્ણ મહારાજની વાતને આગળ વધારી એકવાર આપણા કમિટી મેમ્બર્સ માટે તાળી થવી જોઈએ. પંકિતભાઈ પટેલ, વિરલભાઈ પટેલ, હર્ષભાઈ પટેલ, જયકિશનભાઈ પટેલ, તૃષિતભાઈ પટેલ, દિવ્યેશભાઈ પટેલ, અમિતભાઈ પટેલ, ધ્રુવભાઈ પટેલ અને કિશનભાઈ પટેલ, આ હતા કમિટી મેમ્બર્સ. તો આપણે વીઆઈપી ડાયસ પર બિરાજમાન સર્વ મહાનુભાવને નિવેદન છે, દીપ પ્રાગટ્ય કરીશું, ત્યારબાદ ગ્રાઉન્ડ ઉપર જઈ શ્રીફળ વધેરી ટુર્નામેન્ટનો ટોસ કરી ટુર્નામેન્ટ ખોલી મૂકીશું. તો પ્લીઝ વીઆઈપી ડાયસથી નીચે આવી સ્વામિનારાયણ ભગવાન અને ગણપતિ બાપાની જ્યાં પ્રતિમા છે તો આપણે દીપ પ્રાગટ્ય કરીશું. તો ગણપતિ બાપા માટે મને એક વાત યાદ આવે કે ગણપતિ પાઠ કરવાનો આજે ઘણા લોકો પાસે ટાઈમ નથી મહારાજ, લોકોને સમય ઘટે છે. અને એવું કહેવાય કે કોઈ બી કાર્ય પહેલાં, કોઈ બી કાર્ય, કોઈ બી તકલીફની અંદર જો ગણપતિ બાપાને યાદ કરવામાં આવે તો તમારું કાર્ય પૂર્ણ થાય છે. પણ એની અંદર એક બીજો બી ઉલ્લેખ છે કે કદાચ કોઈના પાસે સમય ઓછો હોય તો ગણપતિ બાપાના બાર નામ છે, એનું જો સ્મરણ કરવામાં આવે તો તમારા દરેક કાર્યની અંદર સફળતા મળે છે. તો હું એ બાર નામનું સ્મરણ કરું છું. સુમુખ, એકદંત, કપિલ, ગર્જકનક, લંબોદર, વિકટ, વિઘ્નનાશક, વિનાયક, ધૂમ્રકેતુ, ગણાધ્યક્ષ, ભાલચંદ્ર, ગજાનન. આ ગણપતિ બાપાના બાર નામનું સ્મરણ કર્યું છે. અને દરેકની મનોકામના આ ગ્રાઉન્ડ ઉપર જે બી વ્યક્તિ ઉપસ્થિત છે, કોઈ કદાચ અવાજ પણ સાંભળતો હોય તેની પણ મનોકામના પૂર્ણ થઈ એવી ગણપતિ બાપાના ચરણોમાં પ્રાર્થના. Thank you.
કલ્યાણમ આરોગ્ય ધન સંપ્રદા શત્રુબુદ્ધિ વિનાશાય દીપજ્યોતિ નમસ્તુતે. દીપો મે હરતુ પાપ દીપજ્યોતિ નમસ્તુતે. બોલીએ સ્વામિનારાયણ ભગવાન કી જય, પ્રમુખ સ્વામી મહારાજ કી જય, ગણપતિ ગજાનંદ મહારાજ કી જય, આદ શક્તિ અંબે માત કી જય, દ્વારિકાધીશ કી જય, સોમનાથ મહાદેવ કી. પ્રમુખ કેટરર્સ લીલાપુર દ્વારા આયોજિત પાટીદાર સમાજ ક્રિકેટ ટુર્નામેન્ટ બે હજાર ત્રેવીસ ખૂબ જ મંગલ કાર્યની શરૂઆત પરમ પૂજ્ય વિશ્વવિખ્યાત મિતેશભાઈ જોશી ભાગવતાચાર્ય અને મહાનુભાવો દ્વારા આપણે દીપાગટ્ય કર્યું. હવે આપણે ગ્રાઉન્ડ ઉપર જઈ શ્રીફળ વધેરી અને ક્રિકેટની ટુર્નામેન્ટનો પ્રારંભ કરશું. અસ્તુ, જય સિયારામ.
જય સિયારામ. તો સર્વ વીઆઈપી મહાનુભાવોને નિવેદન છે અને સાદકપોર અને લીલાપોર લાયન્સના ખેલાડીને પણ નિવેદન છે, તમારે પણ વિકેટ ઉપર પહોંચવાનું છે. જય પાટીદાર ઇલેવન સાદકપોર અને લીલાપોર લાયન્સના કપ્તાન ઓનર્સને નિવેદન છે, વિકેટ ઉપર લાઇનઅપ થઈશું અને ત્યાં રાષ્ટ્રગાન થશે, ટોસ થશે અને પછી મેચ ચાલુ થશે. સૌથી પહેલા શ્રીફળ વધેરી ટુર્નામેન્ટને ખુલ્લી રાખવામાં આવશે. હર્ષદભાઈ સિયાદા અને ગિરીશભાઈ પટેલને પણ નિવેદન છે, તમે પણ ગ્રાઉન્ડ ઉપર ઉદ્ઘાટન માટે જોડાશો તો ખૂબ ખૂબ આભાર.
હર્ષદભાઈ પટેલ સરને નિવેદન છે, સિયાડા તમે જોડાશો અહીંયા ઉદ્ઘાટનની અંદર તો ખૂબ ખૂબ આભાર. પ્રમોદ કાકા, તમારી પણ હાજરીની જરૂર છે તો પ્લીઝ તમે પણ જોડાઓ વિકેટ ઉપર. પ્રમોદ કાકા પ્રમુખ કેટરર્સના પ્રોપરાઇટર્સ ઓનર. જય સ્વામિનારાયણ પ્રમોદ કાકા. આકાશ.
तो यहाँ पे सबसे पहले राष्ट्रगान होगा। तो ग्राउंड के बाउंड्री के बाहर जो भी बैठे हैं उसे निवेदन है कि अपनी जगह के ऊपर खड़ा होना है। कैप डाला है तो आप, अ, कैप निकालना है। तो एक साथ सावधान होंगे, सावधान। और, अ, राष्ट्रगान के लिए डीजे बाबू वाले से निवेदन है राष्ट्रगान शुरू किया जाए।
जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
भारत माता की वंदे, पाटीदार समाज की। तो पहला मुकाबला यहाँ पे जय पाटीदार इलेवन सादकपुर के कप्तान और लीलापोर लायंस के कप्तान यहाँ से भावेश पटेल और मनन पटेल से निवेदन है आपको टॉस करवाना है। यहाँ पे भावेश पटेल कप्तान से निवेदन है आपको आना है और मनन पटेल दोनों आप प्लेइंग इलेवन दिया है सर आप लोगों ने, प्लेइंग इलेवन क्रिक हीरोज के स्कोरर को। कॉइन स्पिन हुआ तो टॉस जीता है यहाँ पे जय पाटीदार सादकपुर ने टॉस जीता और पहले फील्ड करने का फैसला किया है और लीलापोर लायंस को बल्लेबाजी के लिए इनवाइट किया है। तो यहाँ से मैच को शुरू किया जाएगा। बहुत ही जल्द टॉस हो चुका है। जय पाटीदार इलेवन सादकपुर वर्सेस लीलापोर लायन के बीच में टॉस सादकपुर जय पाटीदार ने जीता और पहले फील्ड करने का फैसला किया और बल्लेबाजी के ऊपर इनवाइट किया है लीलापोर लायंस को।
Thank you. News from the center. Won the toss by Jai Patidar Sadakpur and decided to field first. First match between Lilapur Lions. Welcome Rasik भाई, स्वागत है सर आपका मैदान के ऊपर ऑर्गेनाइजर कमेटी की ओर से।
Pramukh caterers cup दूसरा सीजन हमारे जो आमंत्रित मेहमान हैं उनको विनती करते हैं कि जल्द से जल्द मंच के ऊपर विराजमान हो जाए। कुछ ही मिनटों में पारी की शुरुआत होने जा रही है। दोनों टीम जय पाटीदार सादकपुर और लीलापुर लायंस के कप्तान को विनती करता हूं, आपका ट्वेल्व मैन कंपलसरी है। बॉयज भाई आपका ट्वेल्व मैन कमेटी बॉक्स में भेजेंगे। फोटोग्राफी के लिए दोनों कप्तान को कमेटी बॉक्स का संपर्क फोटोग्राफी के लिए कमेटी बॉक्स का संपर्क करेंगे। आज के दिन टूर्नामेंट की शुरुआत हो चुकी है। Shree Pramukh Caterers लीलापुर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 दूसरा सीजन है। Day night tournament Shree Pramukh Caterers cup 2023 का ये पहला मुकाबला जय पाटीदार सादकपुर और लीलापुर लायंस के बीच में टॉस हुआ। जय पाटीदार सादकपुर ने टॉस जीता है लीलापुर लायंस के सामने और गेंदबाजी करने का फैसला। भाई भाई आप अपना ट्वेल्व मैन के साथ कमेटी बॉक्स का संपर्क करेंगे। फोटो लेना है दोनों कप्तानों का और ट्वेल्व मैन को भेजना पड़ेगा। उसके बाद दूसरा मुकाबला जस रॉक वापी और बुदलाई sports कॉम्प्लेक्स के बीच में। तीसरा मुकाबला जय पाटीदार सादकपुर और जय जस रॉक वापी। चौथा मुकाबला Lilapur Lions and Bodlai sports complex. पांचवा मुकाबला जय पाटीदार सादकपुर एंड बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स और छठा मुकाबला लीलापुर लायंस एंड जस रॉक वापी। ये छह मुकाबले के आज के दिन खेला जाएगा। हमारे इस टूर्नामेंट के ऑफिशियल पैनल की बात की जाए तो हमारे साथ साथी कमेंटेटर के रूप में राज चौहान सर, जीतू पटेल सर, हमारे ठीक बगल में Cricketer उसके स्कोरर आनंद, यूट्यूब लाइव के ऊपर Smilechannel के ऊपर आनंद भाई के ऑपरेटर हैं और अंपायर जीतू पटेल और होमियर कासत सर और जापक सर, तीनों और बीडीसी के क्वालिफाइड अंपायर को शामिल किया गया इस टूर्नामेंट के लिए। उस टूर्नामेंट का मेन पर्पज है इसका मेन पर्पज है अनाथ आश्रम के लिए जो राशि जमा होगी वो दी जाएगी। तो जितने भी प्लेयर है, जितने भी टीम है, मैं विनती करता हूँ स्पोर्टमैन स्पिरिट दिखाएंगे। महाराज ने जिस तरीके से बताया कि इस टूर्नामेंट को मैदान के ऊपर ही ख़त्म करना है, बाहर लेकर नहीं जाना है। थोड़ी सी इधर उधर हो जाए, गलती हो जाए, अगर अंपायर से मिस्टेक हो या कुछ ना कुछ घटना घट जाए तो आगे पीछे करके इस टूर्नामेंट को ख़त्म करना है। इसके लिए स्पोर्टमैन स्पिरिट सभी टीमों की ओर से हम चाहते हैं। तो आपका बहुत बहुत आभारी रहेंगे। कुछ ही मिनटों में पहला मुकाबला शुरू होगा। 40 मिनट के अंदर पारी को ख़त्म करना है, वो ध्यान रखना जरूरी है। दोनों कप्तान का फोटो, पंकित भाई फोटो हो गया, ओके। अब मैं कॉमेडी बॉक्स में आज के दिन की लाइव यूट्यूब लाइव की फैसिलिटी हमारे जो दूर दराज के दर्शक घर बैठे या अब्रोड के अंदर जितने भी हमारे चहीते दर्शक के इस टूर्नामेंट के वो मैच देख रहे हैं, उसके लिए ये यूट्यूब की फैसिलिटी उपलब्ध की गई है। कोई रिव्यू सिस्टम इस टूर्नामेंट पे नहीं है, इसके लिए प्लीज़ खास करके ध्यान देंगे। ऑर्गेनाइजर कमेटी की ओर से एक फैसला लिया गया कि 40 मिनट में इनिंग को ख़त्म करना है। अगर देरी करेंगे तो अंपायर पनिशमेंट के रूप में वो ऑफिशियल जो रूल्स है वो फॉलो करना पड़ेगा आपको। दूसरा कि ट्वेल्व मैन के अलावा ट्वेल्व मैन के अलावा मैदान के अंदर पानी लेकर नहीं जा सकते। चार चार ओवर का एंड रहेगा, चार ओवर के बाद पानी मिलेगा। गर्मी है, डिहाइड्रेशन हो सकता है। अगर आपको ज़रूरत पड़े पानी की, अंपायर की परमिशन लेकर ट्वेल्व मैन को पानी के लिए भेज सकते हैं, आप पानी मंगवा सकते हैं, उसके लिए मना नहीं है। किसी को पानी के लिए या कुछ भी एनर्जी ड्रिंक्स के लिए किसी को मना नहीं है। अगर आपको चाहिए तो ऑर्गेनाइजर कमेटी ने अनाउंस किया है कि अंपायर की परमिशन लेकर ट्वेल्व मैन पानी लेकर आएगा। और अगर कंपायर, अ, कप्तान को कुछ न्यूज़ देने के लिए मैदान के ऊपर अगर आने की ज़रूरत पड़ गई तो अंपायर की परमिशन लेना अनिवार्य है। तो मैं जल्द से जल्द विनती करता हूं कि प्लीज़ फील्डिंग टीम जल्द से जल्द मैदान के ऊपर पहुंचे।
तो इस बीच यहां से आज के दिन का पहला मुकाबला प्रमुख कैटरर्स लीलापोर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 सीजन दूसरा, जिसकी शुरुआत तो हो चुकी है। यहाँ पे टॉस हो चुका है। जय पाटीदार इलेवन ने टॉस जीता और पहले फील्ड करने का फैसला किया। बल्लेबाजी के ऊपर लीलापोर लायंस को इनवाइट किया है। दोनों टीम के ट्वेल्थ मैन भी पहुंच चुके हैं, तो उसका भी स्वागत है कमेंट्री बॉक्स में। अब गेंदबाज भी तैयार है अपने Bowling मार्क के ऊपर भावेश पटेल, और बल्लेबाज भी है पिंटू स्ट्राइक के ऊपर। डाउन द ग्राउंड खेला इस बार मिड विकेट की दिशा में पहला रन यहां पाटीदार समाज वाला प्रमुख कैटरर्स द्वारा आयोजन किया गया, जिसमें पहला रन पिंटू के बल्ले से आया। तो इस बीच अच्छी शुरुआत हो चुकी है, एक अच्छी टूर्नामेंट लीलापोर लायंस पहली गेंद के ऊपर पहला रन। गेंद हवा में इस बीच पार्थ है, अच्छी पोजीशन बनाई और कैच किया। देखिए पहली गेंद के ऊपर सिंगल, दूसरी गेंद के ऊपर सफलता। तो इस बीच गेंदबाजी के ऊपर भावेश और खिलाड़ी के रूप में पार्थ था जिन्होंने कोई गलती नहीं की। तो यहाँ पे लगने वाला पहला झटका, पहली सफलता। यहाँ जय आउट होने के बाद पेवेलियन की ओर रुख कर चुका है। गोल्डन डक का शिकार हुआ, पहली सफलता यहाँ पे भावेश पटेल के नाम। ये आठ ओवर का मुकाबला है जिसमें दो ओवर मैंडेटरी पावर प्ले और चार गेंदबाज को शामिल किया जाता है। इस बीच बाएं हाथ के बल्लेबाज ने लॉफ्ट करने का प्रयास किया था और पीछे पार्थ पहले उल्टा भागे थे, मिड ऑफ के ऊपर थे। उसके बाद एक अच्छी पोजीशन बनाई, गेंद के ऊपर से नजर नहीं हटाई और अच्छा कैच किया था। अब लीलापोर लायन स्कोर कार्ड के ऊपर एक रन और विकेट की कॉलम में एक। भावेश चले अगली गेंद लेके।
देखिए इस बार copy book stroke, hand eye coordination देखिए, मिड ऑफ की दिशा में खेला लेकिन लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन के ऊपर था। जब तक फील्ड करने के बाद थ्रो किया जाए गेंदबाज भवेश की ओर, एक सिंगल रन पूरा किया। सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर दो रन एक विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायन पार्थ नए बल्लेबाज के रूप में पहुंच चुका है और पिंटू अभी भी है दर्शिल नए बल्लेबाज नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर। देखिए इस बीच पिंटू की नजाकत देखिए, बहुत ही बेहतरीन स्वीपर कवर की दिशा में यहाँ पे चौका बटोरा, चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर छह रन एक विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायन। देखिए इस बार ऑन साइड के ऊपर पीछे खिलाड़ी शॉर्ट मिड विकेट को फील्ड किया, रन लेने की चेष्टा को खारिज किया। बहुत ही बेहतरीन फील्ड करने के बाद जो खिलाड़ी ने पोजीशन बना ली थी वहां पे रन आउट के लिए एक अच्छी पोजीशन बना ली थी थ्रो करने के लिए। इस बीच डॉट गेंद, बिंदी गेंद, पावर प्ले का पहला ओवर। देखिए इस बार निगाहें कहीं और निशाना कहीं और, खेलना चाहते थे ऊपर से लेकिन गेंद जमीन के सहारे स्क्वायर की दिशा में, वहां से सिंगल रन पूरा किया। सिंगल के साथ पावर प्ले का पहला ओवर खत्म हुआ, सात रन बने एक विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायन। अब गेंदबाजी के ऊपर उमेश अपने कोटे का पहला पारी की ओर से, दूसरा कमेंट्री बॉक्स एंड की ओर से और स्ट्राइक के ऊपर पिंटू। देखिए इस बार गेंदबाजी चरणों में और गेंद को भेजा बाउंड्री के चरणों में, मिड विकेट के ऊपर से huge and high maximum sixer और छह के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ तेरह रन एक विकेट के नुकसान के बाद। अब तेरह रन हो चुके एक विकेट के नुकसान के बाद। ओवर नंबर दूसरा प्रगति के ऊपर पावर प्ले चलता हुआ थर्टी सर्कल के अंदर चार खे-, चार खिलाड़ी है।
अच्छी गेंद थी इस बीच यहाँ से सीधी विकेट कीपर के हाथों में चली गई। इस बीच बिंदी गेंद वापसी करवाई पिछली गेंद के ऊपर जरूर यहाँ से सिक्सर बटोरा था, उसके बाद वापसी करवाई उमेश ने। शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर एक खिलाड़ी है, पॉइंट के ऊपर, कवर के ऊपर और मिड ऑफ के ऊपर, उस प्रकार से चार खिलाड़ी झटका सर्कल के अंदर ऑफ साइड के ऊपर। देखिए रिवर्स स्वीप में इस बीच बहुत ही बेहतरीन गली के ऊपर गेंद जा रही है बाउंड्री लाइन की और चार रन के लिए। एक ब्यूटीफुल स्ट्रोक बाय पिंटू, सत्रह के ऊपर स्कोर पहुंच चुका है एक विकेट के नुकसान के बाद। पिंटू ने कल यहाँ पे बयालीस रन बनाए थे, एक लीजेंड टूर्नामेंट खेला गया था, वहीं से शुरू किया आज प्रारंभ करने का। अब सत्रह के ऊपर खतरा, गेंदबाज के ऊपर या बल्लेबाज के ऊपर, वो तो आने वाला समय बताएगा। पावर प्ले का दूसरा ओवर स्लॉग स्वीप करना चाहते थे। इस बीच देखिए सत्रह के ऊपर खतरा मंडलाया, यहां मिडल स्टंप के ऊपर पाए गए, impact in the line, pitching in the line, hitting in the stump and LBW. यहां मेन अंपायर की भूमिका में जीतू पटेल, एलबीडब्ल्यू की अपील की गई और वहां से आउट करा दिया गया। लगने वाला लीलापोर लायंस को दूसरा झटका पिंटू के रूप में एक और सफलता या उमेश के नाम। डीजे स्लॉग स्वीप करना चाहते थे, एक पैर को जरूर फ्रंट फुट के ऊपर निकाला था, लेकिन स्लॉग स्वीप करने गए, लोअर फुल टॉस गेंद के ऊपर स्टंप के सामने पाए गए और आउट करार दिया गया। तो इस बीच पहुंच चुका है। अब सत्रह के ऊपर खतरा मंडलाया था लीलापोर लायंस के ऊपर। देखिए इस बार हल्का सा बाउंस मिला, हल्के हाथों से कट किया, पॉइंट के ऊपर खड़े खिलाड़ी जब तक फील्ड किया, थ्रो किया जाए तब तक एक रन। अब सिंगल के साथ अठारह रन, दो विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस पावर प्ले का दूसरा ओवर प्रगति के ऊपर है। एक अच्छी टूर्नामेंट, यहाँ टूर्नामेंट का जो पर्पस है, मोटिव है, अन्नदान महादान।
अच्छी गेंद इस बीच यहाँ कवर की दिशा में जब तक फील्ड किया जाए, थ्रो किया जाए, यहाँ से एक सिंगल रन पूरा किया। सिंगल के साथ 19 रन, पावर प्ले के दो ओवर खत्म हो चुके थे, 18 रन बने थे एक विकेट के नुक-, दो विकेट के नुकसान के बाद तीसरे ओवर की शुरुआत। देखिए इस बीच यहाँ से ऑन साइड के ऊपर खेलने का प्रयास किया था और गेंद चली गई लेग बाई के रूप में, चौका मिलेगा। अब चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर यहाँ से 23 रन दो विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस तीसरे ओवर की शुरुआत हो चुकी है। पावर प्ले खत्म हो चुका है, यहाँ से फील्डिंग रिस्ट्रिक्शन खुल चुका है। अब लीलापोर लायंस 23 के ऊपर पहुंच चुके दो विकेट के नुकसान के बाद। ओवर नंबर तीसरा रवि गेंदबाजी के ऊपर, लोअर फुल टॉस गेंद के ऊपर हल्के हाथों से ड्राइव किया, कवर के ऊपर गेंद को जब तक रोका जाए एक सिंगल के साथ दोनों खिलाड़ी ने अपने छोर बदले। 24 रन दो विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस। रवि तैयार। देखिए इस बार पंच किया लेकिन स्वीपर कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर हल्की सी मिसफील्ड और गेंद वन टू का फोर। यहाँ शॉर्ट पिच गेंद करने का प्रयास किया था ऑफ स्टंप के ऊपर, उसको सही नसीहत दिया, कट कर दिया और स्वीपर कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर था जिन्होंने मिसफील्ड किया और चौका। अब चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 28 रन दो विकेट के नुकसान के बाद ओवर की बात की जाए तो तीसरा ओवर प्रगति के ऊपर है। इस बीच एक और यहां से विकेट कीपर ने मिस किया और बाई के रूप में चौका मिला। एक लेग बाई का चौका विकेट कीपर के बीच से, एक बाई का चौका, मतलब ये 8 रन बहुत ही अहम रोल अदा करेंगे। 32 के ऊपर पहुंच चुका स्कोर इस ओवर में। देखा जाए तो दो चौके उस प्रकार से आए जो रन नहीं आने चाहिए वैसे रन चले गए। अब करे भी तो क्या करे, एक स्वीपर कवर के ऊपर चौका, टोटल 3 चौके इस ओवर में जुड़ चुके हैं 32 रन दो विकेट के नुकसान के बाद।
हल्के हाथों से खेला इस बार, यहाँ पे वाइड यॉर्कर करने का प्रयास किया था, गेंद को खोद के निकाला, खुद फॉलो थ्रू फील्ड किया, कोई रन नहीं, कोई एक्सीडेंट नहीं, डॉट गेंद। तो इस बीच लेंथ और लाइन के साथ तीन ओवर की समाप्ति हुई। स्कोर कार्ड के ऊपर बत्तीस रन बने दो विकेट के नुकसान के बाद। स्क्वायर लेग के ऊपर जहां बख्श और मेन एम्पायर में जीतू पटेल। अब तीन ओवर के बाद बत्तीस रन दो विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस साढ़े दस का current run rate projected score 85 तक जा सकता है। अब पार्थ घरेलू क्रिकेट मिणकच की ओर से और गेंदबाजी के ऊपर बहुत अच्छा शॉट इस बार, copy book stroke high back lift के साथ ड्राइव कर दिया, मिड ऑफ की दिशा में गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाद चार रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन स्ट्रोक खेला गया इस बीच, बल्ले को सीधा रखा था, हॉरिजॉन्टल बैट से सीधा कॉपी बुक ड्राइव और चौका। चौके के साथ score move on to 36 run, loss of the two wicket, fourth over in progress. अब यहां से 36 रन दो विकेट के नुकसान के बाद चौथा ओवर प्रगति के ऊपर है। पार्थ का स्वागत यहां से दर्शिल ने चौके के साथ। इस बार कट किया, बैकवर्ड पॉइंट की दिशा में गेंद जा रही है, खिलाड़ी को विभाजन करती हुई बाउंड लाइन के बाहर चार रन के लिए। दोनों शॉट जिस प्रकार से दर्शिल ने खेले देखने लायक, यहाँ नजाकत दिखाई और ऐसे मोमेंट कैमरामैन जिग्नेश बहुत ही बेहतरीन कैप्चर करता है। Smilechannel के जो कैमरामैन है, ऑपरेटर है आनंद पटेल, एक अच्छा यहाँ मिड ऑफ के ऊपर से चौका बटोरा था, उसके बाद एक बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर चौका बटोरा, बैक टू बैक दो चौके के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ चालीस रन दो विकेट के नुकसान के बाद। लीलापोर लायंस ओवर की बात की जाए तो चौथा ओवर प्रगति के ऊपर है। DZCA क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर एक अच्छी टूर्नामेंट है जिसका मोटिव पर्पस है लोगों की सेवा करना, अन्नदान महादान। अनाथालय के बच्चों के लिए अन्नदान किया जाएगा। इस टूर्नामेंट को खत्म करने के बाद जो भी जमा राशि बचेगी यहाँ स्पॉन्सरशिप मिलेगी और जो खर्चा वर्चा सब निकालने के बाद बचेगा उसको अनाथालय लड़के लड़के के लिए यहाँ इस्तेमाल किया जाएगा। तो एक अच्छा पर्पस के साथ इस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। Shree Pramukh Caterers लीलापोर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज cricket tournament day night tournament है। ये दोपहर को शुरू होगा और रात को खत्म होगा, मतलब रोज के यहाँ छह मैच खेले जाएंगे। इस बीच पार्थ तैयार, देखिए इस बार शॉर्ट पिच गेंद, हार्ड लाइन गेंद हुक किया और डीप स्क्वायर लेग के ऊपर गेंद को भेजा छह रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन शॉट देखने लायक। अब छह के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ छियालीस रन लीलापोर लायंस ताबड़तोड़ बल्लेबाजी। यहाँ दर्शील पटेल की बात की जाए तो कस्तूरी की पहचान उसकी खुशबू से होती है और दर्शील की पहचान उसके शॉट से होती है। यह दो ऑफ स्टंप के ऊपर अच्छी गेंद के ऊपर चौके, उसके बाद एक थोड़ी सी हार्डलाइन गेंद करने का प्रयास किया जिसको हुक किया और पूरे छह रन पाए और छियालीस रन दो विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस। देखिए इस बीच चरणों के ऊपर गेंदबाजी थी, हल्के हाथों से खेला या डीप स्क्वायर की दिशा में गेंद गई, जब तक फील्ड किया जाए थ्रो किया जाए यहाँ से विकेट कीपर की ओर एक रन पूरा किया, एक के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर सैंतालीस रन, सैंतालीस दो विकेट के नुकसान के बाद ओवर नंबर चौथा प्रगति के ऊपर है। पार्थ तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर। देखिए इस बीच नीरव था, फुल टॉस गेंद थी जिसका फायदा नहीं उठा पाए। बल्ले के स्टिकर के ऊपर गेंद लगी, जहां बल्ले का हैंडल के साथ ज्वाइंट होता है उसे क्रिकेट की भाषा में स्प्लाइस कहा जाता है, वहां गेंद टकराई इस बीच और कोई रन नहीं, कोई एक्सिडेंट नहीं, डॉट गेंद। देखिए टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी बाहर निकली इस बीच गेंद पार्थ की और विकेट कीपर भावेश ने गेंद को गेदर किया। बहुत ही बेहतरीन इस प्रकार से यहाँ ओवर नंबर चौथा खत्म हुआ। लीलापोर लायंस चार ओवर के बाद सैंतालीस रन दो विकेट के नुकसान के बाद। करंट रन रेट की बात की जाए तो बारह के आसपास चलता हुआ और प्रोजेक्टेड स्कोर चौरानवे के आसपास जा सकता है। दोनों के बीच में चौदह गेंदों के ऊपर तीस रन की पार्टनरशिप हो चुकी है और पार्थ ने यहां से एक ओवर किया, पंद्रह रन दिए, कोई सफलता नहीं। और नीरव छह रन के ऊपर और दर्शिल सत्रह के ऊपर। पहला हाफ खत्म हो चुका है। अब दूसरे हाफ के लिए कमेंट्री बॉक्स में स्वागत है सरफराज माकड़ा सर फ्रॉम चासा। वेलकम, आपका स्वागत है।
गेंदबाजी के ऊपर दूर वाले छोर की ओर से उमेश को शामिल किया गया है। लीलापुर लायंस और जय पाटीदार सादकपुर के बीच में ये मुकाबला। 47 वाइडिश लाइन वाली गेंद को घसीट कर लॉन्गन के क्षेत्र में खेला। गेंद एक हाथ में लगी, उसके बाद चिपकी और निकल गई। कैच ड्रॉप हुआ है, एक जीवन दान मिलता हुआ। एक के साथ रन संख्या 48 रन है। एक एक कैच बहुत वैल्यूएबल रहेगा। Catches win the matches, one piece of magic. हाँ, ये कैच ड्रॉप मुश्किल हो सकता है। उसी दिशा में थोड़ा सा वाइडिश और लॉन्ग ऑन के ऊपर खेला, दोनों पैरों के बीच में से चौका। दो गेंद दो मिसफील्ड, एक कैच ड्रॉप एक चौका। ये क्रिक हीरोज के स्कोरर कुछ ना कुछ पॉइंट आपके कटेंगे। हाँ, छोड़ेंगे नहीं, बख्शेंगे नहीं मिसफील्ड के। रन संख्या इस चौके के साथ जा पहुंची है 52। Welcome 50, cheer up the 50 Lilapur Lions. Leg bye के रूप में एक रन। मेन अंपायर जापक जाबक सर ने बताया, इशारा किया। एक अतिरिक्त के साथ रन संख्या जा पहुंची है 53, तिरपन रन। दो विकेट गिर चुकी है लीलापुर लायंस। क्रॉस में huge and handsome over the long on fielder, huge and handsome six. What a good uh, batting performance uh, by the Darsil. Now he's on score. He's now move on 24 run, 10 ball face, couple of boundary and couple of six. Again full line down the ground, short square leg region, only single run. Now with it single score 160. Fifth over is going on. Last ball remaining. 60 on a scoreboard, loss of 2 wickets. Won the toss by Jai Patidar Sadakpur, decided to field first Lilapur Lions. Again full line try to big it out, top edge. Cover fielder and what a catch. What a good catch. End of the inning. Nirav Patel back to the pavilion. 10 ball, 10 run, 2 boundary, 100 run strike rate and third wicket fall down Lilapur Lions. 60 after 5 over, loss of 2 wickets. DJ.
On a cover region, new batsman Manan comes to the middle because now he's on non-strike end because the last over, last ball. Then after 5 over, 60, loss of 3 wicket. First time, lofted shot over long on, huge and handsome. Second time, this right long on region, what a good shot by the batsman Darshil Patel. Third six from his bat. Now he's on 66 and 31 run from his individual score. Short ball, short up, pull shot over the square leg fielder. What a good shot. Maybe a 80 meter boundary. What a six. Now with the six, now score 172 run. Couple of six and two balls in this over so far. Ravi Patel. First over uh, only six run. Then after this over, couple of sixes already. Expensive over is going on. Death over is going on. 16 ball remaining from this inning so far. Lilapur Lions 72. Loss of 3 wickets from his individual score. Couple of six in this over so far. 72. Loss of 3 wickets. Darshil Patel. He's now on fire. 13 ball, 37 run from his bat. 4-6. Again down the ground this time mid wicket region. There is a fielder, long barrier position. Nice fielding. Only single run.
Now with single score 173. Shortest third man inside the circle, point inside the circle, sweeper cover on a bound line, cover inside the circle, long off on a bound line, long on bound line, mid wicket bound line, square leg bound line, and shortest fine leg inside the circle. Now first time, Manan Patel take a strike guard by the umpire Japak and gets it ready for the next ball. Fuller land trying to loft it shot, slower ball, some variation by the bowler. Ravi is uh, going to back, come back because a couple of six in two ball and then after a single and then after dot ball. Again, tap sweeper cover region, but point fielder make up no mistake. Uh, only single run. Point region per single now score 174. Six over last ball remaining from this over. Again full toss ball and a huge and handsome over the mid wicket square leg fielder between the both fielder. Ball went to the bound line by huge and handsome six. With the six end of the six over 80 on a scoreboard Lilapur Lions loss of three wickets. छह ओवर की समाप्ति के बाद 80 रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर लीलापुर लायंस छह ओवर अस्सी रन ત્રણ wicket DJ Now Darsil is now on fire. Man from Kajurdi. 5-6 from his bat and couple of boundary. 15 ball 44 run. Parth from this fire and second over. Oh, nice attempt, nice attempt. Loud appeal. First time appeal, uh, man, uh, on bowler and also keeper, those square leg umpire. If you wanna caught behind wicket, you must be go the man up front line, man umpire. You can't appeal on a square leg umpire because the they don't have a give the out. आपको अगर full land in the air, in the air, maybe a between the tree builder. Yes, it is over the cover, couple of run. Now with cover score 82.
10 ball remaining, 82 on a scoreboard. First match is going on. Jai Patidar Sadakpur and Lilapur Lions. Jai Patidar Sadakpur won the toss and decided to field first. Short ball, top edge again. This time Parth. Ah, make a mistake. Once again, one chance given by the Bowler. 83 run. Catches win the matches. If you drop the catch, you can win the match because it is difficult. First match, you must be try to win. Fuller line, widest line, trying to loft a shot, but down the ground, mid wicket region, there is a fielder in deep. Uh, nice fielding, only single run. Now with this single score move on 84 run. Only single run in this over so far. First ball 12, 2 run, then after single, single run, they are going pushing the cover drive and only single. Last ball remaining from this over so far, 20 run considered from Parth Minkat's over. His second over, wicketless bowler. Only 3 wicket fall down. Now Darsil on a strike. He is 45 run. Ah, back foot punch. Back foot punch, not an easy. Hard ball, like a hard line and back to the mid wicket region over the huge six. And 51 run. First match 50 by the Darsil Patel. Well done. One congratulations. First 50 from Darsil Patel, Lilapur Lions team. What a good batting performance. What a good knock. After 7 over, 91 run, loss of 3 wicket. 7 over, इक्यानवे रन, 3 विकेट के नुकसान के ऊपर Lilapur Lions. Bhavesh comes to the attack. Uh, mid wicket region, only single run. Darsil take a strike. Now score 192 over the Raj Chauhan sir.
हमारे इस टूर्नामेंट का जो पर्पस है, मोटिव है, यहाँ अनाथालय के बच्चे पहुँच चुके हैं। तो कैमरामैन से निवेदन है प्लीज़ थोड़ा यहाँ फोकस किया जाए। तो यहाँ पे जो भी इस टूर्नामेंट को ख़त्म करने के बाद जमा राशि बचेगी तो ये बच्चों के लिए यहाँ अन्नदान महादान का काम किया जाएगा। और ये काम करने जा रहे हैं प्रमुख कैटरर्स के ऑनर प्रमोद काका, पंकित भाई और उसकी पूरी कमेटी मेंबर्स ने मिलके ये टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। तो एक अच्छे पर्पस के साथ पाटीदारों वाला टूर्नामेंट का यहाँ DZCA cricket ground के ऊपर आयोजन होने जा रहा है। तो यहाँ फिर से एक बार सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है।
94 run. Ah, huge, huge, handsome, no doubts. Ball went to the huge and handsome six. Longest six today's by the Darsil. 200 cash prize given by the owners Mahendra Patel from USA. Lilapur Lions honor give a 2000 cash prize for the Darsil for the half century. What a good note. Now score move on exit 100 run, 2 ball remaining. First match and century already on a scoreboard. What a good knock by the Darsil Patel. He's now 57. Only 19 run, 19 ball. Uh, top edge, top edge, top edge. There is a fielder like a Jitu Patel. And uh, end of this inning, wicket fall down. Last ball remaining, sorry, my mistake. 100 run scoreboard, loss of 4 wickets. You can see the child. ये बच्चे आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर अनाथ आश्रय के ओर से मैदान के ऊपर उपस्थित हुए। जो राशि बचेगी इस टूर्नामेंट को खत्म होने के बाद उसको इस लड़कों के लिए अन्नदान के लिए दिया जाएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया प्रमुख कैटर्स की ओर की ओर से और उनकी committee member. Last ball trying to loft shot है mid wicket region. There is a fielder trying to second but settle with the single. 101 run scoreboard after 8 over Lilapur Lions. Lilapur Lions ने 8 ओवर की समाप्ति के बाद 101 रन स्कोरबोर्ड के ऊपर जड़े हैं। जीतने के लिए 102 रनों का टारगेट, 102 run to target to win this match for Jai Patidar Sadakpur 11। अगले मुकाबले के लिए जस रॉक्स वापी के कप्तान और बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान को विनती करता हूं, कमेटी बॉक्स में आएंगे, प्लेइंग 11 का फॉर्म लेकर जाएंगे, प्लेइंग 11 सबमिट करेंगे और टॉस करेंगे। और दोनों कप्तान को आना है फोटो के लिए। जस rocks Vapi and Bodlai sports complex, दोनों टीमों के कप्तान को विनती करता हूं कमेटी बॉक्स का संपर्क करेंगे, प्लेइंग 11 का फॉर्म सबमिट करना है, टॉस करना है और फोटो सबमिट करना है। तो प्लीज जल्द से जल्द कमेटी बॉक्स का संपर्क करेंगे। वैसे देखा जाए तो बहुत ही अच्छा बल्लेबाजी देखने को मिली।
टीम के स्कोर कार्ड की बात की जाए तो बैटिंग स्कोर कार्ड की बात की जाए तो पहले देखा जाए तो कुछ पिंटू आए थे, सोलह रन बनाकर गए। सद्भाग्यवश लेग बिफोर जय पटेल कोई खाता नहीं खोल पाए। दर्शिल का बल्ला चला और दर्शिल ने 57 रन 20 गेंदों में बनाए। नीरव पटेल 10 गेंदों में 10 रन का। जितने भी कमेटी मेंबर है प्लीज कृपया करके मंच के पास पहुंचे। अनाथ आश्रम के लड़के आ चुके हैं तो प्लीज फोटोकॉपी करना है तो जल्द से जल्द पहुंचेंगे कमेटी मेंबर। इस टूर्नामेंट के कमेटी मेंबर की बात की जाए तो पंकित भाई, वीरल भाई, हर्ष भाई, जय किशन भाई, तुलसीत भाई, दिव्येश भाई, अमित भाई, ध्रुव भाई एंड किशन भाई, सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज किया। और जो राशि बचेगी अनाथ आश्रम के लड़कों के लिए अन्नदान के लिए दी जाएगी। बैटिंग टीम को जल्द से जल्द प्रारंभिक जोड़ी को मैदान के ऊपर पहुंचाने के प्लीज विनती करेंगे और फील्डिंग टीम जल्द से जल्द अपनी फील्डिंग सजाएंगी। Bowling एनालिसिस की बात की जाए तो Bowling एनालिसिस से बात की भावेश पटेल ने दो ओवर के सोलह रन देकर दो सफलता निकाली। सफल गेंदबाज के रूप में उमेश पटेल ने भी दो ओवर में तेईस रन दो सफलता। बाकी कोई गेंदबाजों को विकेट नहीं मिले, महंगे साबित हुए दोनों बल्लेबाज रवि पटेल एंड पार्थ मीणकच। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं छोटे छोटे लड़के अनाथ आश्रम के वहां से आए हैं। अन्नदान महादान कहा जाता है। आप अगर आप किसी को खिलाओगे ना, इससे बड़ा दान कुछ नहीं है। सुकेश अनाला अनाथालय की ओर से आए हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया ऑर्गेनाइजर कमेटी का। सभी कमेटी मेंबर का आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। जितने भी कमेटी का मेंबर से विनती करता हूं कि जल्द से जल्द वहां पर पहुंचेंगे। प्रारंभिक जोड़ी जल्द से जल्द बाईस भाई आप भेजेंगे। कल बाईस भाई की बात की जाए तो ओवर फोर्टी में खेले थे और कुल मिलाकर दो हाफ सेंचुरी, जिनमें निन्यानवे और एक पारी में निन्यानवे और एक पारी में अट्ठानवे रन जड़े थे और 240 रन बनाकर मैन ऑफ द सीरीज और बेस्ट बैट्समैन रह चुके हैं। वो प्लेयर जय पाटीदार सादकपुर टीम के स्क्वाड में है। टॉस जीता था जय पाटीदार सादकपुर में फील्डिंग करने का फैसला किया था। लीलापुर लायंस ने बल्लेबाजी करते 101 रन स्कोरबोर्ड के ऊपर जड़ चुके हैं। 102 रन का पीछा करने के लिए मेरे साथी और सहयोगी के कमेंटेटर आ, आपकी पहचानी हुई आवाज जीतू भाई, स्वागत है कमेटी बॉक्स में आपका। और जस रॉक्स वापी और बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान और एक मरतबा अनाउंस है, जल्द से जल्द प्लेइंग इलेवन सबमिट करना है, टॉस करना है और फोटोकॉपी करना है तो कमेटी बॉक्स का संपर्क करेंगे। Thank you, over to Jitu भाई।
Thank you Sarfaraz भाई। यहाँ पर जीत के लिए 102 रनों का टारगेट मिला है। यहाँ पर
बैट्समैन कौन है?
यस, यहाँ पर प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में भावेश और रवि की जोड़ी। यस, आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं कि जो अनाथालय के बच्चे हैं, बहुत ही खूबसूरत और प्यारे बच्चे, और जो हमारे ऑर्गेनाइज कमेटी मिस्टर पंकित भाई, ट्रुषित भाई और उनके साथ ही सब जो कमेटी मेंबर्स है वहाँ पर फोटोग्राफी कर रहे हैं। और अनाथालय जो के बच्चे हैं, बहुत सारे खूबसूरत बच्चे हमें स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहे हैं। या, यस, यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए नीरव। पहली गेंद हल्की सी नीची रहती हुई शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक खेलने की कोशिश जरूर की थी वहां पर। बिंडी गेंद के साथ शुरुआत यहाँ पर। और इस बार यस, यहाँ पर कल जहां से खत्म किया था आज वहीं से शुरुआत यहाँ पर भावेश के बल्ले से निकलने वाला ये कड़ाके का सिक्सर। यस, यहाँ पर सिक्सर के साथ यहाँ पर अकाउंट की शुरुआत छह रनों के साथ यहाँ पर जय पाटीदार सादकपुर जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की, भावेश पटेल जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की। कल जो कि भावेश जिन्होंने सेमीफाइनल में 99 और फाइनल में 98। इस बार फुल टॉस गेंद करेंगे तो भावेश कहां बख्शेंगे, लगातार दो गेंदों के ऊपर दो सिक्सर, स्कोर छलांग लगाता हुआ 12। डीजे। यस, अब गेंदबाजी में छोर बदला है, राउंड की गेंदबाजी करेंगे। और इस बार एक्स्ट्रा कवर और पॉइंट के बीच में से गेंद गोली की रफ्तार से निकली, अंपायर का इशारा 4 रन। इन 4 रनों के साथ स्कोर छलांग लगाता हुआ अब 16 रन। आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा। और इस बार बड़े हिट एक बार फिर से जड़ दिया, जड़ दिया छक्का, जाएगी आधा दर्जन रन देकर। क्या शुरुआत यहां पर, पारी का ये पहला ओवर जारी है, स्कोर है 22, 22 run. Bhavesh he is on fire.
नीरव पटेल जो कि यहाँ पर थोड़े से महंगे साबित हो रहे हैं, पांच गेंदों के ऊपर बाईस रन खर्च कर लिए हैं। भावेश जो कि बहुत ही एक तूफानी पारी खेल रहे हैं। और इस बार गेंद हवा में, और यहाँ पर कैच छूटा और गेंद जो कि सीमा रेखा पार। यहाँ पर भावेश के बल्ले से एक हाफ चांस है जिसको कहा जाना चाहिए। प्रयास अच्छा किया था वहां पर मिडॉन के फील्डर द्वारा। जब, अ, यहाँ पर पार्थ जिन्होंने एक अच्छा ऐसा ही कैच लिया था पहली पारी में, हाँ वो एक बहुत ही खूबसूरत निर्णायक कैच था। स्कोर जो कि पहले ओवर की समाप्ति पर छब्बीस रन, एक ताबड़तोड़ शुरुआत मानी जाएगी यहाँ पर जय पाटीदार सादकपुर के द्वारा। मनन आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद थोड़ी सी इनस्विंग गेंदबाजी करने के साथ, बिंदी गेंद के साथ शुरुआत यहाँ पर। स्कोर रुका हुआ छब्बीस रन। आ, इस बार उड़ाया, उड़ाया, फील्डर और दर्शक बनकर रह जाएंगे। गेंद को जो कि out of the park Ravi के बल्ले से निकलने वाला इस बार पहला सिक्सर। स्कोर छलांग लगाता हुआ बत्तीस। डीजे। इस बार शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक खेलने की कोशिश वहां पर डीप मिड विकेट की दिशा में खिलाड़ी तैनात। जब तक फील्डर फील्ड करे तब तक एक रन के साथ स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश यहाँ पर एक अच्छी सोच मानी जाएगी यहाँ पर रवि के द्वारा। स्कोर बढ़ता हुआ तैंतीस रन। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है। काफी अच्छी बल्लेबाजी की शुरुआत यहाँ पर जय पाटीदार सादकपुर के द्वारा। आ, एक बार फिर से पुल स्ट्रोक खेल दिया है फील्डर, आ, यहाँ पर कैच छूटा और छह रन। आज भाग्य भी यहाँ पर भावेश का साथ दे रहे हैं।
प्रिंस फील्डर थे जिन्होंने प्रयास तो अच्छा किया था लेकिन कैच लपकने में नाकाम रहे। वहां पर हमारे कैमरामैन जिन्होंने बहुत ही अच्छा ये कैप्चर किया था वहां पर, देखिए ये जंप किया लेकिन कैच को लपकने में नाकाम रहे। स्कोर मूव्स ऑन 39 रन। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है। एक जो पावर प्ले का फायदा उठाना चाहते हैं उनका भरपूर फायदा उठाया यहाँ पर जय पाटीदार सादकपुर के बल्लेबाज। और इस बार फिर से एक बार फिर से घूमकर खेल दिया है वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर खिलाड़ी तैनात। सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। इन एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 40 रन। पारी का ये दूसरा ओवर जारी। काफी अच्छी बल्लेबाजी की शुरुआत यहाँ पर। इस ओवर से 5 गेंदों के ऊपर 14 रन आ चुके हैं। एक बार फिर से घूमकर खेल लिया है वहां पर जमीन के समान अंडर स्ट्रोक खेलने की कोशिश है। डीप मिड विकेट की दिशा में खिलाड़ी तैनात। पहला रन काफी तेजी के साथ स्ट्राइक अपने पास रखने की कोशिश यहाँ पर रवि के द्वारा। ओवर की समाप्ति हुई। दो ओवर की समाप्ति, स्कोर है 41 रन, 41 रन। जो पावर प्ले है वो बहुत ही अच्छा गुजरा यहाँ पर जय पाटीदार 11 सादकपुर के द्वारा। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान से गुजारिश है कि जल्द से जल्द कमेंट्री बॉक्स पर आ जाए। यस, यहाँ पर एक इनाम की घोषणा की गई है। आकांक्षा होजरी नानी खातरीवाड़ वलसाड़, जिनकी ओर से 500 रुपये का वाउचर आपको और एक trophy man of the match होने वाले सभी खिलाड़ी को, और मेगा फाइनल में 1000 रुपया और ट्रॉफी आकांक्षा होजरी की ओर से। यस, पहले परिवर्तन के ऊपर प्रिंस, पहली गेंद स्वागत किया यहाँ पर, गेंद को भेजा पार्किंग प्लॉट में। यस, यहाँ पर एक और सिक्सर रवि के बल्ले से। स्कोर मूव्स ऑन 47। और इस बार जड़ में डालने का प्रयास, वहां पर वापसी करने की कोशिश है खुद गेंदबाज जिन्होंने अपने फॉलो थ्रू में फील्ड की, रन की कोई गुंजाइश नहीं। स्कोर है 47 रन। फुल टॉस गेंद थी, इस बार फील्डर मौजूद, कोई गलती नहीं की, कोई गलती नहीं की। पहला झटका यहां पर रवि आउट होकर पेवेलियन। जय पाटीदार सादकपुर को लगने वाला पहला झटका।
लोकल बॉय ध्रुव जिन्होंने यहाँ पर एक खूबसूरत कैच लिया। रवि की पारी समाप्ति। रवि जिन्होंने अपने टीम के लिए चौदह रन बनाकर पेवेलियन लौट रहे हैं। वन डाउन बल्लेबाज के रूप में प्रथम पटेल का आगमन हुआ है। वन डाउन बल्लेबाज जो कि टीम के सबसे मजबूत बल्लेबाज माने जाते हैं। स्कोर है 47 रन। काफी अच्छी शुरुआत मानी जाएगी यहाँ, मानी जाएगी। इस बार हल्के हाथों से गेंद हवा में, लेकिन नोमेंस लैंड हल्का सा फंबल जरूर हुआ था वहां पर शॉर्टिश कवर के फील्डर द्वारा। एक रन के साथ यहाँ पर प्रथम जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की। स्कोर बढ़ता हुआ 48 रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये तीसरा ओवर जारी। आ, इस बार जो कि बड़ा हिट है, यस यहाँ पर भावेश का बल्ला नहीं रुक रहा है। यस एक और सिक्सर, स्कोर बढ़ता हुआ चीयर अपने 50, 54 रन। जय पाटीदार सादकपुर 11 के 50 रन, 54 रन। आने वाली 31 गेंदों के ऊपर 48 रनों की जरूरत। कल जो कि भावेश पटेल की बात करें तो एक लीजेंडरी क्रिकेट में 98 और एक बार 99। आ, इस बार वापसी करने की कोशिश वहां पर outside off stump block hole गेंदबाजी करने की कोशिश, एक अच्छी सोच है यहाँ पर गेंदबाज प्रिंस के द्वारा। ओवर की समाप्ति हुई, तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्कोर है 54 रन। जहां तक भावेश पटेल का सवाल है, 10 गेंदों के ऊपर उनचालीस, एक निर्णायक बल्लेबाजी जिसको कहा जाना चाहिए यहाँ पर भावेश पटेल के द्वारा। कल जो कि यहाँ पर एक Leva Patidar premier league, legendary premier league हुआ था, 40 प्लस के क्रिकेट, Cricketer ओं का एक टूर्नामेंट का आयोजन किया था, जिसमें सेमीफाइनल में 99 नाबाद और मेगा फाइनल में 98 रनों की पारी भावेश पटेल के नाम थी।
स्कोर है 54, चौवन रन तीन ओवर की समाप्ति पर। अब यहां से जीत के लिए 30 गेंदों के ऊपर 48 रन। गेंदबाजी में एक और परिवर्तन यहां पर। पहली गेंद हल्के हाथों से खेला, वहां पर डीप एक्स्ट्रा कवर की दिशा में खिलाड़ी तैनात। सिंगल लेकर स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश, क्योंकि जानते हैं भावेश पटेल एक लय में है। स्कोर है 55 रन। पारी का ये चौथा ओवर जारी है। इस बार हल्के हाथों से डाउन द ग्राउंड खेला है, वहां पर लॉन्ग ऑन की दिशा में खिलाड़ी तैनात है। मनन फील्डर अंडर आर्म थ्रो दिया, वहां पर सिर्फ एक रन के साथ संतुष्ट करना पड़ेगा। इन एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 56 रन। पारी का ये चौथा ओवर जारी। आने वाली 28 गेंदों के ऊपर 46 रन चाहिए। इस बार हल्के हाथों से शॉर्टिश कवर की दिशा में खिलाड़ी तैनात, वहां पर काफी अच्छी फील्डिंग है, रन की कोई गुंजाइश नहीं। स्कोर रुका हुआ 56 रन। आ, इस बार जड़ में डालने की कोशिश, हल्के हाथों से खेला, वहां पर एक अच्छी सोच है, वहां पर प्रथम पटेल की तारीफ करनी होगी। यहाँ पर दोनों बल्लेबाज के स्कोर बढ़ता हुआ 57 रन। आ, इसके बाद जो मुकाबला रहेगा उसका टॉस इस ओवर के बाद किया जाएगा। और इस बार घूमकर खेलने की कोशिश है, हल्की सी अपील है जरूर हुई थी, लेकिन उत्साह में ज्यादा विश्वास में कम। अंपायर जीतू पटेल का लेग बाय का इशारा। अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 58 रन। इसे छोटे-छोटे फॉर्मेट में चाहे बैट से बने या पैड से, रन बनना बहुत जरूरी है। आ, इस बार शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक, फील्डर, लेकिन वहां पर एक सेफ फील्डर, सेफ हैंड से ये कैच लिया गया, वहां पर लगने वाला ये दूसरा झटका।
Thank you DJ. Yes, अब चार ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्कोर है 58 रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर जय पाटीदार सादकपुर। अब आगे का आंखों देखा हाल सुनाने के लिए मेरे साथी और सोम, अ, सहयोगी कमेंटेटर मिस्टर राज चौहान को मैं कमेंट्री बॉक्स में आमंत्रित करता हूं। आगे का आंखों देखा हाल सुनाएंगे।
बहुत अच्छी गेंद थी, इस बीच यहाँ से बॉडी के साथ टकराई, कोई रन नहीं, कोई नहीं। अब गेंदबाजी का छोर बदल दिया गया है, अब हमारे सामने की ओर से गेंदबाजी की जाएगी। पहला हाफ खत्म हुआ जिसमें अट्ठावन रन बने दो विकेट के नुकसान के बाद। अब यहां से दूसरे हाफ की शुरुआत मनन ने की है। मनन ने अपने कोटे का दूसरा पारी की ओर से पांचवा ओवर। देखिए इस बार पटकी हुई गेंद और चाटा लगाया मिड विकेट के ऊपर, गेंद चली गई बाउंड्री लाइन के बाद छह रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन शॉट, जिस प्रकार से ऑफ स्टंप के ऊपर एक छोटी गेंद करने का प्रयास किया था जिसको सही नसीहत दिया और गेंद चली गई छह रन के लिए। बहुत ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी। अब भावेश पटेल पहुंच चुके हैं यहां से छियालीस के ऊपर, चौदह गेंद का सामना किया, छह सिक्सर और दो चौके के साथ अच्छी बल्लेबाजी।
डाउन द ग्राउंड खेला इस बार मिड विकेट के ऊपर, पीछे खिलाड़ी है, यहां से मिसफील्ड करे उससे पहले थ्रो किया गया। नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर एक रन पूरा किया। अब सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर पैंसठ रन दो विकेट के नुकसान के बाद। ओवर की बात की जाए तो पांचवा ओवर प्रगति के ऊपर है, अभी भी सैंतीस रन चाहिए, इक्कीस गेंदों का खेल बाकी है। देखिए इस बीच जड़ वाली गेंद खोद के निकाला, एक्स्ट्रा कवर की दिशा में गेंद जा रही है, पीछे खिलाड़ी जब तक फील्ड किया जाए, थ्रो किया जाए, एक रन। इस बीच मिड विकेट के ऊपर गेंद काफी देर तक हवा में है और जाएगी आउट ऑफ पार्क और सिक्सर और छह के साथ 72। डाउन द ग्राउंड खेला इस बीच पीछे खिलाड़ी है, जब तक फील्ड किया जाए, थ्रो किया जाए, यहां से एक रन पूरा किया था। तो पिछली गेंद के ऊपर जैसे ही सिक्सर लगा था तो भावेश ने अपना हाफ सेंचुरी खत्म किया था। बहुत ही बेहतरीन, well done and congratulation Bhavesh Patel. कल दो हाफ सेंचुरी उसके बल्ले से बने थे, आज तीसरा मतलब तीन मैचों में तीन हाफ सेंचुरी हो चुका है। टूर्नामेंट बदल चुका है, दिन बदल चुका है, लेकिन पिछले तीन मुकाबले में तीन हाफ सेंचुरी लगाने वाले बल्लेबाज बन चुके हैं भावेश पटेल। एक बेहतरीन बल्लेबाज के रूप में 73 रन स्कोर कार्ड के ऊपर पांच ओवर के बाद अठारह गेंदों के ऊपर उनतीस रन चाहिए। અઢાર બોલમાં ઓગણત્રીસ રન જોઈએ મેચ જીતવા માટે। फुल टॉस गेंद इस बीच डाउन द ग्राउंड खेला, वन बाउंस अच्छा फील्ड किया जाए, मिड विकेट के ऊपर थ्रो किया जाए गेंदबाज की ओर, एक सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट किया और score move one to seventy five run, loss of the two wicket, six over in progress, seventy four run. देखिए इस बार पार्थ सामने गेंदबाज के सर के ऊपर दस्तक दिया और गेंद चली गई छह रन के लिए।
अनाथालय के बच्चे डांस कर रहे हैं यहाँ पे, आप देख सकते हो। 91 बच्चे हैं, उसमें से यहाँ कुछ को लाया गया है प्रमुख कैटरर्स द्वारा जो ये आयोजन किया जा रहा है। यहाँ 91 बच्चे हैं। सुकेश गांव में जो अनाथालय है वहाँ पे टूर्नामेंट के जरिए जो भी जमा राशि इकट्ठी होगी उसके लिए अनाज दान किया जाएगा बच्चों के लिए। एक बहुत बड़ा काम होने जा रहा है यहाँ, सबसे बड़ा दान अन्नदान कहा जाता है, वही काम होने जा रहा है। पाटीदार समाज के कमेटी मेंबर्स पंकित भाई पटेल, विरल भाई पटेल, हर्ष भाई, जय किशन भाई, त्रुषित भाई, दीप्तेश भाई, दिव्येश भाई, अमित भाई, ध्रुव भाई और किशन भाई ने मिलके प्रमुख कैटरर्स लीलापुर द्वारा आयोजित किया गया पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 संस्करण दूसरा DZCA क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर और अन्नदान महादान का उसका स्लोगन बन चुका है Shree Pramukh caterers cup 2023 DZCA cricket ground. Thank you. White ball दिया जाएगा तो इस बीच एक अतिरिक्त रन जरूर जुड़ेगा स्कोर कार्ड के ऊपर। एक सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर बयासी रन। अभी भी पंद्रह गेंदों के ऊपर बीस रन चाहिए। आने वाली पंद्रह गेंद बीस रन और भावेश पटेल पचपन के ऊपर बल्लेबाजी करता हुआ अठारह गेंद का सामना किया, सात सिक्सर और दो चौके शामिल, तीन सौ पांच का स्ट्राइक रेट। इस बीच एक और व्हाइट बॉल लेग स्टंप के ऊपर गेंद आई थी सीधे पिंटू विकेट कीपर के रूप में जब तक गेंद को गेदर करते व्हाइट बॉल यहाँ ऑफ साइड के थर्टिया सर्कल के अंदर एक एक्स्ट्रा कवर थर्टिया सर्कल के अंदर पॉइंट के ऊपर और थर्ड मैन के ऊपर और शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर उस प्रकार से चार खिलाड़ी है। विकेट कीपर डीप है, long off long off boundary line के ऊपर ठीक हमारे बल्लेबाज के सामने mid wicket square leg boundary line के ऊपर फुल टॉस गेंद फ्लिक किया और गेंद को भेजा इस बीच लॉन्ग लेग के ऊपर फ्लैट सिक्सर इस बार रिस्ट ऑफ द फ्लिक बहुत ही बेहतरीन लोअर फुल टॉस गेंद लेग स्टंप के ऊपर जिसको सही नसीहत दिया नवासी रन। ये जो बच्चे हैं उसके लिए अन्नदान महादान का एक कुंभ है जिसमें जो भी योगदान देना चाहता है तो योगदान कर सकता है। तीर से बल्ले से सीधा शॉट इस बीच खिलाड़ी बने दर्शक और दर्शक बने खिलाड़ी। बहुत ही बेहतरीन जिस प्रकार से साउंड आया था बल्ले के साथ गेंद टकराई थी उसे हिटिंग स्वीट स्पॉट्स कहते हैं। छह रन।
सात रन चाहिए, तेरह गेंद सात रन। इस बीच यहाँ पे बल्ले का किनारा लिया था और विकेट कीपर पिंटू का सहारा। तो इस बीच यहाँ मितेश ने एक अच्छी सफलता दिलवाई। भावेश पटेल ने 67 रन बनाए, 21 गेंद का सामना किया, जिसमें 9 सिक्सर और दो चौके, साढ़े तीन सौ के स्ट्राइक रेट के साथ एक अच्छी बल्लेबाजी की, एक सम्मानजनक स्कोर के ऊपर टीम को पहुंचाया। फिलहाल अब 12 गेंदों के ऊपर सात रन चाहिए मैच को जीतने के लिए। इस बीच डाउन द ग्राउंड खेला, देखिए दो खिलाड़ी को विभाजन किया मिड विकेट के बीच में। यह खिलाड़ी तो थे लेकिन वो लोग भी सोचे कि चौका जाने दिया जाए, उस प्रकार से चौका गया इस बीच और स्कोर कार्ड के ऊपर चौके के साथ 99 रन। बल्ले के ऊपर सजा नहीं पाई इस बार स्क्वायर ऑफ द विकेट जमीन के सहारे जब तक फील्ड किया जाए, अंडर आर्म थ्रो दिया जाए गेंद विकेट कीपर की ओर, सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर सौ रन पूरे हुए। यहां से हंड्रेड रन पूरे हुए। अब यह जीतने के लिए दो रन का दरकार आ रहा है। अब एक तो मिल जाएगा यहां से। एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से अमित और पार्थ विकेट के ऊपर मौजूद है जय पाटीदार सादकपुर इलेवन की ओर से। यहां मैन ऑफ द मैच होने वाले खिलाड़ी को तो इस बीच सामने खेला स्टैंड एंड डिलीवर और सिक्सर के साथ अपनी जीत का मनाया जश्न। तो जीतने वाले इस यहाँ पे टीम बन चुकी है जय पाटीदार सड़क पर इलेवन। आकांक्षा होशियरी होशियरी जो स्टोर है उसकी ओर से पांच सौ रुपये का वाउचर दिया जाएगा और एक ट्रॉफी दी जाएगी। और इस मैच में man of the match Bhavesh Patel, आपको वीआईपी डगआउट के पास आना है, आपको पांच सौ रुपये का वाउचर दिया जाएगा और ट्रॉफी दी जाएगी आकांक्षा होशियरी की ओर से।
Thank you DJ. तो इस बीच अगला मुकाबला यहाँ पे जस रॉक वापी 11 और बोडला sports कॉम्प्लेक्स के बीच में खेला जाएगा। टॉस जीता है जस रॉक्स वापी ने और पहले फील्ड करने का फैसला किया, बल्लेबाजी के ऊपर इनवाइट किया है बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स को। तो दोनों टीम के कप्तान से निवेदन है कि अपने ट्वेल्व मैन को कमेंट्री बॉक्स में भेजना जरूरी है या मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार दिया जाए। 67 रन बनाए, 9 सिक्सर और 4 चौके, 21 गेंद। भावेश पटेल बहुत ही बेहतरीन यहाँ से बल्लेबाजी करने के बाद मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार दिया गया। यहाँ से आकाश लेडीज मेंस वेयर और होसेरी की शॉप की ओर से 500 का वाउचर भी दिया जाएगा। तो इस बीच हमारे 16 टीमों ने पार्टिसिपेट किया है, जिसमें स्पॉन्सर की बात की जाए तो अशोक भाई पटेल, अंकित भाई पटेल सड़कपुर की ओर से ट्रॉफी हमें स्पॉन्सरशिप में मिली हुई है। बॉल के sponsor Undach Dreamland, man of the match के स्पॉन्सर ट्रॉफी प्लस वाउचर 500 रुपया का दिया जाएगा। Akanksha ladies and men's wear Valsad, DJ sounds के स्पॉन्सर मुकेश भाई पालन और प्रमुख मेडिकल भी हमारे स्पॉन्सर है। जैसे जैसे स्पॉन्सर जुड़ेंगे आपके सामने हम उसकी सूची रखते जाएंगे। यह आकाश क्रिक हीरोज के ऑनलाइन स्कोरर यूट्यूब के ऊपर लाइव प्रसारण आनंद पटेल चैनल के ऊपर स्माइल के ऊपर आप देख सकते हो। और आनंद जिसके ऑपरेटर और जिग्नेश जिसके कैमरामैन कमेंटर जीतू पटेल, सरफराज माकड़ा और बीडीसी और से एम्पायर की सेवा में मैं यहाँ होमियर कासत सर, जहां बक्सर और जीतू पटेल सर। अब आने वाली इनिंग की शुरुआत की कमेंट्री के लिए इनवाइट करता हूँ कमेंट्री बॉक्स में सरफराज माकड़ा फ्रॉम चासा। वेलकम, आपका स्वागत है।
बैटिंग टीम एक्स्ट्रा प्लेयर મોકલાવજો પ્લીઝ. બેટિંગ ટીમ માનવભાઈ તમારો ટ્વેલ્વ મેન.
शुक्रिया साथी कमेंटेटर राज चौहान साहब, thank you. Second match is going on between Bodlai Sports Complex versus Jai Rocks, Jas Rocks Vapi. Jas Rocks Vapi won the toss and decided to field first. First match है promptly handsomely win by Jai Patidar Sadakpur. Man of the match Bhavesh Patel, 67 run, only 21 ball, 9 sixes and 2 fours. 2 over 16 run, couple of wicket also from his bowling analysis. Uh, what a good all-rounder performance by the Bhavesh Patel. Yesterday, over 40 tournament on, on this ground done already well, and then, uh, this tournament also uh, best batsman and uh, man of the series also by the Bhavesh Patel from Min Kutch. What a good knock in this year. Today's match, uh, Jai Pa-, from Jai Patidar Sadakpur, comprehensively win. कॉम्बॉक्स की ओर से गेंदबाजी की शुरुआत होने जा रही है। स्ट्राइक के ऊपर मानव है, नॉन स्ट्राइक इनके ऊपर विकी, और गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभाल रखी है जय ने। फील्ड की जमावट देखना जरूरी, कीपर के अलावा शॉर्टिस्ट थर्डमैन का point, cover, extra cover, mid off, ये ऑफ साइड की फील्ड है। ऑन साइड के क्षेत्र में लॉन्ग ऑन बाउंड लाइन के ऊपर खड़ा किया है, मिड विकेट है, बाउंड लाइन के ऊपर है। थोड़ी सी चोटिल है, मरहम पट्टी की जा रही है फील्डर की। Waiting for the field setup. Okay sir, scorer ready.
Square leg, mid wicket, mid on inside the circle and fine leg. Team's owner Rahul Bar inside the circle. Second match is going on between Bodlai Sports Complex versus uh, Jai Just Rocks Vapi. First ball, left arm trying to cutter ball. Widest line and what a good uh, liner length uh, from this Jai. First over is widest line and what a good uh, bowling performance by the Jai man from uh, Manav Patel. Uh, analysis 70, 47 match, 45 inning, 62 highest score and 170 strike rate. Full Allen again, uh, push the cover drive and a quick single. Open his account with the single run. Now one run on a scoreboard. Both umpire Zabak sir and Homier Kasat sir. BDC qualified A grade umpire. And uh, second I do champion team Gujarat as uh, also Homier Kasad is a manager from this team and also win champion uh, Gujarat team. Number one uh, umpire from this uh, BDCA, Homier Kasad. Is a man umpire. You can uh, see left hand batsman on a strike. Short ball, trying to long it over long leg listen and a huge and handsome short of length again. And what a good hit by the batsman. First ball open his account with the six. Very first ball. Now score more seven run. DJ. First over is going on seven run on scoreboard without loss about Bodlai Sports Complex. Uh, putting the bat first after losing the toss.
Again, sort of lane, but this time way outside the off stump. Umpire Homier Castle sir declare a white with the extra score now move on 8 run. Field position for the left hand batsman. A wide is gully point inside the circle, cover extra cover. Mid off, mid on inside the circle, shortest mid wicket. Square leg on a bound line, shortest fine leg on inside the circle. Trying to half volley shot uh, over the cover. Down the ground, easy single. Now strike rotate by the batsman. First six, then after uh, one, uh, we outside the outside the off stump wide, and then after take a single. After four ball, nine run on a scoreboard. Two ball remaining from this uh, first over. Now Manav Patel on a strike. Uh, trying to reverse attempt and a successful over the cover fielder. Ball went to the bound line per boundary. Now with it boundary, score move on. Couple of run, digit 13 run on a scoreboard. DJ. Ball remaining from this over so far. 13 on a scoreboard without loss. Bodlai Sports Complex. Full length, full toss ball and huge and handsome. Lofty shot and 6 run. Couple of sixes already in this over. One boundary also 17 run. Was first over is expensive. After first over 19 Bodlai Sports Complex. एक ओवर की समाप्ति 19 run without loss. DJ Ajay, ex experienced bowler, comes to the attack from this com box and last over remaining from this power play for the left hand batsman Vicky Patel. 2 ball 7 run 350 strike rate. He's now on a strike. Square leg on a bound line and mid wicket. Uh, little bit step out, trying to loft it shorter but uh, down the ground. Mid wicket, shortest mid wicket is a nice feeling. Only settle with the single. Now with the single score now move on 20.
2020 without loss. What a good start. First over is expensive 19, but this time first ball single. Now Manav Patel, he is now on strike. Some problem for the fielder. Some uh, maybe a finger side between the two fielder, two, fing, two finger, some uh, injury for the right hand batsman, mid wicket and square leg two fielder outside the 30 yard circle. All of this shot, trying, trying, and outside is makes no any mistake by the keeper. First wicket fall down in very second ball from the second over and take a wicket. Prajay breakthrough, early breakthrough by the Prajay after 20 loss of one wicket. DJ. Batsman Divyesh comes to the middle. One down position like a Virat Kohli, third number batsman comes to the crease. First wicket fall down. Prajay take a wicket. Some discussion between skipper and also Prajay. Divyesh Patel 31 match 47 highest score 178 strike rate. Full land, nice pushing and cover drive and uh, trying to single run, a throw, keeping and border comfortably taken. Now with single, now score move on 21 run, loss of one wicket. Three ball remaining from this power play. First over was expensive, 19 run, but this time Prajay is uh, trying to come back the team. Only two run and one wicket from his uh, spell. Now field change for the left hand batsman. Mid wicket on a bound line, square leg on a bound line, shortest mid wicket also inside the circle, and Krunal wide is orthodox mid on a mid off inside the circle, cover inside the circle, a point and shortest third man, shortest fine leg inside the circle. Second match is going on.
Trying to loft a shot uh, over the mid wicket region, but uh, speed variation by the Prajay Patel. Successful dot ball declare. Two ball remaining. This time shuffle too far outside the off stump, trying to huge shot and successful over mid wicket and square leg fielder. Between the both fielder, ball went to the boundary line, but six run. Now with it six, score one 27. DJ. Uh, try to long it. Yes, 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 appeal for the leg before. And uh, what a good bowling. What a good comeback by the Prajay. Middle of the stump and umpire says yes, out. Second wicket fall down on 27 run. Big wicket. Vicky Patel, 6 ball, 14 run back to the pavilion. DJ. Uh, you can watch the last wicket. Prajay's over is very crucial. Two wicket you can see how can run out. Yes, loud appeal and umpire is given out. Yes, it is middle of the stump. Plump leg before. Nice umpiring by the Homier Kasat sir. Batsman નું નામ કેજો new batsman Ankit. After 2 hour 27 loss of two wickets, Ankit Patel, new batsman comes to the middle. Ah, like a sweep shot, but there is a fielder, some mistake, catch drop. Ah, you can't drop the catch. Catches win the matches, one piece of magic. If you drop the catch, you will lose the match. Ah, Gujarat Hindi में कहा जाता ना कैच छोड़ोगे मैच छोड़ोगे मुश्किल है 76 strike rate 31 match all trying to loft a shot uh, down the ground. Honor is there. Rahul Patel makes no any mistake. Nice fielding. Only single run. Now with this single score now move on 29. Loss of two wickets. Uh, both opening batsmen back to the pavilion. You can watch the replay. How can drop the catch on a bound line.
Try to big it out appeal has given. Pitching in line, impact in line and given out by the umpire. Hitting the stump. Third wicket fall down. Two on a leg before and one is the catch out. What a good bowling performance. What a good comeback. First over was expensive. 19 run without loss. Then after 10 run and 3 wicket in third over is going on. What a comeback by the Just Rock Vapi. DJ. Hiran comes to the middle. 29, loss of 3 wicket. Third over is going on. Skipper take a wicket. Fuller length, square leg region, full or full toss ball. There is a fielder in square leg region. Only single. Nice feeling, like a long barrier position. Only single. With this single run now score 130. Need some partnership for the ball like sports complex. Maybe 40 to 50 run partnership needed. Again trying to big hit. Short arm pull shot but can't successful. Not an easy against this bowler. Last ball remaining. Third over is going on. 10 run per, per over is going on, but 3 wicket already fall down. Oh, India. India, who's gonna take it? Fielder in the and makes no any mistake. Fourth wicket fall down. Fourth wicket fall down on 30 run after 3 over. तीन ओवर की समाप्ति के बाद 30 रन के ऊपर चार विकेटें गिर चुकी है बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स की। After three over 30 loss of four wickets. DJ Ashok Bhai Patel, Ankit Patel, man from Sadakpur, ball sponsor Undacha Dreamland, man of the match sponsor and trophy also for 500 rupees voucher by given by the Akanksha Ladies and Menswear, and also DJ sound sponsor Mukesh Bhai Palan and Pramukh Medical Valsad. Thanks to everyone from this organizer committee. Second season is going on, Shree Pramukh Caterers Tournament, Patidar Premier League.
Prajay comes again for the second over and a fourth over from this inning and committee box and last over. Five ball remaining from this com box and 30 run loss of four wickets. Uh, Bodlai Sports Complex. Uh, Suraj Patel and Hiran Patel need some partnership. Trying to big hit, cross headed in the air. Mithul is there and makes the only mistake. Half team back to the pavilion. After 3.2 over, 30 run scoreboard and 5 wickets fall down. Bodlai Sports Complex is now on a back foot. DJ. New batsman Vinit comes to the middle. Four ball remaining. Third wicket taken by the Prajay Patel. He's the all-rounder. Oh, nice, nice, line to Yorker length. Down the ground, mid wicket region of and a nice fielding by the follow through. Only single run. He's uh, throwing his second over. Nine run given and three wicket already from his uh, bowling analysis. Uh, what a good bowling performance by the Prajal, and he's also a danger batsman. Prajay Patel. Man from Gorgaon. Uh, what a good bowling, what a good bowling, loud appeal, loud appeal. Why every keeper and square leg fielder going to the caught behind for the square leg umpire? You can't go appeal for the square leg umpire for the caught behind. If you wanna go Delhi, you must be sit on a Delhi seat, the bus team. If you wanna go Mumbai, you must be sit on a Mumbai bus. हाँ, मुंबई जाना है तो मुंबई वाली बस में बैठना पड़ेगा, नहीं तो दिल्ली पहुंच जाओगे। कॉट बिहाइंड के लिए हिंदी में कहा जाता है कि आपको मेन अंपायर के पास जाना है, स्क्वायर लेग अंपायर को अथॉरिटी नहीं है। हाँ, आप गलत जगह जा रहे हो। मुंबई जाना है तो मुंबई वाली ट्रेन में बैठना पड़ेगा। Last ball remaining from this fourth over, 31 loss of 5 wickets. Bodlai Sports Complex trying to big hit over the sweeper cover and point region between the both fielder. Tracer like a bullet. Ball went to the boundary line for 4 runs. Like a Ravi Shastri.
Half volley outside the off stump, batsman pushing the cover drive and ball rest away to boundary line पर tracer like a bullet पर boundary. Now finish this fourth over, 35 loss of 5 wickets. Bodlai sports complex चार ओवर की समाप्ति के बाद 35 रन पांच विकेट के नुकसान के ऊपर। Now times for the change in commentary box, new voice is introducing for the Jitu Patel. Thank you.
अब छोर चेंज होगा, दूर वाले छोर से गेंदबाजी होगी। यस, दूर वाले छोर से गेंदबाजी का बार अब गेंदबाजी करने के लिए रोहन
પહેલી વાર લખાયો.
अपने स्पेल का पहला अपनी टीम के लिए पांचवा ओवर लेकर गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। जहां तक बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स का सवाल है, 35 रन 5 विकेट के नुकसान के ऊपर, जो कि यहां पर थोड़ी धीमी शुरुआत मानी जाएगी।
હા.
पहली गेंद इस बार गेंद हवा में, आ, यहां पर कैच छूटा, वहां पर एक गलत डिसीजन, वहां पर अंपायर का इशारा 4 रन। ये कैच होना चाहिए था। इस बड़े से टूर्नामेंट में अगर आप ऐसी गलती करोगे तो नुकसान भुगतना पड़ सकता है। कैच छूटा और 4 रन, स्कोर बढ़ता हुआ 39 रन। इस बार छोटी पटकी हुई गेंद करने की कोशिश, वहां पर अंपायर का इशारा वाइड करार। अतिरिक्त रनों के, अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 40 रन। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स पारी का ये पांचवा ओवर जारी है, स्कोर है 40 रन 5 विकेट के नुकसान के ऊपर।
इस बार शॉर्टिश एक्स्ट्रा कवर की दिशा में खिलाड़ी तैनात है। आ, अगर डायरेक्ट हिट होती तो कुछ नजदीकी मामला हो सकता था। खूबसूरत फील्डिंग वहां पर, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। स्कोर बढ़ता हुआ 41 रन। स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश यहाँ पर दोनों बल्लेबाज के द्वारा, सूरज और विनीत। एक अच्छी पार्टनरशिप की जरूरत यहाँ पर बोडला sports कॉम्प्लेक्स को। एक बार फिर से दिशाहीन, गलत गलत लाइन के साथ गेंदबाजी यहाँ पर। स्कोर मूव्स ऑन 42, 42 रन। पारी का ये पांचवा ओवर जारी है। इस बार छोटी पटकी हुई गेंद, अब फील्डर एक और आसान सा कैच ड्रॉप वहां पर डीप स्क्वायर लेग की दिशा में जो खिलाड़ी तैनात थे, एक बहुत ही आसान सा कैच ड्रॉप वहां पर। स्कोर बढ़ता हुआ 43 रन। दो पिछली तीन गेंदों के ऊपर दो जीवन दान मिले हैं यहाँ पर। जहां तक रोहन का सवाल है, एक बार फिर से वाइड करार, लय में नहीं है, दो जीवन दान मिले हैं, मतलब यहाँ पर थोड़े से नाखुश रहेंगे यहाँ पर रोहन। अभी तक उन्होंने अपने स्पेल के तीन गेंद किए हैं, नौ रन खर्च किए हैं, जिसमें तीन वाइड और एक चौका जो गलती से आया, क्योंकि वहां पर कैच छूटा और चौका गया था। मतलब किस, इस हद तक तो अच्छी गेंदबाजी मानी जाएगी। इस बार दूर से बल्ला चलाने की कोशिश वहां पर। पारी का ये पांचवा ओवर जारी है। अभी भी इस ओवर से दो गेंद आनी बाकी है। स्कोर है 44, 44 रन पांच विकेट के नुकसान के ऊपर। इस बार सफल होकर खेलने की कोशिश है, लॉन्ग ऑफ की दिशा में खिलाड़ी तैनात है। खूबसूरत फील्डिंग, हल्के हाथों से वहां पर थ्रो किया, वहां पर डायरेक्ट हिट किया, एक गलत दूसरे रन के लिए पलटे और दो रन आसानी के साथ चुरा लिया। अच्छा बैकअप वहां पर प्रिंस के द्वारा। दो रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 46 रन पांच विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये पांचवा ओवर जारी है। काफी अच्छा थ्रो किया था वहां पर लॉन्ग ऑफ के द्वारा, डायरेक्ट हिट लगाया था। रोहन एक बार फिर से इस बार जड़ में डालने की कोशिश है, हल्के हाथों से डाउन टू ग्राउंड, जमीन के समान अंतर स्ट्रोक खेलने की कोशिश है। लॉन्ग ऑन के फील्डर जब तक फील्ड करे, दोनों फील्डर जिन्होंने फैसला कर लिया था एक रन लेने का। ओवर की समाप्ति हुई, पांच ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्कोर है 47 रन पांच विकेट के नुकसान के ऊपर बोडला sports कॉम्प्लेक्स।
समाज cricket tournament season two day night tournament DZCA cricket ground के ऊपर Shree Pramukh Caterers Cup Season दूसरे का आगाज हो रहा है। आज के दिन का ये दूसरा मुकाबला जारी है। इस टूर्नामेंट को सजाने संवारने के लिए यहाँ पर जो हमारे क्वालिफाइड अंपायर होमियार कासट सर और झाबाक सर मुख्य अंपायर की भूमिका में हाईली क्वालिफाइड अंपायर, जबकि कमेंटेटर्स की बात करें तो सरफराज माकड़ा, राज चौहान और मैं जीटू पटेल। क्रिक हीरोज की बात करें तो आकाश गरणिया, यूट्यूब के ऊपर आनंद भाई पटेल और जिग्नेश भाई। करण पटेल जो कि पहली गेंद काफी तेज गेंदबाजी कराने की कोशिश, यहाँ पर स्कोर अभी भी रुका हुआ 47 रन। पारी का ये छठा ओवर जारी। विकेट के पीछे जो प्रजय खड़े हैं, एक बहुत ही खूबसूरत ऑलराउंडर जो कि गोरगाम से बिलोंग करते हैं। हाँ, इस बार सीधे बल्ले से खेल दिया है, फील्डर जंप जरूर लगाया था लेकिन ओवर ड्रॉप्स। यस, अंपायर का इशारा छह रन। इन छह रनों के साथ चीयर अप द 50, 50 रन, 53 रन बोडला sports कॉम्प्लेक्स के। फुल टॉस गेंद थी, फ्लिक शॉट, क्या स्ट्रोक खेला है यहाँ पर, लगातार दो गेंदों के ऊपर दो सिक्सर। काफी अच्छी बल्लेबाजी। अब यहां से जो कि यहां पर अपना गियर चेंज कर लिया है बल्लेबाज विनीत पटेल, 9 गेंदों के ऊपर 21 run, score move on the 59। एक बार फिर से हल्के हाथों से खेल दिया है, देखना वहां पर वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर गेंद जो कि पहले बाउंस के बाद गेंद सीमा रेखा पार, लगातार दो छक्के के बाद एक चौका। इन चार रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 63 रन। काफी अच्छी बल्लेबाजी, एक अच्छी पार्टनरशिप की जो जरूरत थी उसको पूरा कर रहे हैं यहाँ पर दोनों बल्लेबाज। 63 रन 5 विकेट के नुकसान के ऊपर एक जो जीवन दान मिला था उनका अब भरपूर फायदा उठा रहे हैं। इस बार हल्के हाथों से खेला है, देखना वहां पर वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर फील्डर तैनात है जय, जब तक फील्ड करे अंडर आर्म थ्रो दिया वहां पर गेंदबाज को, स्कोर बढ़ता हुआ 64 रन। इस ओवर से अभी भी एक गेंद आनी बाकी है। पारी का ये छठा ओवर। और इस बार बड़ा हिट, बड़ा हिट जाएगी आधा दर्जन रन देकर आउट ऑफ द पार्क। सूरज के बल्ले से निकलने वाला ये पहला।
की समाप्ति हो चुकी है। स्कोर है 70 रन। पिछला ओवर जो, जो कि बहुत ही महंगा रहा, 23 रन आए। गेंदबाजी में एक और परिवर्तन यहाँ पर, मितुल पटेल अपने स्पेल का पहला अपनी टीम के लिए 60वां ओवर लेकर दूर वाले छोर से गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। सामना करेंगे विनीत। जहां तक विनीत का सवाल है, 11 गेंदों के ऊपर एक 26 रनों की निर्णायक पारी जिसको कहा जाना चाहिए। पहली गेंद दिशा से भटके वाइड करार, वाइड करार। यस यस अंपायर ने वाइड कैंसिल कर दिया। वहां पर शायद पैरों के ऊपर गेंद टकराई थी। इस बार बिल्कुल दिशा से भटके वाइड करार, इस बार वाइड करार। अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 71 रन। इस बार बड़ा हिट, यस यहां पर अंपायर का इशारा, एक और मैक्सिमम, स्कोर बढ़ता हुआ 77। डीजे एक बार फिर से गलत लाइन के साथ गेंदबाजी यहां पर अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 78। इस ओवर की बात करें तो ये दूसरा वाइड, अभी तक सिर्फ 2 लीगल डिलीवरी हुई है।
और इस बार सफल होकर खेल दिया है एक और, एक और huge and handsome parking plot में गेंद को भेजा वहां पर। इस ओवर से ये दूसरा सिक्सर, स्कोर बढ़ता हुआ 84 रन। विनीत जो कि 14 गेंदों के ऊपर 38 रन, एक निर्णायक पारी जिसको कहा जाना चाहिए। इन दोनों बल्लेबाजों के बीच में अब तक 19 गेंदों के ऊपर 54 रनों की पार्टनरशिप हो चुकी है। एक बार फिर से बल्ले का बाहर होने किनारा वहां पर शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर प्रिंस, यस यहां पर हल्का सा फंबल और गेंद सीमा रेखा पार। यस एक और चौका, स्कोर बढ़ता हुआ 88 रन। पारी का ये साठवां ओवर जारी है, अभी भी इस ओवर से अभी तक दो गेंद आनी बाकी है। गति परिवर्तन करने की कोशिश है, फ्लिक शॉट, क्या बल्लेबाजी यहां पर विनीत की तारीफ करनी होगी। एक और चौका, स्कोर बढ़ता हुआ 46 रन। विनीत का इंडिविजुअल स्कोर है 46 रन, टीम का कुल स्कोर है 92। इस बार जो कि फ्लिक करना चाहते थे, पहला रन काफी तेजी के साथ, लेग बाई का इशारा। इन अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 93 रन। जहां तक विनीत का सवाल है, एक बहुत ही निर्णायक पारी जिसको कहा जाना चाहिए। 17 गेंदों के ऊपर 46 नाबाद, अभी भी क्रीज के ऊपर मौजूद। 60 ओवर की समाप्ति, स्कोर है 93 रन। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स। हाँ, सरफराज भाई जब कमेंट्री कर रहे थे 4 ओवर में 35 रन थे, अब अभी जो 60 ओवर की समाप्ति 93 रन, मतलब कितने रन आए आप कैलकुलेशन कर लीजिए। गेंदबाजी करने के लिए सुमित पटेल अपने स्पेल का पहला, अपनी टीम के लिए आखिरी ओवर। बहुत ही लंबे कट के खिलाड़ी, कम से कम 6 फीट 3 इंच हाइट होगी। आ, यस यहाँ पर पहली गेंद बाउंसर के साथ शुरुआत यहाँ पर प्रिंस, जिन्होंने काफी अच्छी फील्डिंग की। लेग बाई का इशारा। इन अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 94 रन।
इस बार outside off stump block hole गेंदबाजी करने की कोशिश, एक सही लाइन और लेंथ के साथ गेंदबाजी, क्योंकि पारी का ये आखिरी ओवर जारी है। स्कोर रुका हुआ 94 रन, 5 विकेट के नुकसान के ऊपर। पिछली दो गेंद जो कि काफी अच्छी गेंदबाजी मानी जाएगी यहाँ पर, क्योंकि सिर्फ एक रन आया। और इस बार शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंदबाजी, लेकिन पॉइंट के ऊपर से खेल दिया है, गेंद जा रही है सीमा रेखा पार। यस, यहाँ पर एक और चौका, स्कोर बढ़ता हुआ 98। हमारे बीच में एक और आमंत्रित मेहमान श्री अशोक भाई जो कि चिखली से बिलोंग करते हैं, वो हमारे बीच में पधार चुके हैं। उनका हम हार्दिक हार्दिक स्वागत करते हैं, जिन्होंने अपना कीमती समय निकालकर हमारी टूर्नामेंट की शोभा बढ़ाने के लिए आए हैं। Thank you very much sir. पारी का ये आखिरी ओवर जारी है, स्कोर है 98 रन 5 विकेट के नुकसान के ऊपर। जैसे क्रिकेट की कहावत है, पकड़ो कैच जीतो मैच। जो कैच छूटे थे अब नुकसान आप देख लीजिए। हाँ, इस बार सीधे यहाँ पर खुद विनीत को परेशान कर दिया वहां पर, शायद उनको गेंद जोर से लगी। फुल टॉस गेंद थी, लेकिन काफी तेज गेंदबाजी कराने की कोशिश वहां पर। दूसरे रन के लिए पलटे वहां पर दो रन, आसा, आ, नो बॉल। यस, यहाँ पर वेस्ट हाइट के ऊपर यहाँ पर नो बॉल करार, वहां पर square leg umpire Homer Kasat sir की ओर से इशारा हुआ है। इन दो रनों के साथ स्कोर 101। यस, यहाँ पर फ्री हिट का इशारा। आ, इस बार top shot, top shot, flat six. Yes, यहाँ पर फ्लैट सिक्स जिसको कहा जाना चाहिए, सूरज के बल से निकलने वाला है सिक्सर। स्कोर बढ़ता हुआ 107। स्कोर है 107 रन। आखिरी लीगल डिलीवरी बाकी यहाँ पर।
आ, इस बार गेंद हवा में ऊंचाई, लेकिन वहां पर फील्डर जिन्होंने कोई गलती नहीं की, लगने वाला आखिरी गेंद के ऊपर झटका। जीत के लिए आपको 108 रन, मतलब इमरजेंसी 108 रन बनाने होंगे। निर्धारित 8 ओवर में यहां पर 108 रनों का लक्ष्य मिला है। यहां पर जस रॉक्स वापी को ये मुकाबला जीत के लिए निर्धारित 8 ओवर में 108 रनों का लक्ष्य मिला है। अब आगे का आंखों देखा हाल सुनाने के लिए, अ, 5 मिनट का इंटरवल के बाद दूसरे इनिंग का प्रारंभ होगा।
तो इस बीच इसके बाद का मुकाबला जय पाटीदार सादकपुर इलेवन और जस रॉक वापी के बीच में खेला जाएगा।
छह रनों के साथ यहाँ पर जय।
तो मतलब ये मैच खत्म होने के बाद टॉस किया जाएगा, क्योंकि जस रॉक वापी बल्लेबाजी फील्डिंग के ऊपर प्रस्थान करेगी, बल्लेबाजी के ऊपर। तो ये मैच खत्म होते ही तुरंत दोनों कप्तान को आना है और टॉस करना है। जस जय पाटीदार इलेवन सादकपुर और जस रॉक वापी। या प्रमुख कैटरर्स में आप जा सकते हो vada pav, Bombay bomb, Bombay bhel, French fry, Delhi chaat, veg biryani, cutlet, chole puri, Rajasthani kofta, dum biryani, noodles, Chinese bhel, veg Manchurian, Rizwan rice, paneer chilli, Bombay और गुजराती थाली, समोसा, रगड़ा समोसा, मलाई मलाई गोला, लस्सी, पॉपकॉर्न, छाछ और कोल्ड ड्रिंक्स, एनर्जी ड्रिंक्स जो भी चाहिए यहाँ प्रमुख कैटरर्स का जो कैटरर्स लगा हुआ है वहाँ जा सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको हरी पत्ती का खर्च करना पड़ेगा। तो इस टूर्नामेंट को हमें सपोर्ट और सहकार करने के लिए जो स्पॉन्सरशिप मिली हुई है वो स्पॉन्सर की अगर बात की जाए तो अशोक भाई पटेल, अंकित भाई सादकपुर की ओर से हमें ट्रॉफी स्पॉन्सरशिप में मिली है, तो उसका बहुत बहुत आभार। हमारे बॉल के स्पॉन्सर है उंडाच ड्रीमलैंड की ओर से, तो उसका भी आभार। Man of the series, man of the match के स्पॉन्सर की बात की जाए तो पाँच सौ रुपये का voucher Akanksha ladies and menswear और ट्रॉफी दी जाती है। बलसाड डीजे साउंड की बात की जाए तो स्पॉन्सर है मुकेश भाई, जो सूरसागर ऑर्केस्ट्रा के प्रोपराइटर है, और प्रमुख मेडिकल समाज के कमेटी मेंबर्स की ओर से ग्यारह हजार रुपया हमें स्पॉन्सरशिप में मिला है, तो उसका भी आभार। श्री मितेश भाई जोशी की ओर से इक्यावन सौ रुपया हमें स्पॉन्सरशिप में मिला है, तो उसका भी आभार। तो उस प्रकार से ये टूर्नामेंट का जो आयोजन किया गया Shree Pramukh Caterers लीलापुर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज cricket tournament, day night tournament है DZCA क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर। इसका पर्पस, इसका मोटिव एक ही है कि यहाँ से जो भी जमा राशि बचेगी तो अनाथालय सुकेश के जो लड़के हैं वहाँ 91 है बच्चे लोग, उसको लिए अनाज दिया जाएगा। यहाँ जितनी भी जमा राशि बचेगी उसमें से दो महीना, चार महीना, छह महीना, एक साल का जितना भी अनाज आएगा सब उनको लौटाया जाएगा। तो एक बहुत बड़ा अन्नदान महादान का एक कुंभ होने जा रहा है, यज्ञ होने जा रहा है। तो यज्ञ में अगर कोई आहुति देना चाहता है तो हमारे कमेटी मेंबर्स का कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you. अगर आहुति की बात की जाए तो ये आहुति पूरी जिंदगी चलने वाली आहुति है, क्योंकि अन्नदान महादान कहा जाता है। Thank you.
अब जीतने के लिए यहां से एक जस रॉकर्स वापी को 108 रन का टारगेट दिया है। तो जिस प्रकार से पहले हाफ सरफराज माकड़ा सर ने खत्म किया था, उसके बाद दूसरा हाफ जीतू भाई पटेल फ्रॉम वलसाड ने खत्म किया। ऑनफील्ड अंपायर की बात करेंगे तो मेन एम्पायर की भूमिका में होमियर कासत सर और स्क्वायर लेग के ऊपर जहां बक्सर हमारे साथ कॉम बॉक्स में जीतू पटेल सर और क्रिक हीरोज के स्कोरर यस दंड शुरू किया जाए सर। तैयार है यहाँ पे हमारे स्कोरर आकाश गरणिया। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज भी तैयार है और गेंदबाज भी तैयार है अपने Bowling मार्क के ऊपर। विकी गेंदबाजी के ऊपर बाएं हाथ के, देखिए इस बार लोअर फुल टॉस गेंद डाइव कर दिया है पीछे काउ कॉर्नर के ऊपर खिलाड़ी को तैनात किया गया था। जब तक फील्ड करने के बाद थ्रो किया जाए यहां से सिंगल। देखिए कवर कैसा किया, बहुत ही बेहतरीन पीछे कवर करते हुए तीन खिलाड़ी। जैसे ही स्कोर अगर सेंचुरी सैकड़ा लगता है तो फील्डिंग करने के ऊपर कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है, उसके ऊपर थोड़ी सी बढ़ोतरी होता है, जमीन से एक फुट ऊपर चला जाता है कॉन्फिडेंस। अब विकी तैयार बाएं हाथ के लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर। देखिए इस बीच गेंद को देखिए, गेंद की नजाकत देखिए, टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी बाहर निकली और सीधी विकेट कीपर के पास। इस बीच कोई रन नहीं, कोई एक्साइटिंग नहीं। स्ट्राइक के ऊपर प्रजय पटेल और नॉन स्ट्राइक के ऊपर कृणाल। तो इस बीच विकी तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर अपने कोटे का पहला पारी की ओर से पहला होमियर का सत सर यहाँ मेन एम्पायर की भूमिका में वलसाड बीडीसी की ओर से अब बहुत ही क्वालिफाई एम्पायर को शामिल किया जा रहा है इसमें। अब विकी अपने Bowling मार्क के ऊपर, देखिए इस बार हेलीकॉप्टर उड़ाया था लेकिन खुद फॉलो थ्रू में पैर के साथ फील्ड किया और रन अपनी टीम के लिए बचाया। यहां से अगर मिसफील्ड होता तो निश्चित एक रन बन सकता था। होमियर कासत सर की एक बात मुझे याद है, यहाँ पे एक रणजी ट्रॉफी मुकाबला हुआ था बीडीसीए क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर, फोर्थ एम्पायर के रूप में सर को शामिल किया गया था। तो वो एक क्वालिफाई एम्पायर को शामिल किया जा रहा है। बहुत बड़ा टूर्नामेंट और बहुत बड़े एम्पायर सर को शामिल किया जा रहा है इस टूर्नामेंट में। विकी तैयार, देखिए इस बार स्लाइस किया, वाइड एक्स्ट्रा कवर के ऊपर गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाहर। अब बहुत ही बेहतरीन सिक्सर, अब छह के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ सात रन। दूसरी गेंद के ऊपर ए सिक्सर। ओवर की बात की जाए तो पावर प्ले का पहला ओवर, एक छह रन इस ओवर में जुड़े। ओवर नंबर पहला और गेंद नंबर चौथी।
देखिए फुल टॉस गेंद सीधे बल्ले से सीधा इस बीच लॉन्ग ऑन थर्टी सर्कल के अंदर था, जिसके ऊपर से गेंद वन बाउंस और चौके के लिए मिड ऑफ के ऊपर खिलाड़ी को तैनात किया गया था पावर प्ले में, और जिसका भरपूर फायदा उठाया यहाँ से प्रजय ने। और दो गेंदों के ऊपर दो सिक्सर, चार गेंदों के ऊपर दस रन प्रजय पटेल बेहतरीन बल्लेबाजी करती हुई और चौका मिला था यहाँ पे। चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर ग्यारह रन। माई मिस्टेक, मैंने सिक्सर बता दिया था, वन बाउंस चौका गया था। तो इस बीच विकी तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर, स्कोर कार्ड के ऊपर ग्यारह रन जस रॉकर वापी। इस बीच अच्छा शॉट, ये बाहर जाएगी गेंद, इस बीच सिक्सर है। तो यहां से एक बहुत ही बेहतरीन सिक्सर के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर सत्रह रन जस रॉकर वापी। एक अच्छी तालियों के साथ डगआउट के ऊपर स्वागत किया जा रहा है। एक ताबड़तोड़ बल्लेबाजी। पहला ओवर खत्म हो चुका है, स्कोर कार्ड के ऊपर सत्रह रन बने विदाउट लॉस जस रॉकर वापी। एक बहुत ही बेहतरीन टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। यहाँ पे जस रॉकर के खिलाड़ी जितने भी सिक्सर लगाएंगे, हर सिक्सर के ऊपर ये टूर्नामेंट के आ, टीम के ऑनर राहुल भाई की ओर से दो सौ रुपया दिया जाएगा। हर सिक्सर का दो सौ, मतलब यहाँ पे प्रजय की बात की जाए तो दो सिक्सर आए हैं उसके बल्ले से। बहुत अच्छी गेंद, इस बार गेंद ने थोड़ी सी करवट बदली और गेंद सीधी विकेट कीपर के हाथों में चली गई। इस बीच कोई रन नहीं, कोई एक्सेप्ट नहीं, डॉट गेंद। पावर प्ले का दूसरा ओवर यहाँ से शुरुआत हो चुकी है और गेंदबाजी के ऊपर सूरज पटेल को शामिल किया जा रहा है। यहाँ विकेट कीपर डीप खड़े हुए हैं। जड़ वाली गेंद करने का प्रयास किया, हल्के हाथों से खेला। इस बीच पॉइंट के ऊपर खिलाड़ी जब तक फील करते और एक रन पूरा कर लिया था। अब सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर अठारह run without loss Jas rock Vapi eleven versus Bodlai sports complex के बीच में खेला जाने वाला ये मुकाबला। फील्डिंग टीम को समय का ध्यान रखना है, चालीस मिनट आपको दिए जाते हैं आठ ओवर करने के लिए, तो एक एक सेकंड बहुत ही इंपॉर्टेंस है। छोटी गेंद पटकी हुई, इस बीच गेंद जाएगी बाहर बाउंड्री लाइन के ऊपर। बहुत ही बेहतरीन सिक्सर। अब छह के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर चौबीस run without loss Jas rocker Vapi.
देखिए इस बीच ऑफ स्टंप के ऊपर बाहर और चहल कदमी की और स्वीपर कवर बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर से सिक्सर बटोरा। बहुत ही बेहतरीन सिक्सर। हर पर्वत के ऊपर मणि माणिक नहीं होती, हर जंगल में चंदन के पेड़ नहीं होते, हर हाथी के सर के ऊपर मुक्ता मणि नहीं होता। उस प्रकार से हर टीम में यहाँ प्रजय जैसा बल्लेबाज नहीं होता। बहुत बेहतरीन शॉट इस बीच गेंद को छह रन के लिए भेजा और छह के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर तीस रन विदाउट लॉस जस्ट रॉकर वापी। ओवर नंबर दूसरा प्रगति के ऊपर है पावर प्ले का और सूरज गेंदबाजी के ऊपर बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी। सात गेंदों के ऊपर अट्ठाईस रन, चार सिक्सर, एक चौका, चार सौ का स्ट्राइक रेट प्रजय पटेल। देखिए इस बीच मिड विकेट की दिशा में खेला है खिलाड़ी, काफी दूर जमीन के सहारे गेंद चली गई बाउंड्री लाइन के बाहर। एक बहुत ही अच्छा ब्यूटीफुल स्ट्रोक इस बीच मिडल स्टंप के ऊपर गेंद को रखा था जिसको पुल कर दिया और डाउन द ग्राउंड गेंद चली गई बाउंड्री लाइन के बाहर। चार रन चौके के साथ चौंतीस run without loss just rocker Vapi. Prajay set हो चुका है, गेंद बहुत ही बेहतरीन उसकी आंखों के सामने आ रही है। देखिए इस बार टॉप एज लिया है, खिलाड़ी जा रहा है गेंद के नीचे लेकिन काफी दूर गेंद थी बॉडी से यहाँ पे, जब तक फील्ड करने के बाद थ्रो किया जाए विकेट कीपर एंड के ऊपर यहाँ से दो रन पूरे किए और दो के साथ पावर प्ले खत्म की यहाँ से अनाउंस हुआ, ओवर भी खत्म हुआ। दो ओवर के बाद स्कोर कार्ड के ऊपर छत्तीस रन बने विदाउट लॉस। आने वाली छत्तीस गेंदों के ऊपर बहत्तर रन चाहिए। रन चाहिए यहां से मैच को जीतने के लिए। देखिए इस बीच गेंदबाजी स्लॉट में।
59 रन, उनसठ रन। तीसरा ओवर प्रगति के ऊपर है। तो इस बीच यहाँ से उनसठ रन बन चुके हैं विदाउट लॉस जस्ट रॉकर्स। ओवर की बात की जाए तो तीसरा ओवर प्रगति के ऊपर है। दोनों बल्लेबाज के बीच में उनसठ रन की पार्टनरशिप हो चुकी है सत्रह गेंदों के बाद। यहाँ प्रजय पटेल और कृणाल हिरेन गेंदबाजी के ऊपर चार गेंदों के ऊपर तेईस रन दे चुका है। अब टप्पे के ऊपर गेंदबाजी करनी पड़ेगी, यहाँ से रन बचाने पड़ेंगे, रन रोकना पड़ेगा। ताबड़तोड़ बल्लेबाजी फिलहाल देखा जाए तो एक अच्छी बल्लेबाजी दिख रही है हमारे दोनों बल्लेबाज द्वारा। देखिए इस बीच cow corner wide long on के ऊपर से गेंद को भेजा बाउंड लाइन के बाद छह रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन सिक्सर और छह के साथ पैंसठ रन तान दिया था इस बार और अच्छा सिक्सर। 65 विदाउट लॉस जस्ट रॉकर वापी। ओवर नंबर तीसरा। इस बीच यहाँ पे खिलाड़ी लेकिन गेंद को रोका था जरूर, प्रेजेंस ऑफ माइंड, नजर जरूर हटी थी गेंद के ऊपर से, लेकिन बॉडी को संभाला इस बार, बॉडी बैलेंस रखा था मानव ने डीप मिड विकेट के ऊपर और अच्छा गेंद को गेदर किया। इस बीच तीन ओवर की समाप्ति हुई, स्कोर कार्ड के ऊपर छियासठ रन बने without loss. Just rocker Vapi versus Jai Patidar, just rocker Vapi versus Bodlai sports complex के बीच में खेला जाने वाला ये आज के दिन का दूसरा मुकाबला। 108 रन यहां बनाए थे जीतने के लिए, 108 रन का टारगेट 107 के सामने, जिसमें से छियासठ रन बन चुके हैं। बयालीस रन चाहिए, 30 गेंदों के ऊपर बयालीस रन। पूरी लंबाई के साथ इस बीच कपिल ने गेंदबाजी की शुरुआत की है। या गेंदबाजी के ऊपर कपिल को शामिल किया जा रहा है। कपिल अपने कोटे का पहला पारी की ओर से चौथा ओवर करने के लिए ठीक कमेंट्री बॉक्स सामने से तैयार है अपने Bowling मार्क के ऊपर। पहली गेंद डॉट की है, थोड़ी सी वापसी करवाता हुआ यहां से कपिल। देखिए इस बीच चहलकदमी की और सामने इनविटेशन दिया, फुल टॉस गेंद, शुगर की गोली दी और उन्होंने बहुत मजे से गोली को खाया और स्क्वायर लेग के ऊपर गेंद चली गई चार रन के लिए।
सत्तर रन बन चुके हैं, बारह गेंदों के ऊपर पैंतीस रन कृणाल। देखिए इस बीच इनवाइट किया था, आप बैल मुझे मार, उस प्रकार की गेंद थी और वही किया बल्लेबाज ने और चौका बटोरा मिड विकेट के ऊपर एक चौके के साथ चौहत्तर रन, चौहत्तर रन। अच्छी गेंद इस बीच गुडलैंड स्पॉट के ऊपर थोड़ा सा बाउंस मिला और गेंद चली गई सीधी विकेट कीपर के हाथों में। कोई रन नहीं, कोई एक्सीडेंट नहीं, डॉट गेंद। करण रन रेट की बात की जाए तो यहाँ पे बीस के आसपास चलता हुआ बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए दोनों बल्लेबाज यहाँ तेईस गेंदों के ऊपर चौहत्तर रन की पार्टनरशिप। इस बीच पीछे खिलाड़ी और सीधी हाथ में बहुत ही अच्छा कैच किया लॉन्ग ऑन के ऊपर डैनियल ने एक अच्छी कैच, विकेट नंबर पहला, पहला ब्रेक थ्रू पार्टनरशिप को ब्रेक करवाया यहां से। अब नए बल्लेबाज के रूप में करण, करण ने प्रस्थान कर लिया है। टीम के कप्तान है करण की बात की जाए तो। बहुत अच्छी गेंद थी इस बीच ऑफ स्टंप के ऊपर रखा था कपिल ने, जिसके साथ छेड़खानी करने के लिए गए और गेंद चली गई सीधी विकेट कीपर के हाथों में। तो इस बीच चार ओवर समाप्त हो चुके हैं और स्कोर कार्ड के ऊपर चौहत्तर रन बने चार विकेट के नुकसान के बाद। जस रॉकर वापी यहाँ पे आने वाली चौबीस गेंदों के ऊपर चौंतीस रन चाहिए और वो कुछ प्रकार से बनते हैं या बना पाते हैं या नहीं, वो कमेंट्री में स्वागत है सरफराज मागड़ा सर का। Thank you.
थोड़ा सा वक्त का सहयोग मिलेगा, बहुत आभारी रहेंगे आपके। वैसे भी हम एक घंटा थोड़ा देरी से चल रहे हैं, થોડો સહયોગ આપજો। સમયનો સહકાર મળશે તો તમારા આભારી રહીશું। 24 गेंदों में 34 रन चाहिए। प्रजय पटेल 9 गेंदों में 34 के ऊपर बल्लेबाजी करता हुआ, चार गेंदों, चार छक्के दो चौके। प्रजय की बात कीजिए तो पिछले साल इसी टूर्नामेंट में बहुत अच्छी पारी खेली थी, जब क्वालिफाई करवाना था टीम को, एक अच्छा खेले थे, लेकिन आखिरी मुकाबले में कुछ ज़्यादा नेट रन रेट की वजह से टूर्नामेंट से बाहर गए थे, लेकिन अच्छी पारी उनकी ओर से देखने को मिली थी पिछले साल। 15 गेंदों में उनचालीस बनाकर कृणाल पेवेलियन गए। करण पटेल साथ देने के लिए आए हैं। प्रजय स्ट्राइक के ऊपर है, गेंदबाजी के ऊपर दूर वाले छोर की ओर से विकी। विकी की बात की जाए तो बल्लेबाजी में थोड़ा योगदान मिला था, पहले ओवर में 19 रन उन्होंने जड़े थे। डीप क्रीज में गए, जगह बनाई, मिड विकेट के ऊपर मानवता, डोकेवरून षटकार है, उडवला पाठवला षटकार दाखवला। डीजे साइज चाहिए, जगह बनाई और एक मर्तबा सफल करके ऑफ स्टंप के ऊपर निकले, मिड विकेट के ऊपर से स्लॉट वाली गेंद को पार्किंग प्लॉट में भेजा है। हाँ, पैर में डालोगे ना तो दूसरे प्लॉट से लानी पड़ेगी। उडवला पाठवला षटकार दाखवला। ये दूसरी फिर।
अर्धशतक से गेंदबाजी में पहले तीन विकेटें निकाली गई। बल्लेबाजी में करिश्माई बल्लेबाजी ग्यारह गेंदों का सामना किया, छियालीस के ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं। कल बारह गेंदों में भावेश ने अर्धशतक जड़ा था, इसकी बरोबरी हो सकती है, लेकिन वो कल वाला टूर्नामेंट लेजेंड टूर्नामेंट था, चालीस वाला ओवर फोर्टी वाला। आज वाला टूर्नामेंट है ओपन है। बाईस गेंदों में बाईस रन, रन बॉल चाहिए जीतने के लिए। और स्वागत दो छक्के के साथ विकी का। सौ हेलीकॉप्टर उड़ाने का प्रयास था, down the ground square leg umpire के पीछे खेला है, सिंगल के साथ संतुष्ट होने का पड़ेगा। अपने व्यक्तिगत स्कोर 47 के ऊपर पहुंचे, बारह गेंदों का सामना किया, छह छक्के दो चौके, 87, एक लौता विकेट गिरा है। पार्टनरशिप यहां से बिल्डअप होने जा रही है। तेरह की पार्टनरशिप दोनों के बीच में हो चुकी है। 74 की पहली पार्टनरशिप थी। और फुल टॉस गेंद, आणखीन एक मोठा फटकार, चेंडू ट्रॅव्हल करतोय सीमारेषे ते बाहेर। सहा धावा, षटकार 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 षटकार। धावसंख्या सर्किल तोय तिरानवे धावा, एक गडी बाद, तीन छक्के एक सिंगल। ये और एक मर्तबा मिड विकेट के ऊपर खेला, मानव है वहां पर, तेज थ्रो किया है कीपर एंड की ओर। तीन छक्के दो सिंगल, अभी भी एक गेंद बाकी है। एक्सपेंसिव स्पेल होने जा रहा है विकी पटेल का। दूसरा ओवर फेंक रहे, एक गेंद बाकी है, सड़तीस रन दे चुके हैं, विकेट की कॉलम खाली है उनकी। सफल करके ऑफ स्टंप के ऊपर गया, अब कवर के ऊपर से चमचमाता चौका। कैमरेमैन आपका इंतजार कर रहा है प्रजेश भाई, बल्ला दिखाएंगे कैमरे में। यस, बहुत सारे चहेते दर्शक घर बैठे आपका बल्ला देख रहे हैं, अपनी बल्लेबाजी देख रहे हैं। चौके के साथ अपना अर्धशतक खत्म किया। इक्यावन रन तेरह गेंदों में बनाए। आ, इस टूर्नामेंट का फास्टेस्ट फिफ्टी है। कल वाला टूर्नामेंट अलग था, ये टूर्नामेंट की शुरुआत हुई है तो फास्टेस्ट फिफ्टी प्रजय पटेल के नाम। तेरह गेंदों में इक्यावन के ऊपर खेल रहे हैं, छह छक्के तीन चौके। अठारह गेंदों में दस रन जीतने के लिए चाहिए। तीन ओवर का खेल बाकी है। वैसे देखा जाए तो जस रॉक्स वापी पहले गेंदबाजी चार ओवर में अच्छी हुई थी, पैंतीस रन दिए थे, पांच विकेट गिर चुकी थी। उसके बाद पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा किया और उसको क्या खत्म कर रहे हैं प्रजय। अभी पिक्चर बाकी है लेकिन नजदीक पहुंच चुके हैं क्लाइमेक्स और पहुंचते हुए। सोटा पुल पटकेंगे तो यहाँ पर पड़ेंगे फटके मिड विकेट के ऊपर से गगन चुंबी। बहुत लंबा सिक्सर, जितने हाथ जापक सर के खड़े हुए उतना बड़ा सिक्सर। छक्के के साथ रन संख्या एक सौ चार रन, एक बाउंड्री, एक चौका चाहिए।
और पीछे फील्डर है ऑर्थोडॉक्स वाइडिश लॉन्ग ऑफ के ऊपर सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट की है और 105 रन स्कोरबोर्ड के ऊपर। कैच की मांग की, आखिरकार डैमेज करना था वो डैमेज करके पेविलियन की ओर राह दिखाई है। चौदह गेंदों का सामना किया, इक्यावन रन बनाकर Prajay Patel back to the pavilion, लेकिन डैमेज कर चुके हैं, नुकसान कर चुके हैं, घाव खड़ा कर दिया है सामने वाली टीम का, जस रॉक्स वापी का। जस रॉक्स वापी के कप्तान अगर पॉसिबल है तो इलेवन देने के लिए आएंगे, पॉसिबल है तो, जरूरत नहीं है, वैसे जल्दबाजी नहीं है क्योंकि इसके बाद आपका मुकाबला तीन रन बाकी है जीतने के लिए। और जय पाटीदार सादकपुर कप्तान अपना इलेवन देने पहुंचेंगे, जय पाटीदार सादकपुर। और छक्के के साथ what a way to finish this match. पिछले मैच में भी छक्के के साथ पार्थ मेणकस ने खत्म किया था, ये मैच भी छक्के के साथ खत्म कर दिया है। इसे देखा जाए तो चौदह गेंदें बचाई, यानी कि छठे ओवर की चार गेंद के ऊपर मुकाबले को खत्म किया। प्रजय इस मैच के मैन ऑफ the match है, ट्रॉफी का मंच, मंच रखा है, वहां पर पहुंचेंगे। और टीम के कप्तान जस रॉक्स वापी के कप्तान टॉस के लिए इलेवन देने के लिए पहुंचेंगे। मैन ऑफ the match के लिए साथ में ट्रॉफी दी जाएगी और वाउचर पाँच सौ रुपये का आकांक्षा लेडीज एंड मेंसवेयर की ओर से, तो जल्द से जल्द वहां पर पहुंचेंगे। दोनों ड्रेसिंग अंपायर मैदान से वापस आते हैं, खूबसूरत अंपायरिंग है जापक सर और साथ में होमियर का सत सर। प्रजय कमेटी बॉक्स के बगल में जो खेमा रखा है वहां पर पहुंचेंगे। ऑर्गेनाइजर कमेटी के पंकित भाई को विनती करता हूं कि आप उनका मैन ऑफ the match Prajay को दिलवा कर उनको सम्मानित करेंगे। और प्रजय भाई आपके कप्तान को भेजेंगे, आप अगर कप्तान है आप आएंगे या कोई और कप्तान है तो उनको भेजेंगे प्लेइंग इलेवन के लिए, करण आएंगे। और बाईस भाई तो ऐसे आ रहे हैं, बाईस भाई आपके ट्वेल्व मिनट को भी लेके आते तो अच्छा होता, पॉसिबल है तो। जस रक्स वापी के ट्वेल्व मिनट भी आ जाएंगे, बहुत मेहरबानी होगी, शुक्रिया, ताकि वक्त न जाएगा।
हर्ष भाई के हाथों मैन ऑफ द मैच और पाँच सौ रुपये का voucher Akanksha ladies and menswear की ओर से। तो वेल डन एंड कॉन्ग्रेचुलेसन प्रजय ने बात की जाए तो इक्यावन रन चौदह गेंदों में बनाए और गेंदबाजी की बात की जाए तो कुल मिलाकर दो ओवर में तेरह रन देकर तीन सफलता निकाली है। साढ़े छह की economy, allrounder performance, well done and congratulation Prajay. Next match के लिए बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। और दोनों कप्तान हमारे पास आ चुके हैं। आपके प्लेइंग इलेवन में चेंजिंग है तो बता दीजिए। और भाई भाई क्या दिन चल रहा है आपका, कप्तान का बल्ला सर चल के बोल रहा है। ये मुकाबला मजा आएगा देखने के लिए, दोनों टीमें कद्दावर है। सादकपुर ने जीता दूसरा मुकाबला, जस रॉक्स वापी ने जीता तीसरा मुकाबला। दोनों के बीच में अब होने रहा है दो जीतने वाली टीमों के साथ मुकाबला। डीजे डाउन टॉस होने जा रहा है पंकित भाई प्रमुख कैटरर्स के ऑनर की ओर से। DJ down, spin the coin by the Pramukh caterers owner. Jai Patidar Sadakpur won the toss and decided to bowl first against the Jas Rocks Vapi. दोनों टीमों के बीच में टॉस हो चुका है, दोनों के प्लेइंग इलेवन आ चुके हैं। जस रॉक्स वापी और जय पाटीदार सादकपुर के बीच में टॉस हुआ। जय पाटीदार सादकपुर टॉस जीता है और फील्डिंग करने का फैसला किया। Won the toss by Jai Patidar Sadakpur and decided to field first. You can see the trophy, honours trophy. You can watch here. Patidar Samaj cricket tournament Pramukh Caterers Cup 2023 trophy and also chil- children's from uh, Anathalaya. You can see the chil- Anathashram. 301 maybe all children.
Sukesh village Akanksha trophy sponsor Ashok Patel Sadakpur.
Shree Pramukh Caterers Lilapur आयोजित पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट Pramukh caterers cup season two का आगाज हो चुका है। आज के दिन का ये तीसरा मुकाबला। दोनों टीम के कप्तान से गुजारिश है कि अपने एक्स्ट्रा खिलाड़ी प्लीज कमेंट्री बॉक्स में भेजे।
પેલો કૃણાલ જ ને હમણાં આવીને ગયો તે.
કયો?
સ્ટ્રાઇક પર આવ્યો રે. એ તો પ્રજય છે.
जय पाटीदार सादकपुर का ट्वेल्थ मैन आ चुका है, प्लीज।
કૃણાલ
जस रॉक्स वापी प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में कृणाल और प्रजय की जोड़ी।
કૃણાલ જ ને?
कृणाल, ओके, कृणाल और प्रजय की जोड़ी। पहले गेंदबाजी का बार यहां पर खुद कप्तान Bhavesh Patel commentary box end से गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। पहली गेंद बल्ले का अंदरूनी किनारा लिया, कट लेट स्ट्रोक खेलने की कोशिश की थी लेकिन बल्ले का अंदरूनी किनारा लिया, रन की कोई गुंजाइश नहीं। बिंडी गेंद के साथ शुरुआत यहां पर। ये यहां पर बहुत ही कड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है क्योंकि भावेश पटेल बहुत ही खूबसूरत लय में है, जबकि प्रजय की बात करें तो पिछले मैच में मैन ऑफ द मैच का खिताब पाया था। और इस बार उड़ाया, यस यहां पर गेंद जो कि पहले बाउंस के बाद गेंद सीमा रेखा पार। यस यहां पर पहला चौका जस्ट रॉक वापी इलेवन जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत एक बड़े चौके के साथ है। निर्धारित आठ ओवर का मुकाबला रहेगा, पहले दो ओवर मैंडेटरी पावर प्ले। आ, इस बार गेंद हवा में, ऊंचाई बहुत है, फील्डर जिन्होंने दस यार्ड अंदर यहां पर गेंद को गेडर किया। यस लगने वाला ये पहला झटका, एक बहुत ही खूबसूरत कैच लिया, लगने वाला ये पहला झटका, कृणाल आउट होकर पेविलियन।
वन डाउन बल्लेबाज के रूप में यहाँ पर करण पटेल का आगमन हुआ है। वैसे वन डाउन बल्लेबाज जो कि टीम के सबसे मजबूत बल्लेबाज माने जाते हैं, खुद टीम के कप्तान हैं करण पटेल की बात करें तो बहुत ही जल्द आना, आ, उनको आना पड़ा यहाँ पर विकेट के ऊपर। आते ही गेंद हवा में, पाठ जिन्होंने कोई गलती नहीं की, लगने वाला ये दूसरा बड़ा झटका, दो गेंदों के ऊपर दो सफलता। क्या शुरुआत यहाँ पर जय पा, जय पाटीदार सादकपुर इलेवन की ओर से। टॉस जीतकर पहले यस यहाँ पर भावेश के लिए दो गेंदों के ऊपर दो सफलता हासिल कर चुके हैं। गोल्डन गेंद अपने हैट्रिक की ओर। हाँ, इस बार right into the block hole. Yes, बल्ले का अंदरूनी किनारा लिया था वहां पर, एक जोरदार अपील जरूर हुई थी, लेकिन क्या गेंदबाजी की शुरुआत यहाँ पर भावेश पटेल के द्वारा। स्कोर रुका हुआ चार रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये पहला ओवर जारी है। इस बार छोटी पटकी हुई गेंद हल्के हाथों से खिला, मिड ऑफ के ऊपर खिलाड़ी तैनात, रन की कोई गुंजाइश नहीं। एक सक्सेसफुल ओवर यहां पर भावेश पटेल का खत्म हुआ। पहले ओवर की समाप्ति, स्कोर है चार रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। गेंदबाजी करने के लिए एक लंबे कट के खिलाड़ी पार्थ पटेल आए हैं गेंदबाजी करने के लिए।
पहली गेंद फुल टॉस गेंद थी, घूम कर खेल दिया है। फील्डर तैनात है वहां पर, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। इन एक रन के साथ यहाँ पर प्रजय जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की, स्कोर बढ़ता हुआ पांच रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। जस रॉक्स वापी इलेवन टॉस जीता था यहाँ पर जय पाटीदार सादकपुर इलेवन, पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया था। एक सही सही फैसला, क्योंकि पहले ओवर की समाप्ति पर स्कोर है चार रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। और इस बार क्लीन बॉल, नजर हटी दुर्घटना घटी, फर्नीचर डिस्ट्रॉय, लगने वाला ये तीसरा झटका। काफी अच्छी गेंदबाजी की शुरुआत यहाँ पर, तीसरा झटका लग चुका है, स्कोर है पांच रन। काफी नाजुक परिस्थितियों से गुजरती यहाँ पर जस रॉक्स वापी इलेवन। काफी अच्छी गेंदबाजी, काफी अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर, एक और डॉट गेंद, स्कोर रुका हुआ पांच रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है। इस बार शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक खेलने की कोशिश है, गेंद जा रही है डीप फाइन लेग की दिशा में, अंपायर का इशारा चार रन। रोहन के बल्ले से निकलने वाला ये पहला चौका। स्कोर बढ़ता हुआ नौ रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। जहां तक पार्ट का सवाल है, अभी तक चार गेंदे की है, पांच रन खर्च किए और एक सफलता, मतलब काफी अच्छी गेंदबाजी। पावर प्ले में गेंदबाजी करना इतना आसान नहीं होता है। इस बार जड़ में डालने की कोशिश हल्के हाथों से, एक गलत फैसला वहां पर, लेकिन वापस मोड़ा वहां पर प्रजय ने, एक सही सही फैसला। काफी अच्छी गेंदबाजी, पा-, पार्ट की तारीफ करनी होगी यहां पर। स्कोर रुका हुआ नौ रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर।
फुलटॉस गेंद थी, बल्ले के बीचों बीच नहीं आई, शॉर्टिश एक्स्ट्रा कवर की दिशा में खिलाड़ी तैनात थे, वहां पर रन की कोई गुंजाइश नहीं। सक्सेसफुल ओवर यहां पर। इस ओवर से 5 रन आए और एक सफलता। 2 ओवर की समाप्ति पर स्कोर है 9 रन, 3 विकेट के नुकसान के ऊपर। अब फील्डिंग रिस्ट्रिक्शन का समय समाप्त हो चुका है। गेंदबाजी में परिवर्तन, यहां पर भावेश को हटाकर रवि को इंट्रोड्यूस किया गया है। यस, हमारे बीच में जो आमंत्रित बच्चे थे अनाथ आश्रम के, वो हमसे आज छुट्टी लेकर जा रहे हैं। यस, शायद संडे के दिन उनको वापस लाया जाएगा। हाँ, संडे मतलब रजा होती है तो वापस उनको बुला लिया जाएगा। जोरदार तालियां हो जाए इन बच्चों के लिए एक बार फिर से। हाँ, इस बार हल्की सी आउट स्विंग गेंदबाजी करने की कोशिश है, काफी अच्छी गेंदबाजी रवि के द्वारा। लगातार 2 बिंदी गेंदे, स्कोर रुका हुआ 9 रन। हाँ, इस बार छोटी पटकी हुई गेंद, यस यहाँ पर चौका, यहाँ पर प्रजय के बल्ले से निकलने वाला ये पहला चौका। स्कोर डबल अंकों में पहुंचता हुआ 13 रन। एक बार फिर से इस बार पॉइंट के ऊपर से खेल दिया है। यस, यहाँ पर फ्लैट सिक्स, फ्लैट सिक्स, अंपायर का इशारा 6 रन। अंपायर जीतू पटेल जिन्होंने सिक्सर के साथ यहाँ पर सिग्नल दिया। इन 6 रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 19-19। प्रजय की बात करें तो 5 गेंदों के ऊपर 11 रन, एक छक्का और एक चौका शामिल। इस बार स्लॉग स्वीप खेलने की कोशिश, वहां पर डीप मिड विकेट की दिशा में खिलाड़ी तैनात है। सिंगल लेकर स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश, अच्छी सोच मानी जाएगी। पारी का ये तीसरा ओवर जारी है, अभी भी इस ओवर से एक गेंद आनी बाकी है। इस ओवर से 5 गेंदों के ऊपर 11 रन आए।
एक बार फिर से हल्के हाथों से हल्का सा फंबल जरूर हुआ है। डीप एक्स्ट्रा कवर की दिशा में खिलाड़ी तैनात, पहला रन काफी तेजी के साथ। रोहन को एक ही रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। ओवर की समाप्ति हुई, तीन ओवर की समाप्ति, स्कोर है इक्कीस रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। गेंदबाजी में एक और परिवर्तन, यहाँ पर उमेश पटेल अपने स्पेल का पहला अपनी टीम के लिए चौथा ओवर लेकर गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। कमेंट्री बॉक्स एंड से गेंदबाजी करेंगे। पहले गेंद डाउन द ग्राउंड हल्के हाथों से ठीक गेंदबाज के ऊपर से खेला, वहां पर राज है फील्डर, जब तक फील्ड करे तब तक एक रन चुरा लिया। स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश वहां पर, एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ बाईस रन। पारी का ये चौथा ओवर जारी है। जहां तक प्रजय की बात करें तो छह गेंदों के ऊपर बारह रन, दो सौ की स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी हो रही है। हाँ, इस बार लेट कट खेलने की कोशिश है जरूर की थी, वहां पर विकेट कीपर भावेश है जिन्होंने गेंद को गिदर किया, रन की कोई गुंजाइश नहीं। स्कोर रुका हुआ बाईस रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। हाँ, इस बार कड़क कड़क स्ट्रोक जाएगी, आधा दर्जन रन दिखा रहा है, फ्लैट सिक्स, अंपायर का इशारा छह रन। स्कोर बढ़ता हुआ अट्ठाईस, ट्वेंटी एट रन। जहां तक प्रजय की बात करें तो पिछले मैच में मैन ऑफ the match का खिताब पाया था, जहां से खत्म किया था वहीं से शुरुआत करने की कोशिश यहां पर। तीन झटके जरूर लगे हैं प्रजय जो कि आठ गेंदों के ऊपर अठारह रन, पारी को संवारने की कोशिश कर रहे हैं यहां पर। आ, इस बार बड़ा हिट जाएगी, एक और सिक्सर, एक और सिक्सर प्रजय के बल्ले से निकलने वाला, ह्यूज एंड हैंडसम। इन छह रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ थर्टी फोर रन। इस बार घूमकर खेलने की कोशिश है, बल्ले के बीचों बीच नहीं आई थी, डीप मिड विकेट की दिशा में एक प्रोटेक्शन जरूर रखा है वहां पर। इन एक रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ थर्टी फाइव, पैंतीस रन। जहां तक प्रजय की बात करें तो दस गेंदों के ऊपर पच्चीस रन, ढाई सौ की साइड, अ, स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी हो रही है।
शुरुआती तीन झटके के बाद यहाँ पर पारी को संवारने की कोशिश दोनों बल्लेबाज के द्वारा। और इस बार जड़ में डालने का प्रयास, प्रयास अच्छा किया था वहां पर, एक जोरदार अपील जरूर की थी, लेकिन आउटसाइड द लेग स्टंप करा दिया वहां पर। ओवर की समाप्ति हुई, चार ओवर की समाप्ति, स्कोर है पैंतीस रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। जय जस रॉक्स।
Thank you DJ. तो इस बीच यहाँ से चार ओवर के बाद पैंतीस रन बने तीन विकेट के नुकसान के बाद। देखा जाए तो पहला हाफ खत्म हो चुका है और जीतू पटेल सर ने बहुत ही बेहतरीन यहाँ से कमेंट्री सुनाई आपको। अब यहाँ से दूसरे हाफ की शुरुआत होने जा रही है। Bowling का छोर बदल लिया गया है। अब हमारे दूर वाले छोर से गेंदबाजी के ऊपर पात तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर, स्ट्राइक के ऊपर प्रजय पटेल। दस गेंद पच्चीस रन प्रजय पटेल। देखिए पूरी लंबाई के साथ इस बीच ऑफ स्टंप के ऊपर गेंद को रखा, जिसको ऑन साइड के ऊपर घसीटना चाहते थे, लेकिन गेंद विकेट कीपर भावेश के हाथों में चली गई। इस बीच कोई रन नहीं, कोई एक्सीडेंट नहीं, डॉट गेंद। पैंतीस के ऊपर रुका हुआ स्कोर, साढ़े आठ का करंट रन रेट चलता हुआ प्रोजेक्ट स्कोर यहां सत्तर के आसपास जा सकता है। देखिए इस बीच छोटी गेंद पटकी हुई गेंद दो खिलाड़ी के बीच में यहां से ब्लीच शॉट कहा जाता है। टप्पा खाने के बाद बाउंड्री लाइन के बाहर दो खिलाड़ी को जब विभाजन किया, क्रिकेट की भाषा में बी फॉर ब्लीच शॉट, एक अच्छे शॉट के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर उनतालीस रन तीन विकेट के नुकसान के बाद जस रॉकर वापी वर्सेस जय पाटीदार सादकपुर के बीच में खेला जाने वाला ये मुकाबला। टॉस जीता था सादकपुर ने और पहले फील्ड करने का फैसला किया था और बल्लेबाजी पर इन्वाइट किया था वापी।
देखिए इस बार अपर कट, लेकिन पीछे खिलाड़ी ड्राइव कर दिया, गेंद के ऊपर अपनी पूरी बॉडी को झोंका, लेकिन प्रेजेंस ऑफ माइंड रहना जरूरी है। या बॉडी को जब जिस प्रकार से मूव किया था तो काफी गेंद दूर थी उस समय के ऊपर और यहां से रन मिले और कैच नहीं कर पाए। स्वीपर कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर था, प्रजय के लिए स्पेशल खिलाड़ी को तैनात किया था। जब ए एंड से गेंदबाजी हो रही थी तो, तो अच्छे सिक्सर लगाए गए थे ऑफ स्टंप के ऊपर प्रजय द्वारा। देखिए इस बीच रहन ने कट कर दिया है, पॉइंट के ऊपर खिलाड़ी फील्ड ने किया, जब तक थ्रो किया जाए विकेट कीपर एंड के ऊपर एक रन। अभी के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर इकतालीस रन तीन विकेट के नुकसान के बाद एक अच्छी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। Shree Pramukh Caterers लीलापुर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट बहुत ही बेहतरीन मुकाबला चलता हुआ। अब स्क्वायर लेग के ऊपर जीतू पटेल और मेन एम्पायर की भूमिका में होमियाद कासर सर। देखिए इस बीच हल्का सा बाउंस मिला था और हुक कर दिया था डीप स्क्वायर लेग के ऊपर। जंप करने के बाद गेंद को रोका गया, थ्रो किया गया, लेकिन तब तक एक रन मुकम्मल कर चुके थे। अब सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ बयालीस रन तीन विकेट के नुकसान के बाद जस रॉकर वापी ओवर नंबर पांचवा प्रगति के ऊपर है। यहां से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करनी पड़ेगी, एक सम्मानजनक स्कोर के ऊपर लेके जाना है तो वन बाउंस से वॉर्न किया गया हमारे अंपायर सर द्वारा। अगर वापस ऐसी हार्डलाइन गेंद की जाएगी तो निश्चित नो गेंद करार दिया जाएगा। हल्के हाथों से कट करना चाहते थे ऑफ स्टंप के ऊपर, बाहरी किनारे या गली के ऊपर गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाहर चार रन के लिए। आया जहां से भी आए जैसे भी आए रन आना चाहिए। इस बार खेलना चाहते थे ऑफ स्टंप के ऊपर, लेकिन गेंद चली गई कट होने के बाद बाउंड्री लाइन के बाहर चार रन के लिए। चौके के साथ छियालीस रन तीन विकेट। अब रवि गेंदबाजी के ऊपर और स्ट्राइक के ऊपर प्रजय। ओवर नंबर छठा, दूर वाले छोर से गेंदबाज तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर। देखिए इस बीच बैकफुट पर गए और स्वीपर कवर की दिशा में गेंद को भेजा बाउंड्री लाइन के बाहर चार रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन चौका, ब्यूटीफुल स्ट्रोक बाय प्रजय पटेल। प्रजय पैंतीस के ऊपर पहुंच चुका है, पंद्रह गेंद का सामना किया, तीन चौके और तीन सिक्सर, ढाई सौ के स्ट्राइक रेट के साथ अच्छी बल्लेबाजी। यह रवि ने पहला ओवर किया था, बारह रन दिए थे।
इस बीच ऑन साइड को टारगेट किया, कॉल था वहां कैच का, लेकिन टप्पा आगे खाई, जंप करने के बाद यहां हाइट का बेनिफिट मिला और गेंद को रोका, रन के ऊपर खारिज किया गया। डॉट गेंद इस बीच शॉट सिलेक्शन बहुत ही बेहतरीन, लेकिन रन नहीं बना वहां पे। डॉट गेंद, 50 रन पूरे हुए हैं यहाँ पे 3 विकेट के नुकसान के बाद। छठा ओवर प्रगति के ऊपर। बहुत समय मिला इस बार, छोटी गेंद थी और हुक कर दिया डीप स्क्वायर लेग के ऊपर, out of park, see you later लिख के भेजा इस बार गेंद को और सिक्सर 6 के साथ 56 loss of the 3 wicket. 56 run loss of the 3 wicket, 6 over in progress. 56 run 3 wicket, छठा ओवर दूर वाले छोर से गेंदबाज। इस बीच कैच का कॉल है, लेकिन गेंद जाएगी मिड विकेट स्क्वायर लेग के बीच में 6 रन के लिए। ताबड़तोड़ बल्लेबाजी यहां से बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी करता हुआ, जो फकीरी में मिजाज रखता है, ठोकरों में ताज रखता है, जिसको कल की फिक्र नहीं वो मुट्ठी में आज रखता है, उस प्रकार से बल्लेबाजी करता हुआ प्रजय फिर से एक बार 47 के ऊपर पहुंच चुका है। 18 गेंद का सामना किया, पिछले मुकाबले में भी प्रजय ने 51 रन बनाए थे 14 गेंदों के ऊपर। देखिए इस बार गेंदबाजी स्लॉट में और गेंद को भेजा बाजू वाले प्लॉट में और अपने हाफ सेंचुरी का स्वैग से किया स्वागत। बेहतरीन सिक्सर, बल्ला खड़ा किया डगआउट में, बैक टू बैक दो मैचों में दो फिफ्टी लगाने वाला बल्लेबाज प्रजय पटेल। मानना पड़ेगा पाटीदार समाज का गर्व कहां जाएगा। बहुत ही अच्छा एक मैसेज है। एटलांटा परमवीर बोडला यूएसए द्वारा इंटर विलेज टूर्नामेंट लेवा पाटीदार समाज जो दूसरी मई से शुरू होगा और 6 मई को खत्म होगा। नाइट टूर्नामेंट है, केसी पटेल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर आयोजन किया जाएगा और सभी टीमों को कांटेक्ट करेंगे। एटलांटा परमवीर हमारे आयोजक आपका सामने से कांटेक्ट करेंगे, कौन-कौन सी टीम इसमें पार्टिसिपेट करना चाहती है, आपके ऊपर कॉल आएगा। तो फिर से एक बार एटलांटा परमवीर बोडलाई गेंदबाजी गेंद दी जाए भाई। बोडलाई यूएसए द्वारा इंटर विलेज टूर्नामेंट दूसरी मई से 6 मई तक खेला जाएगा केसी पटेल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर। Thank you.
गेंद इस बीच आउट ऑफ पार्क चली गई थी और 68 रन तीन विकेट के नुकसान के बाद छठा ओवर प्रगति के ऊपर है। यहां से रवि की बात की जाए तो एक आश्चर्य पांच गेंद और चौंतीस रन, कोई सफलता नहीं, थोड़े महंगे साबित होते हुए दूर वाले छोर से रवि तैयार स्ट्राइक के ऊपर प्रजय। इस बीच गेंद अच्छी थी, नीचे रही थोड़ी और विकेट कीपर भावेश ने गेंद को गैदर किया, कोई रन नहीं, कोई क्षति नहीं, डॉट गेंद। छह ओवर की समाप्ति हुई, अड़सठ रन बने तीन विकेट के नुकसान के बाद। 68 loss of the three wicket, six over complete. Bhavesh गेंदबाजी के ऊपर दूर वाले छोर से अपने Bowling मार्क के ऊपर और स्ट्राइक के ऊपर रोहन पटेल ग्यारह रन बनाकर बैकफुट पर गए, हल्के हाथों से कवर के ऊपर बहुत बेहतरीन फील्डिंग, लेकिन थ्रो भी किया। अगर अच्छा फील्ड करने के बाद अच्छा थ्रो करना है तो बहुत ज्यादा प्रैक्टिस चाहिए, अपनी बॉडी के ऊपर काम करना पड़ता है, तब जाके सही निशाने के ऊपर गेंद जाती है। उसके लिए योगा करना पड़ता है, हेल्थ का ख्याल रखना पड़ता है और ड्राई फ्रूट खाने पड़ते हैं। इस बीच गेंद के ऊपर जरूर आए और नो गेंद करार दिया गया। इस बीच हमारे मेन अंपायर द्वारा आउट ऑफ विकेट गेंद टप्पा खाई थी, तो आने वाली गेंद के ऊपर फ्री हिट है। मौका है बल्लेबाज के पास दे घुमा के लगाने का, पूरे ग्राउंड में जहां इच्छा चाहे वहां लगा सकता है और रन आउट काउंट किया जाएगा, गेंदबाज की विकेट काउंट की जाएगी नहीं। तो बल्लेबाज के पास मौका है, फ्री हिट है, उंगली घूमी है, लोअर फुल टॉस गेंद इस बीच फ्री हिट का फायदा नहीं उठा पाए। चेंज ऑफ पेस वाली गेंद थी इस बीच भावेश बहुत ही चौकन्ने, क्योंकि एक अच्छे बल्लेबाज बखूबी जानता है फ्री हिट के ऊपर कौन सी गेंद डाले तो रन नहीं बनते। वही काम किया भावेश ने सादकपुर इलेवन के लिए। एक और अच्छी गेंद इस बीच यहां से वापसी करवाता हुआ भावेश पटेल दूर वाले छोर से। अब तक देखा जाए तो भावेश एक असरिय तीन गेंद कर चुका है और अब तक छह रन दिए और दो सफलता उसके नाम के ऊपर। टॉप एज, टॉप एज है इस बीच खिलाड़ी भावेश खुद फॉलो थ्रू में उल्टा भागे और कैच किया। बहुत ही महत्वपूर्ण कैच कहा जाएगा, एक अच्छे बल्लेबाज को पेवेलियन का रास्ता दिखाया। इस बीच यहां मौका मिला, दस्तूर मिला, उसका फायदा उठाया और प्रजय आउट होने के बाद वापस तिरपन रन बनाकर।
अकाउंट में एक और सफलता, मतलब हिसाब किताब किया जाए तो तीन विकेट भावेश के नाम हुए इस इनिंग में, टोटल विकेट गए चार। अब वापस तैयार है दूर वाले छोर से चिराग बल्लेबाज स्ट्राइक के ऊपर। इस बीच घसीटा ऑफ स्टंप के ऊपर गेंद थी जिसको मिड विकेट के ऊपर से आउट ऑफ पार्क भेजा है, गुणवत्ता भरा सिक्सर और छह के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ छिहत्तर रन चार विकेट के नुकसान के बाद। ओवर की बात की जाए तो यहाँ पे सातवां ओवर प्रगति के ऊपर है। बोल्ड आउट, यहाँ नजर हटी दुर्घटना घटी, क्रॉस द लाइन खेलने के लिए गए, गुडलैंड स्पॉट के ऊपर टप्पा खाई और सीधा बोल्ड आउट किया। यहां से भावेश के अकाउंट में चौथी सफलता, बेहतरीन गेंदबाजी। इस प्रकार देखा जाए तो अगर पानी में जंप लगाना है तो पहले उसकी गहराई नाप लेनी चाहिए। भावेश के ऊपर अगर हिट करोगे तो ऐसा ही होगा, आपको आउट होना पड़ेगा। यहां से विकेट नंबर पांचवा का खत्म हुआ। भावेश ने दो ओवर किए, बारह रन दिए, चार सफलता, छह की इकोनॉमी के बाद अपनी Bowling खत्म की और वापस फील्डिंग मार्क के ऊपर पहुंचते हुए सात ओवर समाप्त हो चुके हैं और स्कोर कार्ड के ऊपर छिहत्तर रन पांच विकेट के नुकसान के बाद। उमेश गेंदबाजी के ऊपर देखिए हल्के हाथों से इस बार कट कर दिया है गली के ऊपर, दो खिलाड़ी लंबे कद के खिलाड़ी दोनों, लेकिन नहीं पहुंच पाई गेंद तक और गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाहर चार रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन स्ट्रोक इस बीच डीजेएस के ग्राउंड के ऊपर एक अच्छा शॉट और यहां से चौका। अब स्कोर कार्ड के ऊपर अस्सी रन पांच विकेट के नुकसान के बाद। तो इस बीच हमारे साथी और सहयोगी कमेंटर राजेश आचार्य फ्रॉम रानकुआ, जिन्होंने पाटीदार समाज के टूर्नामेंट के लिए ढेर सारी शुभकामना भेजी है और सभी खिलाड़ी को बेस्ट ऑफ लक कहा है, विश यू वेल कहा है कि आप बहुत आगे बढ़ो, बहुत प्रगति करो और ये मुकाबले जीते और चैंपियन हो, ऐसी शुभकामना कमेंटर राजेश आचार्य। फिलहाल आज की तारीख में सूरत में कमेंट्री करते हुए राजेश आचार्य।
देखिए इस बीच स्विंगिंग यॉर्कर करने का प्रयास किया और विकेट कीपर पार्थ ने गेंद को गेदर किया, कोई रन नहीं, कोई क्षति नहीं, डॉट गेंद। इस बीच आठवें ओवर की एक गेंद यहां से बिंदी आती हुई 80 रन स्कोर कार्ड के ऊपर 5 विकेट के नुकसान के बाद जस रॉकर वापी वर्सेस जय पाटीदार सादकपुर 11। इस बार संपर्क हुआ है, काउ कॉर्नर की ओर गेंद जा रही है, लेकिन पीछे खिलाड़ी पोजीशन बनाई, लेकिन उसके ऊपर से गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाहर। एक अच्छा सिक्सर और 6 के साथ 86 रन 5 विकेट के नुकसान के बाद। इस बीच फाइनल की ओर गेंद आ रही है, काफी तेज आउटफील्ड, गेंद के पीछे खिलाड़ी लेकिन नहीं रोक पाएंगे। यहां चौका मिला, चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर जरूर बढ़ोतरी होगी। अब यहां से 80 90 रन, 86 4 90। अब हल्के हाथों से कट कर दिया है, extra cover deep bound line के ऊपर जब तक फील्ड किया जाए, यहां से हल्की सी मिस फील हुई और नतीजा एक रन। जिस प्रकार से मॉल में स्कीम रहता है buy one get one free, तो यह एक के ऊपर एक फ्री आया, हल्की सी मिस फील हुई जिसका फायदा उठाया और जले के ऊपर नमक कहो तो चलेगा। 92 last ball remaining for this over, over number आठवां। बोल्ड आउट, यहां से नजर हटी दुर्घटना घटी, लगने वाला एक और झटका, विकेट नंबर छठा और उमेश के अकाउंट में यहां से देखा जाए तो पहली सफलता बोल्ड आउट के रूप में। स्कोर कार्ड के ऊपर 92 रन बने 6 विकेट के नुकसान के बाद, जीतने के लिए 93 रन का टारगेट है। एक अच्छी टूर्नामेंट यहां से प्रमुख कैटरर्स लीलापुर द्वारा आयोजित किया गया पाटीदार समाज की टूर्नामेंट है, डे नाइट टूर्नामेंट है, निविया हैवीवेट से आयोजन किया गया DZCA cricket ground के ऊपर। ये दूसरा संस्करण है। इस टूर्नामेंट का पर्पस मोटिव एक ही है कि यहाँ जो अनाथालय है उसके बच्चों के लिए अन्नदान करना महादान, उस प्रकार का ये आयोजन है। तो यहाँ 16 टीमों ने पार्टिसिपेट किया है। कमेटी मेंबर्स की बात की जाए तो पंकित भाई, विरल भाई, हर्ष भाई, जय किशन भाई, तुषित भाई, दिव्येश भाई, अमित भाई, ध्रुव भाई और किशन भाई, ये हमारे कमेटी मेंबर्स से। टूर्नामेंट के स्पॉन्सर की बात की जाए तो हमारे ट्रॉफी के स्पॉन्सर अशोक भाई पटेल, अंकित भाई पटेल सादकपुर और बॉल के sponsor Undach Dreamland group. Man of the match के स्पॉन्सर है ट्रॉफी और वाउचर 500 रुपया का Akanksha ladies and menswear Valsad. DJ sound के स्पॉन्सर है मुकेश पालन से रहने वाले यहाँ पे प्रमुख मेडिकल भी हमारे स्पॉन्सर है। समाज के कमेटी मेंबर्स की ओर से ग्यारह हजार रुपया, श्री मितेश भाई जोशी की ओर से पांच हजार एक सौ रुपया। और ये दूसरा सीजन है, इसी ग्राउंड के ऊपर लास्ट ईयर एक अच्छा टूर्नामेंट का आयोजन किया गया था, जिसमें इस बार ऑफिशियल्स की बात की जाए तो अंपायर बीडीसीए वलसाड होमियर कासत जहां बख्श और जीतू पटेल। स्कोरर की बात की जाए तो आकाश गरणिया और ग्राउंड की बात की जाए तो DZCA cricket ground. YouTube के ऊपर Smilechannel के ऊपर आप जा सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, लाइक कर सकते हो। ऑपरेटर आनंद पटेल और जिग्नेश हमारे कैमरामैन, डीजे साउंड सुरसागर ऑर्केस्ट्रा मुकेश भाई जिसके प्रोपराइटर और हिरेन है जिसके ऑपरेटर और कमेंटर की बात की जाए तो जीतू पटेल फ्रॉम वलसाड, सरफराज माकरा फ्रॉम चासा और मैं कमेंटर राज चौहान युवा एकता तेजलाव से। फिर से एक बार आप सभी जनमेदी का तहे दिल से स्वागत है। तो इस बीच आने वाली कमेंट्री के लिए कमेंट्री बॉक्स में स्वागत है सरफराज माकड़ा का। Thank you.
दोनों प्रारंभिक जोड़ी मैदान के ऊपर प्रवेश कर चुके हैं। 93 का टारगेट है, 92 बने बाईस और उसके साथ ही बल्लेबाज मैदान के ऊपर प्रस्थान कर चुके हैं। इस बीच प्रमुख कैटरर्स की बात की जाए तो आपको वड़ा पाव मिलेंगे, बॉम्बे भेल, फ्रेंच फ्राई, दिल्ली चाट, वेज बिरयानी, कटलेट, छोले पूरी, राजस्थानी कोफ्ता, दम biryani, noodles, Chinese bhel, veg Manchurian, Schezwan rice, paneer chilli, Bombay Q, barbecue, Gujarati thali, samosa, मलाई गोला, लस्सी, पॉपकॉर्न, छाछ एंड कोल्ड ड्रिंक्स। उसके लिए आपको हरी पत्ती निकालनी पड़ेगी। दोनों प्रारंभिक जोड़ी भावेश और उसके साथ रवि और गेंदबाजी के ऊपर प्रजय, पिछली मैच के मैन ऑफ द मैच और दोनों स्ट्राइक के ऊपर भी पिछली मैच के man of the match Bhavesh. पहली गेंद क्रॉस बैटर शॉट खेला है, मिड विकेट की दिशा में फील्डर तैनात है, फॉरवर्ड मिड विकेट खड़ा किया है, वहां पर फील्डर तैनात थे।
पहली गेंद जय ने फील्ड की, खजूरी से बिलोंग करते हैं जीत खजूरी, खजूरी के भाई। वाइड इस लाइन वाली गेंद को घसीट कर उसी दिशा में खेला, लंबा चेस, झुकना पड़ेगा। क्रिकेट में आप पुष्पा नहीं बन सकते क्योंकि पुष्पा झुकेगा नहीं साला, झुकेंगे तो गेंद पकड़ोगे ना। गेंद निकल गई चौके के लिए, पहला चौका बल्ले से, रन संख्या 5 रन। जड़ वाली गेंद सटीक होकर गेंद को जैसे वैसे संभाला, खूबसूरत वापसी की है प्रजय की ओर से। वाइड रेखा के ऊपर गेंदबाजी, पिछली थी दो गेंदे, उसके बाद इस मर्तबा सटीक होकर विकेटों के ऊपर निशाना साधा था। सिंगल के साथ रन संख्या 6 रन। ओवर नंबर पहला चलता हुआ भावेश पटेल, एक गेंदों में 1 रन के ऊपर, दो गेंदों में 5 के ऊपर रवि पटेल, प्रजय पटेल चले। वाइड इस लाइन वाली घसीट को गेंद को खेलने का प्रयास था, वन बाउंस गेंद को किधर किया, थ्रो करना पड़ेगा क्योंकि मैदान ऐसा है ना, वहां से रन आउट हो सकते हैं। तेजी के साथ गोले की रफ्तार से रविंद्र जडेजा वाला थ्रो होना चाहिए। विकेटों के ऊपर दबाव डाल सकते हैं भावेश पटेल के लिए। रन संख्या 7 रन। पहला ओवर सटीक टप्पे के ऊपर अभी तक हुआ है। जब बल्लेबाजी के ऊपर थी जस रॉक्स वापी, वहां पर 2 विकेटें गिरी थी पहले ओवर में। ब्लाइंड शॉट था, जगह पर खड़े खड़े खेलने का प्रयास था। क्रीज, क्रीज की गहराई का इस्तेमाल करना जरूरी है। आप खड़े खड़े खेलोगे ना, प्रजय आपको खेलने नहीं देंगे। एक अच्छे गेंदबाज के रूप में उभर कर आए हैं, ऑलराउंडर अगर कहे तो गलत बात नहीं होगी। फुलटॉस गेंद उसको उड़ाया, स्क्वायर के फील्डर के ऊपर से 6 रनों के लिए खराब गेंद की है। आखिरी गेंद के ऊपर छक्का लगा। ओवर की समाप्ति, एक ओवर की समाप्ति के बाद रन संख्या फिलहाल रुकी हुई 7 रन, सॉरी 13 रन। अगले कल के लिए जो भी टीमें खेलने वाली हैं, कल वाली जो 4 टीमें हैं उनके सभी ऑनर, अगर मेरी आवाज़ अब तक पहुंच रही है, कप्तान तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है, तो प्लीज़ कृपया करके आप क्रिक हीरोज़ के ऊपर आपके नाम अगर अंकित नहीं है, लिस्ट नहीं है, तो जल्द से जल्द वो लिस्ट पहुंचाएंगे प्लेयर के नाम और मोबाइल नंबर के साथ। प्लीज़ ये कृपया करके विनती है ताकि कल क्रिक हीरोज़ के स्कोरर को मैच के वक्त दिक्कत ना हो और आपको भी तकलीफ ना होगी। आज से अगर आप कल 1 बजे पहला मुकाबला खेला जाएगा तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है सभी कल की खेलने वाली टीमें जो कल खेलेगी 4 टीमें, सभी टीमों को प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि अपनी नामावली मोबाइल नंबर के साथ प्लेयर की कमेटी मेंबर को या फिर क्रिक हीरोज़ को पहुंचा दे।
गेंदबाजी के ऊपर करण पटेल को शामिल किया गया। पहला ओवर तेरह रन के ऊपर खत्म किया। पैड लाइन के ऊपर गेंद थी, विकेटों के ऊपर पाएंगे क्या देखना पड़ेगा, नहीं अंपायर ने मना किया, अपील जरूर हुई थी, थोड़ा सा सफल करके खेलने का प्रयास था। पैड लाइन के ऊपर गेंद थी, सटीक यॉर्कर गेंद थी। मिसिंग लेग स्टंप अंपायर ने बताया। जीतू पटेल मैन अंपायर के रूप में स्क्वेयर लेग के ऊपर है होमियर का असद। Shree Pramukh Caterers Cup. और एक मर्तबा स्लॉट वाली गेंद को पार्किंग प्लॉट में भेजा है। चरणों में गेंद तो बाउंड्री लाइन के चरणों से लानी पड़ेगी। उडवला, पाठवला, षटकार दाखवला। डीजे भावेश पटेल को इस लाइन के ऊपर गेंदबाजी नहीं कर सकते हैं, इनफॉर्म बल्लेबाज है। चार गेंदों में आठ रन, दो सौ की स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी। उड़ाया गेंद हवा में, बहुत लंबी गैप है, प्रजय बहुत दूर रह गए, मिड ऑन सर्कल के अंदर था, चौका बटोरा, बैक टू बैक बाउंड्री, पहला छक्का उसके बाद चौका। रन संख्या जा पहुंची है तेईस, तेईस रन। डीजे
लीलापोर ने बोडलाई sports.
Lilapur Lions and Bodlai sports के कप्तान को विनती है कि कमेंट्री बॉक्स में आएंगे, प्लेइंग इलेवन का स्क्वाड देंगे और टॉस करेंगे। हवा में गेंद है, कैच की मांग है, लेकिन फील्डर सर्कल के अंदर था, वन बाउंस चौका, तीर की मानी, गेंदबाज को आईना दिखाया है। ऊपर वाली गेंद थी, ललचाया जरूर था ड्राइव के लिए, लेकिन नो मैंस लैंड, निर्जन क्षेत्र जिसको कहा जाना चाहिए। आक्रामक तीखे तेवरों में बल्लेबाजी कर रहे हैं। पांच गेंदों का सामना किया, सोलह के ऊपर बल्लेबाजी, रन संख्या सत्ताईस। फील्ड में तब्दीली गई है, लॉन्ग ऑन और मिड विकेट, स्क्वायर लेग को अंदर बुलाया है। अब कौन सी गेंद करते देखना पड़ेगा। और सटीक यॉर्कर, सटीक यॉर्कर, रन की चेष्टा, रन आउट हो सकते हैं, तेजी के साथ गेंद के ऊपर आना पड़ेगा। एक के साथ रन संख्या अट्ठाईस रन, आखिरी गेंद है, पंद्रह रन दे चुके हैं, पिछले ओवर में तेरह आए थे, इस ओवर में पंद्रह।
भावेश पटेल की बात की जाए तो एक अच्छी बल्लेबाजी भावेश पटेल की ओर से सात गेंदों में सत्रह के ऊपर नॉन स्ट्राइक के ऊपर दोनों पैरों की कैची बनाकर खेल रहे हैं कि किस अंदाज में रन चेस किया जाए। और नी बीमर बॉल स्क्वेयर लेग अंपायर जापक सर का इशारा, सॉरी होमियर कासत सर का इशारा, छह रन का नोबल का, और इसके साथ छक्का भी जला है। सात रन काउंट किए जाएंगे। खराब गेंद दोबारा डालनी पड़ेगी, वेस्ट हाइट वाली बीमर गेंद। देखिए जहां पर लोअर फुल टेस्ट करने गए थे और गेंद थोड़ी सी खराब कर दी, जिसकी वजह से खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और एक सिक्सर, और एक सिक्सर बल्ले की आवाज से रबर स्टैम्प लगाकर भेजा था। ये गुणवत्ता भरा आईएसआई मार्का वाला सिक्सर है। रन संख्या इक्यालीस रन दो ओवर की समाप्ति के बाद, બે ઓવર પછી એકતાલીસ run without loss. Bodlai sports complex અને લીલાપોર લાયન્સના કેપ્ટનને વિનંતી કે પ્લીઝ કોમેન્ટ્રી બોક્સમાં આવીને પોતાનું પ્લેઇંગ ઇલેવન આપી જાય અને ટોસ કરી જાય. શુદ્ધ ગુજરાતી લેંગ્વેજમાં થોડોક સહયોગ આપવા વિનંતી. સેકન્ડ અનાઉન્સ છે. आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं हमारे साथी सहयोगी कमेंटेटर राज चौहान साहब युवा एकता तेजलाव से बिलोंग करते हैं। कि बहुत ही प्रचलित आवाज है कमेंटेटर के रूप में। वलसाड डिस्ट्रिक्ट हो, नवसारी हो, सूरत हो, डांग डिस्ट्रिक्ट हो, नवसारी डिस्ट्रिक्ट हो, जो भी डिस्ट्रिक्ट में अगर आप कहोगे ना, राज चौहान का नाम बहुत ही प्रचलित है एज अ कमेंटेटर, सुरीली आवाज है। सात गेंदों में सत्रह के ऊपर बाईस स्ट्राइक के ऊपर प्रजय, बाईस को पता है आ, ये झुकना पड़ेगा क्रिकेट में, नहीं झुकोगे तो नहीं चलेगा, पुष्पा नहीं बन सकते। मिस फील्ड का चौका है, गेंदबाज करे तो क्या करे, फील्डर सहयोग नहीं देंगे ना तो पिटाई होगी। देखिए किस अंदाज में गेंद की थी, गेंद खराब नहीं थी, भावेश रक्षात्मक अंदाज से खेले थे, लेकिन ये क्रिकेट में नहीं चलेगा, दोनों पैरों के बीच में से निकल गई। हाँ ये बहुत मुश्किल है, सरकारी गन्नारा चौका। हल्के हाथों से खेला और एक मर्तबा सिंगल की चेष्टा, run out, run out, run out, वापसी हो सकती है, वापसी हो सकती है। 45 के ऊपर रन आउट के रूप में पहला विकेट सद्भाग्यवश Bhavesh Patel back to the pavilion. आठ गेंदों का सामना किया, 21 रन, एक छक्का, तीन चौका, बड़ा विकेट मिला है। यहां से एक मौका जस रॉक्स वापी को वापस गेम में आने का। देखिए किस अंदाज में, किस अंदाज में निकले थे, हल्के हाथों से खेला था, उनको पता है प्रजय को विकेट नहीं देना। गेंद हाथ में थी, खराब कॉल जरूर था, ये रन नहीं था मेरे हिसाब से। और नाकू से रवि चाहते तो विकेट सेक्रीफाइस कर सकते थे, लेकिन रवि का भी बल्ला जोरों शोर से चल रहा है। छह गेंदों में तेईस के ऊपर वो भी खेल रहे हैं, वो भी सेट है। तो पहला विकेट पैंतालीस के ऊपर नए बल्लेबाज के रूप में प्रथम पटेल। वैसे ये तीसरे नंबर के ऊपर है, लेकिन नाम प्रथम है और बल्ले से प्रथम छक्का लगता है कि नहीं वो देखना पड़ेगा। चालीस मैचेस एक सौ तैंतीस के स्ट्राइक रेट, दस का एवरेज है, एक फिफ्टी जड़ी है अपने कैरियर में। हल्के हाथों से फ्लिक शॉट खेलकर पीछे फील्डर तैनात हैं खजूडी के, जब तक उठा करके इनको फील करते। बाईस दस का फासला तय करने के बाद सुरक्षित दोनों बल्लेबाज अपने घरों में।
हॉल है ना तो
रन संख्या छियालीस, वापसी हो सकती है यहां से। रवि का विकेट बाद में जुमखों में दौड़ गए थे, अपने आप विकेट निकलती चली जाएगी। प्रयास करना पड़ेगा, एड़ी चोटी का जोर लाजमी है। मान भी मिलेगा, सम्मान भी मिलेगा, शोहरत तो फ्री में मिलेगी। एक आध नजदीकी फील्डर होना चाहिए दबाव के लिए। और क्या शॉट खेला, पिकअप शॉट कहूं तो गलत बात नहीं होगा, नो लुक सिक्स कहूं तो गलत बात नहीं होगा। किस अंदाज में छक्का जड़ा है, वो भी किसके सामने, प्रजय के सामने। छक्का लगाना थोड़ा सा मुश्किल। देखिए किस अंदाज में छक्का जड़ा है, खूबसूरत बल्ला है, पिकअप शॉट केएल राहुल वाला, ये उड़ाया या सिटीज, बहुत ही खूबसूरत, उड़वला पाठवला षटकार दाखवला। और रन संख्या छक्की के साथ welcome fifty, cheer of the fifty, बावन रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर जय पाटीदार सादकपुर 93 का लक्ष्य का पीछा कर रही है।
એકતાલીસ એકતાલીસ બત્રીસ.
बत्तीस गेंदे इक्यालीस रन। बल्ले के निचले हिस्से में लगी स्क्वायर लेग अंपायर के और से वापस उसी दिशा में जहां से पिछली मर्तबा सिंगल निकाला था। एक सोच अच्छी है, लंबी रेस का घोड़ा होता है ना, वो हर मर्तबा लंबा जंप नहीं लगाता, कई मर्तबा आहिस्ता आहिस्ता कदमों के साथ चलता है। एक सूझबूझ वाली पारी, छक्का लगा, उसके बाद सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट की है। एक लंबी पारी खेलने का प्रयास है बल्लेबाज की ओर से। रन संख्या 53 रन, 40 रन चाहिए 31 गेंदों में। तीसरे ओवर की आखिरी गेंद है और प्रजय की ये आखिरी गेंद है। अगर यहां से प्रजय की आखिरी गेंद को बचा लेंगे, पीछे गेंदबाज होंगे जिनके ऊपर पिटाई कर सकते हैं। रवि पटेल आठ गेंदों में तीस के ऊपर नॉन स्ट्राइक के ऊपर प्रथम पटेल पहली गेंद के ऊपर अकाउंट ओपन किया था, स्ट्राइक के ऊपर है, फील्ड की जमावट देखना पड़ेगा। Shortest mid wicket catching position के ऊपर, शॉर्टिस्ट थर्ड मैन गली की पोजीशन के ऊपर, पॉइंट का फील्डर सर्कल के अंदर। अच्छी गेंद, बल्ले का निचला हिस्सा लगा, आवाज कुछ आई है, लेकिन अब कीपर ने बताया कि वन बाउंस कैरी मेरे हाथ में हुई थी।
कुछ न कुछ हिस्सा लगा था, लेकिन जमीन को छूने के बाद कीपर के दस्तानों में और स्पॉटमैन स्पिरिट है कीपर की, जैसे ही हाथ में गेंद आई पहले से अपील करना चाहा, पता लगा उनको कि गेंद जमीन को छूने के बाद मेरे हाथों में आई है, मेरे दस्तानों में आई है, तो उन्होंने मना किया कि कैच नहीं है। शुक्रिया स्पॉटमैन स्पिरिट दिखाने के लिए कीपर का बहुत बहुत शुक्रिया। तीन ओवर की समाप्ति के बाद 53, तिरपन रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर है। करंट रन रेट की बात की जाए तो साढ़े सत्रह के ऊपर चलता हुआ और रिक्वायर्ड रन रेट तो बहुत अच्छी के साथ के आसपास है, आठ रन के आसपास है, एग्जैक्ट आठ रन, सॉरी चालीस रन चाहिए तीस गेंदों में। गेंदबाजी के ऊपर जय को शामिल किया गया है, परिवर्तन के तौर के ऊपर मोर्चे के ऊपर लगाया गया है। प्रजय के दो ओवर खत्म हुए, पच्चीस रन दिए, कोई सफलता नहीं। एक ओवर में अट्ठाईस रन करण पटेल महंगे साबित हुए, जिसकी वजह से जय पटेल को शामिल किया गया गेंदबाजी के ऊपर। रवि पटेल की बात की जाए तो अट्ठाईस रन बनाकर तीस रन बनाकर आठ गेंदों में स्ट्राइक के ऊपर। और स्लॉट वाली गेंद को पार्किंग प्लॉट में भेजा है, बहुत ऊंचा, उडवला पाठवला षटकार दाखवला, कड़क सिक्सर। रन संख्या उनसठ रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। उनतीस गेंदों में चौंतीस चाहिए, रन बॉल के आसपास पहुंच चुकी है जय पाटीदार सादकपुर। अशोक भाई काफी खुश। और एक ऊपर वाली गेंद थी, कवर ड्राइव, बल्ला खोला, क्या अंदाज में बल्लेबाजी, खूबसूरत चौका, कॉपी बुक शॉट जिसको कहा जाना चाहिए। गेंदबाज की गति का इस्तेमाल कीजिए और देखिए क्या प्लेसमेंट है। शॉट देखिए, शॉट की नजाकत को देखिए। हाफ वाले outside off stump, try to push, lower full toss गेंद थी, कवर के फील्डर ने डाइव जरूर लगाई लेकिन गेंद निकल गई गोली की रफ्तार से, tracer like a bullet boundary. 63, चालीस के ऊपर दस गेंदों में देखते ही देखते पहुंच चुके हैं। शॉर्ट पुल शॉट खेला, आधा अधूरा, पीछे फील्डर तैनात है, दो टप्पा गेंद को फील किया, स्ट्राइक रोटेट की। इस बल्लेबाज की एक खूबी मुझे बहुत अच्छी लगी, एक छक्का लगा, एक चौका लगा, दस रन आ चुके हैं, सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट की, अपने आप को भी बचाया, अपने आप को सेव किया। अब जो काम करना है प्रथम को करना है। लीग मैचेस अगर आप खेलते हैं ना, नेट रन रेट बहुत मायने होती है और वही प्रयास दोनों बल्लेबाज करता हुआ। रन संख्या चौसठ रन। हल्के हाथों से पुश किया, अच्छी बल्लेबाजी, पुश करो खुश रहो, अच्छे अंदाज में पीछे फील्डर तैनात है, सिंगल के साथ संतुष्ट है। प्रथम अपना काम कर रहे हैं, कोई जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं। उनको पता है रवि का बल्ला जोरों शोर से चल रहा है। कई मर्तबा वैसा नहीं कि प्रथम के पास बल्लेबाजी में काबिलियत नहीं, कई मर्तबा तेंदुलकर को सिंगल निकालते देखा जब सहवाग का बल्ला चलता था। यकीनन तेंदुलकर दुनिया के नंबर वन बैट्समैन है।
हाँ, ये बाहर जाएगी या सीरीज आणखीन एक मोठा फटकार तेंजू ट्रॅव्हल करतो सीमारेषेती बाहर सहा धावा. षटकार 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 षटकार. इकहत्तर रन. ये नहीं, यही तो गेंदबाज की इकोनॉमी खराब करने का प्रयास है बल्लेबाज की ओर से.
पच्चीस गेंद बाईस।
25 गेंदों में 22 रन चाहिए
रन। टॉस થઈ ગયો હું છે? પછી
और 3 रन दूर है अपने अर्धशतक से, छक्के के साथ खत्म किया. What a way to finish his half century. 13 गेंदों में 53 रन. टॉस के लिए दोनों कप्तान आएंगे प्लीज. आखिरी announce Lilapur Lions and Bodlai sports complex के कप्तान आपके लिए लास्ट एंड फाइनल अनाउंस है, तीसरा अनाउंस है. प्लीज जल्द से जल्द कमेटी का संपर्क करेंगे. प्लेइंग 11 देना है, टॉस करना है.
ચોવીસમાં સોળ.
चौ-, 24 गेंदों में 16 रन चाहिए जीतने के लिए. क्या अंदाज में बल्लेबाजी.
ચાલો ઠીક આપી દઉં મને.
23 आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं. हाँ, ये चमचमाता बैनर 16 टीमों के ऑनर और टीम के लोगो. बहुत लंबी चर्चा मत आना, 1 मिनट का ड्रिंक्स ब्रेक वैसे रखा है. ये ट्रॉफी आप चमचमाती देख सकते हैं, पूरा मैदान ट्रॉफी के ऊपर से आप देख सकते हैं. खूबसूरत नज़ारा, खूबसूरत ट्रॉफी चमचमाती. और ट्रॉफी के स्पॉन्सर की बात की जाए तो हमारे सुरसागर ऑर्केस्ट्रा के ऑनर सॉरी अशोक भाई, इस ट्रॉफी के, हमारे इस टूर्नामेंट के ट्रॉफी के स्पॉन्सर अशोक भाई पटेल.
લાંબો પેલો. સુમિત.
स्मित गेंदबाजी के ऊपर दूर वाली छोर की ओर से 16 रन चाहिए जीतने के लिए. और प्रथम स्ट्राइक के ऊपर है, प्रथम अपना काम कर रहे हैं. प्रथम को पता है कि मुझे जल्दबाजी की जरूरत नहीं है. कप्तान ने जिस काम के लिए उनको भेजा है वो काम उनके ओर से हो रहा है। प्रजय फील्ड की जमावट करते हुए जस रॉक्स वापी पहला मुकाबला जीती है। यहां से नजदीक लेकर जाना पड़ेगा, हारेंगे तो भी नजदीक लेकर जाना पड़ेगा, तो आखिरी मैच आपको काम लगेगा। आखिरी मुकाबला आपको लीलापुर लायंस के साथ खेलना है। हिरेन भाई लीलापुर लायंस के कप्तान कमेटी, आ, सॉरी, आ, मैनेजर कमेटी का संपर्क करेंगे। पंकित भाई आपका इंतजार कर रहे हैं। हल्के हाथों से कट किया, कवर के क्षेत्र में फील्डर तैनात हैं। ये अच्छी बल्लेबाजी है प्रथम की ओर से और कप्तान को पता है जिस काम के लिए उन्होंने भेजा था वो काम कर दिया। हिरेन भाई थोड़ा जल्दी जल्दी आएंगे, मेहरबानी होगी, आपका इंतजार कर रहे हैं पंकित भाई और कमेटी मेंबर। पंद्रह रन चाहिए, तेईस गेंदे पंद्रह रन। आज रविवार नहीं है लेकिन आज इनका वार है, रवि का वार है और उनकी पारी है। बल्लेबाजी अच्छी चली है। वैसे एक समय ऐसा लगा कि भावेश का विकेट गिरा है तो पीछे धकेल सकते हैं, बैकफुट पे धकेल सकते हैं, लेकिन रवि ने वो बात देखने को नहीं दिया, किसी भी गेंदबाज को सेट होने नहीं दिया। आते ही बड़े शॉट खेलने शुरू कर दी। जैसे ही भावेश का विकेट गिरा, भावेश की जो शैली थी छक्का चौका लगाने की, वो शुरुआत रवि ने कर दी। ऊपर वाली गेंद थी, सीधा खेला, गेंदबाज के पीछे फील्डर था, लॉन्ग ऑन के ऊपर गेंद को आकर थ्रो करते एक रन। रन संख्या इस सिंगल के साथ अस्सी, एक विकेट के नुकसान के ऊपर तेरह रन चाहिए इक्कीस गेंदों में। आ, कंधों के आसपास से निकली है ये बाउंसर, कान के पास से सीटी बजाता जाना चाहिए। आप डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं ना, आपके पास इन स्विंगर, आउट स्विंगर, कटर गेंदे, नकल गेंदे, और अगर आपके पास गति है ना तो चमचमाता तीखा यॉर्कर नटराजन बुमराह वाला, और अगर गति है तो कान के पास से सीटी बजाती कर बाउंसर होनी चाहिए। वाइडिश रेखा के ऊपर गेंद की थी, फील्डर खड़ा किया था, कैच का प्रयास है, दोनों हाथों के बीच में से गेंद निकल गई सीमा रेखा पार छह रनों के लिए। अच्छा जीवन गुजारने के लिए सुंदर सुशील कन्या चाहिए, और अगर गेंदबाज को विकेट चाहिए ना अच्छा फील्डर, वरना मुश्किल है। हमारे हरीश पंड्या सर कहते हैं ना, कैच छोड़ोगे ना सटकार सटकेंगे, चौकार चटकेंगे। आ, बहुत बड़ा शॉट था, आखिरकार हाथ, और उन्नीस गेंदों में सात रन चाहिए। क्या छक्के के साथ खत्म करें, अ, एक स्कोर लेवल करेंगे या सिंगल के साथ स्ट्राइक अपने पास रखेंगे, देखना पड़ेगा।
नहीं, इस पीछे फील्डर तैनात किया है, सिंगल के साथ स्ट्राइक अपने पास रखेंगे। 87, पांच ओवर की समाप्ति, सतासी रन जीतने के लिए अठारह गेंदों में छह रन चाहिए। અઢાર બોલમાં જીતવા માટે છ રન જોઈએ। स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जस रॉक्स वापी वर्सेस जय पाटीदार सादकपुर इलेवन के बीच में ये मुकाबला। टॉस जीता था जस रॉक्स वापी, जय पाटीदार सादकपुर ने फील्डिंग करने का फैसला किया था। ये दोनों कप्तान को आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं और टॉस जीता था और बल्लेबाजी के ऊपर आमंत्रित किया था जस रॉक्स को। उन्होंने 92 बनाए जीतने के लिए, 93 रन का लक्ष्य का पीछा कर रही है और छह रन चाहिए अठारह गेंदों में। कमेंटेटर्स के रूप में सरफराज माकड़ा में खुद और साथी कमेंटेटर राज चौहान साहब। कुछ ही मिनटों में आप स्क्रीन के ऊपर हमारे साथी सही कमेंटेटर जीतू भाई को भी देख सकते हैं, सीख सकोगे। नए गेंदबाज के रूप में करण पटेल पहला ओवर महंगा रहा था, एक ओवर में 28 रन दिए थे। थोड़ी सी इकोनॉमी सुधारने के लिए गेंदबाजी के ऊपर आए कि आप ज्यादा खराब न कर दे, क्योंकि छह रन चाहिए। छक्के के साथ दो मरतबा खत्म हुआ है मैच। आ, खड़ी हो गई, खड़ी हो गई, कैच की मांग की है, पहला रन तेजी से लिया लेकिन कैच आउट। सफलता, आखिरकार इकोनॉमी थोड़ी सी अच्छी हुई है और अच्छा कैच लिया। जो पिछला ओवर करके गए थे उन्होंने कैच लिया और विकेट नंबर दूसरा रवि पटेल जो कि इकसठ रन सत्रह गेंदों में बना करके तीन सौ अट्ठावन की स्ट्राइक रेट, आठ छक्के जड़े उनके बल्ले से निकले हैं और खूबसूरत अंदाज में बल्लेबाजी मैच को करीबन करीबन जीता कर गए हैं। लाजवाब पारी, दो चौके, आठ छक्के और लाजवाब पारी। अभी भी सत्रह गेंदों में छह रन चाहिए। आप स्क्रीन के ऊपर देखिए किस अंदाज में कैच लिया गया, बहुत ऊंची गई थी, क्रॉस बैटेड खेलने का प्रयास था, सीधा खेलते तो निकल जाती और बहुत देर तक हवा में थी और फील्डर ने कोई गलती नहीं की। ऑस्ट्रेलियन स्टाइल में कैच लिया गया। पे हल्के हाथों से पार्थ आए हैं, मिडकच से बिलोंग करते हैं पार्थ मिडकच, लंबे कद के बल्लेबाज। पिछली मैच में पार्थ ने छक्का लगाकर मैच को खत्म किया था, अभी भी एक मौका है वापस छक्के के साथ मैच को खत्म करने का, क्योंकि कुल मिलाकर सोलह गेंदें बची है। लेग स्टंप के बाहर वाइड का इशारा और एक रन कम होगा। ये तो जले पे नमक है, हाँ रन वैसे है ही नहीं, गरीबी में आटा गीला। क्रॉस बैटे सीधा खेलने का प्रयास था, खड़े रह गए। पिछली मर्तबा ऐसा ही हुआ था, एक रन मिल सकता था वहां पर पार्थ ने नहीं लिया था, अगली ही गेंद के ऊपर छक्का लगाकर मैच को खत्म किया था। वहां पर वो वापस हो सकता है, खाता नहीं खुला है पार्थ मिलकच का, दो गेंदे खेले हैं।
पंद्रह गेंदों में पांच चाहिए। बहुत ऊंची, बहुत ऊंची गई, कैमरामैन ने कैप्चर किया और प्रजय ने कोई गलती नहीं की। गोल्डन डक तीन गेंदों में गोल्डन डक का पेविलियन वापस जाते हुए पार्थ मिणकच पिछली मर्तबा छक्के के साथ खत्म किया था, इस मर्तबा गोल्डन डक पेविलियन गए हैं। पांच रन, चौदह गेंदे पांच run. Amit new batsman comes to the middle. अंदरूनी बाग लगा, स्क्वायर लेग अंपायर की तरफ गेंद गई है। प्रिंस वहां पर गेंद को गेदर करने के लिए पहुंचे फाइनली की ओर से, लेकिन सिंगल के साथ अकाउंट ओपन किया अमित पटेल ने। चार रन चाहिए, तेरह गेंदों में चार रन। जिस काम के लिए करण पटेल आए थे वो काम वैसे हो चुका है, क्योंकि इकोनॉमी खराब हुई थी, उसको सुधारने के लिए वैसे जीत तो नहीं सकते, मुश्किल है, क्रिकेट है, आखिरी गेंद तक कुछ कहा नहीं जाता, लेकिन मुश्किल है। जाते जाते अपनी इकोनॉमी को सुधार करने का प्रयास है और वो करके गए हैं। हाँ, कुल मिलाकर इस ओवर में सिर्फ दो रन आए। जो अट्ठाईस की इकोनॉमी थी उसको पंद्रह के ऊपर लेकर आए। थोड़ी सी क्रिक हीरोज के ऊपर उनकी रेपुटेशन बनी रहेगी करण पटेल की। बारह गेंदों में चार रन जीतने के लिए चाहिए जय पाटीदार सादकपुर को। नवासी रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर छह ओवर की समाप्ति के बाद। स्मित पटेल गेंदबाजी के ऊपर पहले ओवर में दस रन दिए थे। एक रन के साथ नब्बे रन, तीन रन चाहिए जीतने के लिए। अब three run required in eleven ball, ग्यारह गेंदों में तीन रन। इस मैच मेरे हिसाब से तो छह ओवर के अंदर खत्म होना चाहिए चाहिए था। जिस अंदाज में रवि और भावेश बल्लेबाजी गए थे, ये नेट रन रेट बहुत मायने रखती है। पहले या दूसरे नंबर के लिए आपको आगे जाने के लिए बहुत मौका मिलता है, उसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। पार्थ जो गलती कर गए है ना, वो नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से।
ऑन साइड के ऊपर सीधा ये फील्डर खड़ा किया था लेकिन कैच ड्रॉप हुआ। ये एक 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 रन नजदीक लेकर जाना पड़ेगा जस रॉक्स को। ये कैचिस प्रिंस को पकड़ना चाहिए था। आप जितना नजदीक लेकर जाओगे ना, नेट रन रेट माइनस में कम होगी। आखिरी मुकाबला लीलापुर लायंस के पास है, आपको मौका मिलता है। बड़ा हिट का प्रयास और एक कैच का मांग की है प्रिंस। प्रिंस का कैच था, पहुंच जाते तो मिल जाता। मैच को खत्म किया दो रन के साथ। और well done and congratulation Jai Patidar Sadakpur, back to back दो मैचेस जीते हैं। लाजवाब बल्लेबाजी हुई रवि की ओर से। कुल मिलाकर 60 के ऊपर का टारगेट रन बनाए, 61 बनाए और मैन ऑफ द मैच इस मैच के one of the once again Bhavesh Patel man of the match है। भावेश भाई आप ट्रॉफी के मंच के पास पहुंचे, once again man of the match है। नौ गेंदों में 21 बनाए, दो ओवर में 12 रन देकर चार सफलता अर्जित की थी। ऑलराउंडर परफॉर्मेंस वंस अगेन रवि का बल्ला अच्छा चला, अर्धशतक जड़ा और मैच को जीता कर गए। Well done and congratulation, hard luck for the Jas Rocks Vapi. Viral भाई आपके हाथों मैन ऑफ द मैच दिया जाएगा भावेश पटेल को। मैन फ्रॉम मेन कच्छ, स्कीपर कप्तान है, कप्तानी पारी, चार विकेटें निकाली और बल्लेबाजी में नौ गेंदों में इक्कीस रन बनाए। भावेश भाई जल्द से जल्द ट्रॉफी के मंच के पास पहुंचेंगे, आपका इंतजार कर रहे हैं। Thank you, शुक्रिया, आपने मेरी आवाज को सुनी और तुरंत आप पहुंचे। दोनों टीम प्लेइंग इलेवन देंगे, दोनों टीम प्लेइंग। मानव आपका प्लेइंग इलेवन और लीलापुर लायंस प्लेइंग इलेवन बाकी है। पंकित भाई अगला मुकाबला एटलांटा परमवीर बोदला यूएसए द्वारा इंटर विलेज टूर्नामेंट लेवा पाटीदार समाज का तारीख 2 मई 2023 से तारीख 6 मई 2023 तक नाइट टूर्नामेंट केसिक पटेल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर आयोजन किया गया है। ऑर्गेनाइजर कमेटी हर एक विलेज की कांटेक्ट करेगी। तो आपकी जानकारी के लिए कि एटलांटा परमवीर बोदला यूएसए की ओर से इंटर विलेज टूर्नामेंट लेवा पाटीदार समाज का 2 से 6 तारीख तक नाइट में खेला जाएगा केसी पटेल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर। भाई भाई आपको आना पड़ेगा कमेंट्री बॉक्स में।
और वेल डन एंड कॉन्ग्रेचुलेसन, बहुत अच्छी पारी खेली आपने। बारह रन, बारह बारह रन देकर चार विकेटें निकाली थी और बल्लेबाजी में नौ गेंदों में इक्कीस रन। कैमरामैन आप फोकस करेंगे मैन ऑफ द मैच। भाई भाई खड़े रहेंगे वहां पर। Okay thank you, okay okay thank you. आइए कमेंट्री बॉक्स में। अगली, अगले, अगले मैच का टॉस हो चुका है। लीलापुर लायंस ने टॉस जीता है बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स के सामने और फील्डिंग करने का फैसला किया है। कुछ ही मिनटों में मुकाबला शुरू होगा और कमेंट्री बॉक्स में स्वागत है आपकी सुरीली आवाज, आपकी पसंदीदा आवाज, आपकी लोकल आवाज है जीतू भाई पटेल, स्वागत है सर आपका।
Thank you very much sir. दोनों टीम के कप्तान से गुजारिश है कि अपने ट्वेल्थ मैन को प्लीज, अ, जल्द से जल्द कमेंट्री बॉक्स में भेजे।
फील्डिंग टीम के कप्तान से गुजारिश है कि जल्द से जल्द अपने सभी खिलाड़ी को लेकर ग्राउंड के अंदर पहुंचे। फील्डिंग टीम के कप्तान
લીલાપુર જીતુ. લીલાપુર
बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान मानव से गुजारिश है कि अपने एक्स्ट्रा खिलाड़ी प्लीज जल्द से जल्द कमेंट्री बॉक्स में भेजे। हेलो, बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान से गुजारिश है कि प्लीज अपने प्रारंभिक बल्लेबाज को जल्द से जल्द भेजे।
और ट्वेल्व
बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान से गुजारिश है कि प्लीज अपने प्रारंभिक बल्लेबाज को जल्द से जल्द भेजे।
પણ એ તો બેટિંગમાં છે.
हेलो, बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान से गुजारिश है कि अपने एक्स्ट्रा खिलाड़ी।
प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में यहाँ पर विक्की और प्रिंस, ना माफ करना, मानव और विक्की की जोड़ी प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में यहाँ पर बीच मैदान में आ चुके हैं। यस, अंपायरों से गुजारिश है कि जल्द से जल्द मैच की शुरुआत की जाए, क्योंकि इसके बाद भी तीन मुकाबले और बाकी हैं। पहले गेंदबाजी का बार यहाँ पर कमेंट्री बॉक्स एंड से नीरव पटेल गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। निर्धारित आठ ओवर का मुकाबला रहेगा। पहले दो ओवर मैंडेटरी पावर प्ले। पहली गेंद हल्के हाथों से जेंटली पुश किया है वहां पर
एक रन।
डीप एक्स्ट्रा कवर की दिशा में लोकल बॉय ध्रुव जब तक फील्ड करे तब तक एक रनों के साथ यहाँ पर मानव जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की, बोडला sports कॉम्प्लेक्स है जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की। दोनों टीम के लिए ये मुकाबला बहुत ही महत्वपूर्ण मुकाबला रहेगा। दोनों टीम जो कि अपना पहला मुकाबला गंवा चुकी है, जीत बहुत जरूरी।
ચોથી.
लीलापुर लायंस के कप्तान है जिन्होंने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। और इस बार छोटी पटकी हुई गेंद डीप एक्स्ट्रा कवर की दिशा में गेंद जा रही है। पहले बाउंस के बाद सीमा रेखा पार, विकी के बल्ले से निकलने वाला है चौका। डीजे इन चार रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ पांच रन।
हाँ, इस बार उड़ाया गेंद हवा में, फील्डर ध्रुव क्या जंप किया, निश्चित रूप से अपने टीम के लिए पांच रन बचाए वहां पर। तारीफ करनी होगी यहां पर फील्डर ध्रुव की, द लोकल बॉय ध्रुव की तारीफ करनी होगी। आ, इस बार स्लॉग स्वीप किया है, यस जड़ दिया है यहाँ पर अंपायर का फैसला, एक और चौका। यस यहाँ पर इन चार रनों के साथ स्कोर डबल अंकों में पहुंचता हुआ दस रन। मानव के बल्ले से निकलने वाला पहला चौका। इस बार गेंद हवा में, गुड विकेट कीपर है जिन्होंने कोई गलती नहीं की, लगने वाला ये पहला झटका यहां पर मानव आउट होकर पेविलियन। डीजे बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स चालीस मिनट में आपको इनिंग खत्म करनी है तो प्लीज, अ, साठ और सहयोग दीजिए। वन डाउन बल्लेबाज के रूप में अंकित पटेल का आगमन हुआ है। स्कोर है दस रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये पहला ओवर जारी है। इस इनिंग, इस ओवर की ये आखिरी गेंद है। आ, इस बार काफी अच्छी गेंदबाजी, काफी अच्छी एक अच्छा ओवर गुजरा यहाँ पर। पहले ओवर की समाप्ति, स्कोर है दस रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर।
सीमा रेखा पार विकी के बल्ले से निकलने वाला ये दूसरा चौका। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है, स्कोर है चौदह रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। एक झटका जरूर लगा है, मानव जो कि आउट होकर पवेलियन लौट चुके हैं। एक बार फिर से जमीन के समान अंडर स्ट्रोक खेलने की कोशिश, शॉर्टेस्ट मिड विकेट के ऊपर जो खिलाड़ी तैनात थे, जब तक फील्डर फील्ड करे तब तक एक रन चुरा लिया। इन एक रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ पंद्रह रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है। आ, इस बार जो कि दिशा से भटके वाइड करार, वाइड करार, अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ सोलह रन। अंपायर जीतू पटेल जिन्होंने वाइड गेंद करार कर दी। इस बार जड़ में डालने की कोशिश, वहां पर खुद विकेट कीपर गेंद के पीछे, जब तक फील्डर फील्ड करे तब तक एक रन चुरा लिया। एक नियंत्रित गेंदबाजी यहां पर प्रिंस के द्वारा तारीफ करनी होगी। पारी का दूसरा ओवर जारी है, स्कोर है सत्रह रन। अभी तक तीन गेंदे की है, सात रन खर्च किए हैं। पावर प्ले में गेंदबाजी करनी इतने आसान नहीं होता है। और इस बार सफल होकर खेलने की कोशिश, देखना वहां पर मिड ऑफ के ऊपर खिलाड़ी तैनात थे, जब तक फील्डर फील्ड करे तब तक एक रन। स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश यहाँ पर, स्कोर बढ़ता हुआ अठारह एटीन। अभी भी दो गेंद आनी बाकी है इस ओवर से। आ, इस बार बड़ा हिट, बड़ा हिट जाएगी आधा दर्जन रन लेकर। यस, यहां पर अंकित के बल्ले से निकलने वाला पहला सिक्सर। डीजे।
हाँ, इस बार बल्ला जरूर चलाया था लेकिन गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ। ओवर की समाप्ति हुई, दो ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्कोर है चौबीस, ट्वेंटी फोर रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर बोडलाई कॉम्प्लेक्स इलेवन। जहां तक इस टूर्नामेंट की बात करें तो Shree Pramukh Caterers लीलापुर आयोजित पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 सीजन दूसरा डे नाइट टूर्नामेंट का आयोजन Shree Pramukh Caterers Cup के रूप में। पहला साल काफी अच्छा गुजरा था, इस बार जो कि दूसरा सीजन जारी है। गेंदबाजी में एक बार फिर से नीरव अपने स्पेल का दूसरा अपनी टीम के लिए तीसरा ओवर लेकर गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। कमेंट्री बॉक्स एंड से गेंदबाजी करेंगे। पहली गेंद स्वागत किया, यस यहां पर short arm pull stroke, umpire का इशारा छह रन। इन छह रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ थ्री जीरो थर्टी। एक बार फिर से हल्के हाथों से खेला, डाउन द ग्राउंड देखना वहां पर लॉन्ग ऑफ के ऊपर खिलाड़ी तैनात थे। जब तक फील्डर फील्ड करे तब तक इन एक रन के साथ थर्टी फाइव पॉइंट। हाँ, इस बार बड़े हिट की कोशिश है लेकिन गेंद जो कि यहाँ पर हल्की सी आउटस्विंग गेंदबाजी करने की कोशिश वहां पर नीरव के द्वारा। स्कोर है पैंतीस रन। इस टूर्नामेंट को आप घर बैठे लाइव भी देख सकते हैं Smile4U चैनल के ऊपर। अब तक जो कि व्यूअर्स है दो हज़ार तीन सौ नब्बे और इसी बीच यहां पर एक बड़ा सिक्सर, बड़ा सिक्सर, स्कोर बढ़ता हुआ इकतालीस रन। क्या बल्लेबाजी यहां पर अंकित के द्वारा, गेंद जो कि आउट ऑफ द पार्क, नई गेंद मंगवानी पड़ेगी।
पूरे दिन का जो कि आज का जो व्यूवर्स है यूट्यूब के ऊपर 2390 लोगों ने यहाँ पर इस टूर्नामेंट को लाइव देखा यूट्यूब के ऊपर। पारी का तीसरा ओवर जारी है, स्कोर है 41 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। थैंक यू वेरी मच बाबा, जिन्होंने आज गेंद जो ढूंढ के लाने में सहयोग दिया हमारा। थैंक यू वेरी मच बाबा, हम आपसे यहाँ पर काफी सारी उम्मीदें करेंगे। एक बार फिर से जड़ दिया छक्का, लगातार दो गेंदों के ऊपर दो सिक्सर, अगर सिक्सर के साथ और जो कि ओवर खत्म हुआ वो भी सिक्सर के साथ। ओवर की समाप्ति पर स्कोर है 47 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। काफी अच्छी शुरुआत मानी जाएगी यहाँ पर बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के द्वारा। गेंदबाजी में अब पहला परिवर्तन यहाँ पर मनन पटेल गेंदबाजी करने के लिए आए हैं, अपने स्पेल का पहला अपनी टीम के लिए चौथा ओवर लेकर। पहली गेंद हल्के हाथों से खिलाया यहाँ पर खुद गेंदबाज है जिन्होंने अपने फॉलो थ्रू में फील्ड करने की कोशिश जरूर की थी, लेकिन एक रन के साथ संतुष्ट करना पड़ेगा। इन एक रन के साथ विकी पहुंचे अपने निजी 23 के ऊपर, टीम को पहुंचाया 48 रन। आ, एक बार फिर से घूम कर खेल लिया है, बड़ा शॉट, छह रन, एक और छक्का अंकित के बल्ले से निकलने वाला ये बड़ा सिक्सर। स्कोर बढ़ता हुआ चार अपने फिफ्टी, फिफ्टी फोर रन। यहाँ पर गेंद को ढूंढने में मदद की, तो थैंक यू वेरी मच बाबा, हम बहुत ही आभारी हैं आपके। और छोटी पटकी हुई गेंद, पटकोगे तो फटका जरूर खाओगे। यस, एक और सिक्सर अंकित के बल्ले से निकलने वाला एक और मैक्सिमम।
इस बार बड़े हिट की कोशिश, बल्ले का अंदरूनी किनारा, गेंद लुढ़कती हुई विकेट कीपर के पास पहुंची, रन की कोई गुंजाइश नहीं। स्कोर है साठ, सिक्सटी। पारी का ये चौथा ओवर और इस बार स्लॉग स्वीप खेलने की कोशिश है, जमीन के समान अंडर स्ट्रोक खेला है वहां पर। पहला रन काफी तेजी के साथ, एक रन लेकर स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश, क्योंकि दूसरी और तीसरी गेंद के ऊपर दो छक्के आ चुके हैं, तो स्ट्राइक रोटेट किया वहां पर, एक अच्छी सोच मानी जाएगी। कल जो कि यहां पर पहला मुकाबला स्टार्ट, अ, स्टार्ट होगा एक बजे, तो साढ़े बारह बजे आपको रिपोर्टिंग टाइम है। हाँ, इस बार गेंद हवा में, आ, यस, यहाँ पर ध्रुव द लोकल बॉय, जिन्होंने कोई गलती नहीं की, लगने वाला ये दूसरा झटका यहाँ पर विकी पटेल आउट, इकसठ के ऊपर लगने वाला है दूसरा झटका। डीजे।
तो इस बीच यहां से आज के दिन का ये तीसरा मुकाबला, चौथा मुकाबला यहां से Lilapur Lions versus Bodlai sports complex के बीच में चल रहा है। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स ने इकसठ रन बना लिए पहले हाफ के बाद, चार ओवर समाप्त हो चुके, इकसठ रन दो विकेट के नुकसान के बाद। यहाँ करंट रन रेट की बात की जाए तो पंद्रह के आसपास चलता हुआ प्रोजेक्ट स्कोर एक सौ बीस के आसपास जा सकता है। राज पटेल जीरो के ऊपर अभी अभी विकेट के ऊपर उपस्थित हुए हैं। अंकित पटेल की बात की जाए तो ग्यारह गेंद बत्तीस रन पांच सिक्सर और मनन ने एक ओवर किया चौदह रन दिए एक सफलता। और नीरव पटेल की बात की जाए तो दो ओवर तैंतीस रन एक सफलता, साढ़े छह की इकोनॉमी। तो इस बीच जीतू पटेल का फिर से एक बार आभार, हमारे साथी कमेंटर सरफराज मकड़ा का भी आभार, आकाश यहाँ क्रिक हीरोज के स्कोरर यूट्यूब के ऑपरेटर आनंद पटेल। गेंद अगली, देखिए इस बीच बॉडी के साथ गेंद टकराई, ऑन साइड के ऊपर खेलने का प्रयास किया था लेकिन गेंद सीधी विकेट कीपर पिंटू पटेल के हाथ में चली गई। पिंटू पटेल की बात की जाए तो बहुत ही लीजेंडरी Cricketer है, लंबे अरसे से यहाँ पाटीदार समाज के लिए क्रिकेट खेलते आ रहे हैं। एक अच्छी फिटनेस और एक अच्छे आईसेट के साथ विकेट कीपर के ऊपर खड़े हैं। देखिए इस बीच तीर से बल्ले सीधा शॉट, गेंदबाज के सर के ऊपर दस्तक दिया था। इस बीच ध्रुव थे वहां गेंदबाजी के ऊपर बहुत तेजी के साथ यहाँ क्वालिटी रनिंग बिटवीन के साथ रन पूरे किए, बहुत अच्छा। इस बीच ध्रुव की बात की जाए तो ये जो विकेट आप देख रहे हो यहाँ पे DZCA, उसके ऊपर बहुत ज्यादा मेहनत की बात की जाए तो ध्रुव और दिव्येश पटेल की है, तो दोनों का हम आभार व्यक्त करेंगे। ध्रुव और दिव्येश पटेल हमारे पिच क्यूरेटर है। व्हाइट बॉल दिया जाएगा तो एक अतिरिक्त रन इस बार ऑफ स्टंप के थोड़ी बाहर गेंद थी, एक अतिरिक्त के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर चौसठ रन दो विकेट के नुकसान के बाद बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स। देखिए इस बीच ऑफ स्टंप के ऊपर गेंद थी जिसको पूरी लंबाई के साथ वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर छह रन के लिए बहुत ही बेहतरीन हमारे जहां बख्श सकरो ने किए। इस बीच दोनों हाथ खड़े किए और छह रन का इशारा और छह के साथ सत्तर रन, विकेट नंबर दो खत्म हुआ यहाँ पे पांचवा ओवर प्रगति के ऊपर। एक और इस बीच back to back off stump के ऊपर वाइड यॉर्कर को इस बार घसीटा और मिड विकेट के ऊपर मैक्सिमम के लिए गेंद को भेजा। अब छह के साथ देखिए इस बीच ऑन साइड के ऊपर खेलने का प्रयास किया, टॉप एज लिया, स्क्वायर लेग की दिशा में गेंद जारी है, एक रन पूरा किया, दूसरे के लिए पलटवार किया है और दूसरा भी यहां मुकम्मल करेंगे। क्वालिटी रनिंग बिटवीन चार असर या पांच गेंद। इस बीच यहां से बहुत ही बेहतरीन अठहत्तर रन बने दो विकेट के नुकसान के बाद बोडलाई स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स साढ़े सोलह का करंट रन रेट और प्रोजेक्टेड स्कोर 130 के आसपास जा सकता है। दोनों के बीच में 70 रन की पार्टनरशिप, अंकित अड़तालीस, सोलह गेंद सात सिक्सर।
और इस बीच डीप स्क्वायर लेग के ऊपर गेंद को मोड़ दिया है और अपने हाफ सेंचुरी क्या किया सिक्सर के साथ स्वागत। बेहतरीन बल्लेबाजी अंकित पटेल, मानना पड़ेगा कोयल कू से पेड़ अपने फल से, इंसान अपने कर्म से पहचाना जाता है और यहां से अंकित पटेल पहचाना जाता है अपनी बल्लेबाजी से। एक बेहतरीन, यहां मैंने कहा इंसान अपने कर्म से पहचाना जाता है, तो एक अन्नदान महादान का कर्म करने का एक कुंभ है, एक कुंभ मेला है, एक यज्ञ है, यहां आप सपोर्ट कर सकते हो। फूल नहीं तो फूल की पंखुड़ी यहां स्वीकार्य है। Thank you. छोटी गेंद थी इस बार जमीन के सहारे डीप स्क्वायर लेग के ऊपर पीछे खिलाड़ी लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर फील्ड किया, थ्रो किया जब विकेट कीपर एंड के ऊपर बहुत ही बेहतरीन थ्रो इस बीच यहां से और स्कोर कार्ड के ऊपर पचासी के ऊपर रुका हुआ स्कोर। छठे ओवर की शुरुआत हो चुकी है और गेंदबाजी के ऊपर मनन अपने कोटे का दूसरा। इस बीच यहां से सिंगल रन पूरा किया। इस बीच सामने खेला, पीछे खिलाड़ी, लेकिन ऊपर से जाएगी गेंद छह रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन सिक्सर। अब छह के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 93 और ओवर की बात की जाए तो पांच आशरिया चार गेंद। खिलाड़ी और बहुत आसानी से कैच करने के लिए गए और कैच ड्रॉप हुआ। अब देखा जाए तो यहां मनन का किस्मत उसके साथ नहीं है, क्योंकि पीछे खिलाड़ी सीधी हाथ में डॉली कैच थी। अगर किस्मत खराब है, ऊंट के ऊपर बैठोगे फिर भी चींटी काट लेगी, वैसा माहौल है यहाँ पे। कैच ड्रॉप हुआ और कैच ड्रॉप उसका यह नतीजा देखिए, उसका रिजल्ट देखिए, सिक्सर और यहाँ पे हंड्रेड रन, सैकड़ा जड़ दिया, सौ रन पूरे हुए बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स।
की समाप्ति हुई स्कोर कार्ड के ऊपर 100 रन पूरे हुए। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स यहाँ पे साढ़े सोलह का करंट रन रेट चलता हुआ और प्रोजेक्टेड स्कोर 130 के आसपास जा सकता है। बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी करती हुई यहाँ से बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स मानना पड़ेगा, जिसमें खास करके अंकित 20 गेंदों के ऊपर बासठ रन के ऊपर और राज तीन गेंदों के ऊपर आठ रन, 12 गेंदों के ऊपर उनतालीस रन की पार्टनरशिप मनन पटेल ने दो ओवर किए, तीस रन दिए, एक सफलता पंद्रह की इकोनॉमी के बाद। यहाँ से अभी भी बारह गेंद का खेल बाकी है। बारह गेंदों के ऊपर कितने रन बढ़ पाएंगे आने वाला समय बताएगा। फिलहाल गेंदबाज तैयार हमारे दूर वाले छोर से अपने Bowling मार्क के ऊपर। देखिए इस बार एक और मिड विकेट के ऊपर से ऊपर भी गई है और दूर भी गई है और दे के जाएगी आधा दर्जन रन। बेहतरीन सिक्सर के साथ 106 रन दो विकेट के नुकसान के बाद सातवें ओवर में मितेश का स्वागत सिक्सर के अंकित पटेल। देखिए, देखिए इस बार अनाचकत देखिए, इसीलिए हमारे क्रिकेट समीक्षक बताते हैं किसी के अंदर ज्यादा डूबोगे तो टूटने का वक्त आएगा। अगर यकीन नहीं आता तो चाय में डूबे बिस्कुट से पूछिए। अंकित के अंदर ज्यादा डूबोगे तो अंकित सिक्सर लगाएगा। बाईस गेंद चौहत्तर रन, ग्यारह सिक्सर, साढ़े तीन सौ का स्ट्राइक रेट और स्कोर कार्ड के ऊपर एक सौ बारह, दो विकेट के नुकसान के बाद बोडलाई स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स साढ़े सत्रह का करंट रन रेट और प्रोजेक्टेड स्कोर एक सौ पैंतालीस के आसपास जा सकता है। ये था लेखा जोखा, ये था क्रिक हीरोज का मैप। अब बल्लेबाज कहां तक लेके जाएंगे वो आने वाला समय बताएगा।
देखिए, देखिए।
ताबड़तोड़ बल्लेबाजी मानना पड़ेगा अंकित पटेल। अब इस बार बल्ले के ऊपर सजा नहीं पाए, स्क्वायर लेग के ऊपर हल्की सी मिस फील हुई, एक रन पूरा किया, दूसरे की कोई गुंजाइश नहीं। यहाँ अंकित ने पहला रन बहुत आसानी से पूरा किया था। अब इस बीच सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट किया और एक शुभ अंकों के ऊपर स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ तेरह रन दो विकेट के नुकसान के बाद। स्क्वायर लेग के ऊपर जीतू पटेल सर और मेन एम्पायर में और गेंद को हवाई यात्रा करवाई। मिड विकेट के ऊपर छह रन। लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर फील्ड किया, जब तक थ्रो किया जाए यहाँ नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर तब तक सिंगल रन, सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर एक सौ बीस रन। ओवर की बात की जाए तो छह आशरिया पांच गेंद, एक सौ बीस रन, दो विकेट। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स।
व्हाइट बॉल। अब यहां से देखा जाए तो किस्मत आज बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के साथ है। बल्ले से रन नहीं आते तो वाइड के आते हैं। उस प्रकार से काफी सारे रन जुड़े स्कोर कार्ड के ऊपर। 121 रन बन चुका है आज के दिन का हाईएस्ट स्कोर लगाने वाली टीम बन चुकी है। इस बार हुक कर दिया, deep square leg, long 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 और सिक्सर, बहुत ही बेहतरीन सिक्सर। अब छह के साथ 127 रन दो विकेट के नुकसान के बाद सातवें ओवर की समाप्ति हुई। इस ओवर में 27 रन आए, 27। अब गेंदबाजी के ऊपर ध्रुव अपने कोटे का दूसरा पारी की ओर से आठवां ओवर, सात ओवर 127 रन दो विकेट। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स सवा अठारह का करंट रन रेट चलता हुआ डेढ़ सौ के आसपास स्कोर जा सकता है। अब इस ओवर में ध्रुव कितने रन देंगे उसके ऊपर मुकाबला चलेगा। ध्रुव ने पहला ओवर किया था, 23 रन दिए थे, विकेट नहीं मिला था। अब राज स्ट्राइक के ऊपर टॉप एज और यहाँ पे विकेट कीपर इंटरेस्टेड पिंटू और अपर हैंड कैच करने के लिए गए, बॉडी से दूर रखा था कैच को तो कैच ड्रॉप हुआ। एक और यहाँ पे कैच ड्रॉप होता हुआ। इसीलिए कहा जाता है कभी-कभी मेहनत रंग लाती है लेकिन किस्मत चौंका देती है। कभी-कभी अपने आप पर ऊपर शक होने लगता है, डाउट होने लगता है कि मैंने कैच छोड़ा। वैसा हुआ इस बार, ऐसा लगा। ध्रुव गेंदबाजी के ऊपर वापस फुल टॉस गेंद इस बीच स्क्वायर लेग की दिशा में जमीन के सहारे इस बीच सिंगल रन सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 129 दो विकेट के नुकसान के बाद बहुत ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी अंकित बयासी के ऊपर पहुंच चुका है 25 गेंदों के बाद, जिसमें 12 सिक्सर शामिल है और राज 16 के ऊपर दो सिक्सर के साथ। लॉफ्ट करने का प्रयास किया था लेकिन गेंद विकेट कीपर के हाथों में वाया कवर गेंदबाज की ओर लौटाई जाए। 129 दो विकेट। इस बीच लॉन्ग ऑफ के ऊपर पीछे खिलाड़ी, लेकिन शॉट ऐसा था ना आगे जाऊं ना पीछे जाऊं खिलाड़ी के लिए, लेकिन यहां से दो रन मुकम्मल किए। एक अच्छे रनिंग बीट, तीसरे के लिए भी पलटवार किया है। देखिए आज यहां से देखा जाए तो दुनिया खींची हुई लकीर के ऊपर चलती है और राज और अंकित की बात की जाए तो वो खुद लकीर खींचते हैं और अपना फ्यूचर लिखते हैं। उस प्रकार से किस्मत उन लोगों के साथ है। 132 जहां एक था वहां से तीन रन आए, मतलब buy one get one two free.
इस बीच टॉप एज खिलाड़ी गेंद के नीचे इस बार कैच किया, बहुत देरी कर दी यहां तक पहुंचते पहुंचते और अंकित आउट हुए। 26 गेंद, बयासी रन, 12 सिक्सर, एक भी चौका नहीं। देखो 12 सिक्सर और सवा तीन सौ का स्ट्राइक रेट के साथ वापस पेविलियन की ओर रुख करता हुआ एक बेहतरीन बल्लेबाजी अंकित द्वारा हमें देखने को मिली। अब आठवें ओवर की आखिरी गेंद, 132 रन स्कोर कार्ड के ऊपर। अब ध्रुव ने इस ओवर में काफी हद तक वापसी करवाई है, काफी बिंदी गेंद की है। एक और कैच हो सकता है, खुद फॉलो थ्रू में ध्रुव गेंद के नीचे आए और एक आत्मनिर्भर कैच यहाँ पे कॉट एंड बोल्ड। इस ओवर बहुत ही बेहतरीन रहा। जिस प्रकार से देखा जाए तो लीलापोर लायंस के लिए एक अच्छी गेंदबाजी हमें देखने को मिली। यहाँ पिछले ओवर में ध्रुव ने खुद फॉलो थ्रू में कैच किया और ध्रुव के अकाउंट में दो सफलता इस बीच आई। और यहाँ से ध्रुव ने इस ओवर में हिसाब किताब किया जाए तो टोटल छह रन खर्च किए और दो सफलता हासिल की। पहले ओवर में तेईस दिए थे, इसके बाद इस ओवर में छह रन देने के बाद कुछ हद तक वापसी करवाई अपनी टीम को। 132 रन, 133 रन का टारगेट है। अगर देखा जाए तो करंट रन रेट की बात करेंगे तो साढ़े सोलह का और रिक्वायर रन रेट की बात की जाए तो साढ़े सोलह के हिसाब से रन बनाने पड़ेंगे। और मतलब हर ओवर में दो बड़ी हिट चाहिए, एक चौका और सिक्सर। लीलापोर लायंस को ये मैच जीतना है तो एक बहुत ही बेहतरीन टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। Shree Pramukh Caterers लीलापोर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 डे नाइट टूर्नामेंट है। DZCA क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर इस संस्करण दूसरा है। इस टूर्नामेंट का जो पर्पस है, मोटिव है, एक बहुत ही बेहतरीन मोटिव यहाँ किया गया है हमारे पंकित पटेल के द्वारा। इसमें जो भी राशि बचेगी उसको एक अन्नदान महादान के लिए यूज किया जाएगा। अनाथालय के लिए, बच्चों के लिए अनाज दिया जाएगा। जितना भी पैसा बचता है उसमें से दो महीना, चार महीना, छह महीना, एक साल जितना भी अनाज आएगा तो आज यहाँ पे अनाथालय के बच्चे भी उपस्थित हुए थे तो उसको दिया जाएगा। तो जो कोई यहाँ पे सहकार दे रहा है और सहकार देना चाहता है तो कांटेक्ट कर सकता है हमारे आयोजन कमेटी का। हमारे ट्रॉफी के स्पॉन्सर है अशोक भाई पटेल, अंकित पटेल फ्रॉम सादकपुर। बॉल के स्पॉन्सर है उडाज ड्रीमलैंड। मैन ऑफ द मैच के स्पॉन्सर है ट्रॉफी और वाउचर पांच सौ रुपया पा Akanksha ladies and menswear Balsar. DJ sound के स्पॉन्सर है मुकेश पालन। प्रमुख मेडिकल भी स्पॉन्सर है। समाज के कमेटी मेंबर्स द्वारा ग्यारह हजार रुपया हमें मिले और मितेश भाई जोशी की ओर से इक्यावन सौ रुपया। कमेटी मेंबर से पंकित भाई, विरल भाई, हर्ष भाई, जय किशन भाई, त्रुषित भाई, दिव्येश भाई, अमित भाई, ध्रुव भाई और किशन भाई। तो उस प्रकार से एक बहुत ही बेहतरीन टूर्नामेंट एक अच्छे पर्पस के साथ आयोजन किया गया है। तो आप सबका साथ मिलेगा तो एक अच्छा विकास होगा। आप बच्चे को देख सकते हो, हमारे अनाथालय के बच्चे डिस्प्ले के ऊपर है यहाँ पे एक अच्छा, यहाँ 91 बच्चे पढ़ रहे हैं जिसका कोई नहीं आगे पीछे, उसको सपोर्ट करने के लिए ये प्रमुख कैटरर्स कप का आयोजन किया गया है। तो हमारे आयोजक का हम बार-बार आभार व्यक्त करेंगे। तो आपका सहकार सबका विकास, ऐसी आशा और उम्मीद यहाँ से व्यक्त कर रहे हैं हमारे आयोजक। तो आने वाली कमेंट्री के लिए कमेंट्री बॉक्स में स्वागत है सरफराज माकड़ा का। फील्डिंग टीम जल्दी से पहुंचे और दोनों बल्लेबाज भी जल्दी से आएंगे। Thank you.
जय किशन भाई के पास से वो अपनी टी शर्ट कलेक्ट कर ले। दोनों प्रारंभिक जोड़ी मैदान के ऊपर प्रस्थान कर चुकी है। बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स के कप्तान को विनती करूंगा कि प्लीज जल्द से जल्द फील्डिंग की जमावट कर ले। मानव भाई अपने कप्तान को कहिए कि जल्द से जल्द फील्डिंग की जमावट कर ले। दोनों बल्लेबाज मैदान के ऊपर पहुंच चुकी है। पिंटू 132 बने, 133 का लक्ष्य दिया है। 4 विकेट खोकर बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स। बोदलाई यूएसए की ओर से इंटर विलेज टूर्नामेंट है लेवा पाटीदार समाज का 2 मई 2023 से लेकर 6 मई 2023 तक केसी पटेल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर उसका आयोजन किया गया है। तो ऑर्गेनाइजर कमेटी आपको संपर्क करेंगी। आपकी जानकारी के लिए अनाउंस कर रहे हैं कि एटलांटा परमवीर बोदलाई यूएसए की ओर से इंटर विलेज टूर्नामेंट लेवा पाटीदार समाज का नाइट में इस टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज किया गया और गर्मी की माहौल को देखते हुए केसी पटेल क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर 2 मई से लेकर 6 मई 2023 तक इस टूर्नामेंट का ऑर्गेनाइज किया गया है। तो सभी जो भी विलेज की टीम है, इंटर विलेज की टीम है, पार्टिसिपेट करना चाहती है तो उनके जो कमेटी मेंबर हैं वो भी आपको कांटेक्ट करेंगे और आपको अगर उनका कांटेक्ट नंबर चाहिए तो उनके पास से ले सकते हैं। हर साल वो ऑर्गेनाइजर करते हैं। पिंटू भाई स्ट्राइक के ऊपर, नॉन स्ट्राइक के ऊपर दर्शिल पटेल। पिछली मैच में दर्शिल ने अर्धशतक जड़ा था और गेंदबाजी के ऊपर सूरज, शाम वाला जो धूप वाला सूरज अब ठंडक देने के लिए नीचे उतर रहा है, लेकिन ये मैदान के ऊपर ये गर्मी देने वाला सूरज गेंदबाजी के ऊपर है और उतनी उसकी गर्मी कितनी रहती है देखना पड़ेगा। 147 के स्ट्राइक रेट दर्शिल के नॉन स्ट्राइक के ऊपर खड़े हैं और क्रॉस पेटेड सीधी दस्तानों में, इतना इधर ना उधर, मैंने पहले ही कहा था ये गर्मी देने वाला सूरज अब ठंडक देने के कगार के ऊपर है, लेकिन ये सूरज मैदान के ऊपर बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स का है और वो गर्मी उन्होंने दिखाई है। पिंटू भाई को गोल्डन डक पेविलियन भेजा। लीजिए, early breakthrough given by the Suraj Patel. First wicket fall down without any run on a scoreboard. New batsman Nirav Patel comes to the middle. नए बल्लेबाज के रूप में नीरव पटेल का आगमन है। 125 का स्ट्राइक रेट है, कोई 50 नहीं है। 38 मैचेस, एक तीन सौ इक्यानवे रन उनके खाते में कुल मिलाकर। अब बाहरी किनारा, विकेट कीपर का सहारा मिलता तो चौ-, विकेट मिल सकता था, लेकिन गेंद चली गई बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए।
दो गेंदों में चार रन, एक विकेट निकाल कर दिया है टीम को सूरज ने। डीप स्क्वायर लेकर लॉन्ग ऑन के साथ गेंदबाजी। वाइड इस रेखा पटकी हुई गेंद थी, वे आउटसाइड the off stump. Japak sir की ओर से वाइड का इशारा। दोनों ऑन फील्ड अंपायर है जीतू पटेल है ना जापक सर, बीसीए के क्वालिफाइड अंपायर को शामिल किया गया है। और एक मरतबा मानव कप्तान के रूप में बाउंड लाइन के ऊपर। वाइड इस लाइन इनसाइड आउट शॉट खेलने का प्रयास है, प्रयास अच्छा किया लेकिन दो रन की चेष्टा और स्टंप के ऊपर लगता तो करीबी मामला हो सकता था। दो रन तेजी के साथ पूरे कर लिए, दो के साथ रन संख्या जा पहुंची है सात रन। अभी तक अच्छी गेंदबाजी रिक्वायर, रन संख्या डबल डिजिट ग्यारह रन। पिछली मर्तबा दर्शल का बल्ला चला था, इस मर्तबा नीरव अपना हाथ खोलते हुए सटीक यॉर्कर जड़ वाली गेंदे जैसे वैसे खोद के निकाला। मराठी में कहा जाता खोदून काढ़ा। ओवर की समाप्ति, एक ओवर की समाप्ति स्कोरबोर्ड के ऊपर ग्यारह रन एक विकेट का नुकसान के ऊपर। नेल्सन स्कोर स्कोरबोर्ड के ऊपर। अगर अंपायर डेविड सेपट होते ना ऑन फील्ड अंपायर के रूप में तो अपने एक पैर को हवा में खड़ा करते, ये नेल्सन स्कोर के ऊपर खड़ा करते हैं। नीचे गेंदबाजी के ऊपर परिवर्तन है, दुर्वली छोड़ की ओर से राज गेंदबाजी के ऊपर शामिल किया गया। One of the best allrounder from Bodlai sports complex की ओर से। वही फील्ड पोजीशन, वही तो फील्डर बाउंड लाइन के ऊपर। अच्छी गेंद थी, स्लॉट वाली गेंद थी, down the ground shortest mid wicket के ऊपर लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर गेंद को फील करने का प्रयास। थोड़ी सी फंबल जरूर है लेकिन सिंगल से संतुष्ट है दोनों बल्लेबाज। इस ओवर की शुरुआत सिंगल के साथ हुई थी, हुई है। रन संख्या बारह। ऊपर वाली गेंद थी, स्लॉट वाली गेंद थी, पार्किंग प्लॉट में भेजा है छह रन के लिए। हाँ, चरणों में गेंद तो बाउंड लाइन के चरणों में छह रन के लिए। उड़न खटोला आकाशी टोला कड़क बेधड़क सिक्सर।
अगर कोई अंदर है तो प्लीज कृपया करके गेंद को वापस भेजेंगे। अठारह रन, नीरव का बल्ला चल रहा है। दर्शिल पटेल एक गेंदे खेले, स्ट्राइक नहीं मिली है वापस। पिछली मैच में अर्धशतक जड़ा था। दोनों का बल्ला चलना चाहिए, जोरों शोर से बल्ला चलना चाहिए। शॉर्ट ऑफ बुल शॉट खेलने का प्रयास है, बहुत लंबी दौड़ लगानी पड़ेगी, गेंद निकल जाएगी। दो फील्डर बाउंड लाइन के ऊपर पावर प्ले में होते हैं, लेकिन गैप ढूंढ के निकाला चौका। रन संख्या 22। थोड़ी सी इकोनॉमी खराब करने का प्रयास जरूर है गेंदबाज राज पटेल का। वाइड इसलिए का कट शॉट खेला है, स्वीपर कवर ने गेंद को फील्ड किया, कोई रन नहीं के नुकसान नहीं, रन की चेष्टा कर रहे थे नॉन स्ट्राइकर बल्लेबाज, जैसी खतरा महसूस किया अपने पैरों को पीछे किया, रन की जो गुंजाइश थी उसमें खत्म किया है। 38 गेंदों में अब जीतने के लिए 111 चाहिए। और उड़ाया उड़ाया, ह्यूज एंड हंसन टॉप शॉट 6 रन के लिए। ओवर का दूसरा छक्का है, रन संख्या 28 रन। विकेट के नुकसान के ऊपर शुरुआत अच्छी हुई है, जो 16 की रिक्वायर्ड रन रेट करंट चल रही है, अब सोलह आसारी आठ तीन यानी कि 17 के आसपास के रिक्वायर्ड रन रेट चाहिए। 32 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर दो ओवर की समाप्ति के बाद। After two over 32 loss of 1 wicket है। 21 रन दिए राज पटेल ने पिछले ओवर में। शाम के वक्त गेंद ट्रैवल करना कम करें हो जाएगी, हवा की जो गति है थोड़ी सी धीमी हो जाएगी, जिसकी वजह से बल्ला जोरों शोर से चलना चाहिए। हल्के बल्ले से अब दिशा दिखाने जाओगे ना तो खड़ी हो जाएगी, वो भी ध्यान रखना जरूरी। बहुत अंतराल के बाद दर्शिल पटेल को स्ट्राइक मिली है और गेंदबाजी के ऊपर परिवर्तन के तौर के ऊपर तीसरा ओवर तीसरा गेंदबाज विकी पटेल को शामिल किया गया है। पावर प्ले के बाद लॉन्ग ऑन है, मिड विकेट है, स्क्वायर लेग है, short fine leg inside the circle, long off bound line के ऊपर है, cover inside the circle, sweeper cover bound line के ऊपर है, पॉइंट का फील्डर सर्कल के अंदर, शॉर्टिस गली का फील्डर बाउंड लाइन के थर्टी सर्कल के अंदर है। ये फील्ड की जमावट है बल्लेबाज दर्शिल के लिए। बल्ले का निचला हिस्सा लगा गेंद छूटी, लेकिन फील्डर ने गेंद को गिदर किया। एक रन के साथ स्ट्राइक रोटेट की है, दो गेंदे दो रन बल्लेबाज दर्शिल पटेल के बल्ले से। हाफ चांस जिसको कहा जाना चाहिए।
हवा में गेंद कैच की मांग की है, नोमेंस लैंड में गिरेगी क्या? दोनों के बीच में गिरी है और चौका देकर गई है। ये तोहफे वाला चौका, खूबसूरत इशारा जाबक सर की ओर से। चौकी के साथ रन संख्या सड़तीस रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। डीजे सेवन।
हवा में गेंद कैच की मांग की है।
हवा में गेंद है, कैच की मांग है, नीरव है सर के ऊपर से कड़क सिक्सर, डोके वरुण सटकार है, कड़क सिक्सर है, छह रन, फोर्टी थ्री।
हवा में गेंद है, कैच की मांग है, नीरव है सर के ऊपर से।
खेल रहे बारह गेंदों का सामना किया, रन संख्या तैयलीस रन, जिनमें दो रन दर्शिल के है, एक एक्स्ट्रा के रूप में। हाँ, ये उंगलियां फेरी थी, हाथ से पता चल जाएगा आपको, हाथ पढ़ना पड़ेगा। आप अगर बल्लेबाज गेंदबाज का हाथ पढ़ लोगे ना, आपको पता चल जाएगा। ये नकल गेंद थी। और ब्लाइंड शॉट था अभी आउटसाइड ऑफ स्टंप, अंपायर का इशारा वाइड का। फोर्टी फोर, चवालीस। ऑफसाइड के क्षेत्र में गेंद थी, कवर के क्षेत्र में खेला, सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट की है, पैंतालीस रन है, आखिरी गेंद है इस ओवर की। दर्शिल पटेल को स्ट्राइक मिली है, दो गेंदों में दो रन के ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं। नीरव पटेल की बात कीजिए तो चौदह गेंदों में इक्यालीस, उल्टा सुल्टा। और बड़ी गेंद थी, खराब गेंद थी, सही नसीहत नहीं दे पाए, कीपर गेंद के कैच करने के लिए गए और विकेट नंबर दूसरा पैंतालीस के ऊपर। पिछली मैच में हाफ सेंचुरी लगाने वाले बल्लेबाज दर्शिल पटेल तीन गेंदों का सामना किया, दो रन बनाकर पेवेलियन है।
ओ बड़ी गेंद थी, खराब गेंद थी, सही नसीहत नहीं दे पाए, कीपर गेंद के कैच करने के लिए गए।
तीन ओवर की समाप्ति, पंद्रह रन प्रति ओवर, पैंतालीस रन बने, दो विकेट के नुकसान के ऊपर है। वैसे देखा जाए तो रिक्वायर्ड रन रेट अब साढ़े सत्रह के ऊपर, ओवर की तीन हिटें मैक्सिमम चाहिए। नीरव पटेल स्ट्राइक के ऊपर है, गेंदबाजी के ऊपर अब अंकित पटेल, चौथा ओवर चौथा गेंदबाज है।
हवा में गेंद है, कैच की मांग की है, कवर का फील्डर पोजीशन ले रहा है, देखना पड़ेगा कैच है, कैच ड्रॉप हुआ है। सिंगल के साथ संतुष्ट है। ये catches win the matches, one piece of magic है। हाँ, कैच पकड़ना पड़ेगा, कैच ड्रॉप करोगे दिक्कत होगी, इसीलिए इसे हमारे क्रिकेट समीक्षक कहते हैं क्रिकेट खेलते समय बालों में जेल हाथों में तेल नहीं लगाया करते, गेंद फिसलती है।
गेंदबाज हवा में गेंद है, कैच की मांग की है, कवर का फील्डर पोजीशन ले रहा है, देखना पड़ेगा कैच, कैच ड्रॉप।
छियालीस रन। कैच की मांग की और एक मर्तबा आत्मनिर्भर कैच। पिछली मर्तबा कैच छोड़ा था, पार किया सदा निराश, इस मर्तबा आत्मनिर्भर कैच। विकेट नंबर तीसरा, छियालीस के नीचे स्कोर के ऊपर। और मनन पटेल बिना खाता खोले गोल्डन डक पेवेलियन। लायंस को अब थोड़ा सा दबाव में डाल धकेला है। लीलापुर लायंस की तीन विकेट गिर चुकी है। छियालीस के निजी स्कोर के ऊपर ध्रुव पटेल लोकल बॉय स्ट्राइक के ऊपर है। गेंदबाजी में दो विकेटें निकाली थी, उनतीस रन देकर दो ओवर के कोठे में। यहाँ पर बल्लेबाजी के ऊपर है। स्लोअर गेंद थी, गति परिवर्तन, बैकअप लेन हैंड जिसको गेंद को कही जानी चाहिए। पीछे से एंड्रयू ट्राई वाली जो डिलीवर करते हैं ना, पढ़ पाना थोड़ा सा मुश्किल। ये वेरिएशन टेनिस क्रिकेट में आपके पास बहुत का फायदेमंद रहेगा। आ, लेग स्टंप के बाहर गेंद थी, वाइट का इशारा अंपायर सर की ओर से, एक एक्स्ट्रा के साथ रन संख्या 48 रन, 48 रन। ओवर नंबर चौथा चलता हुआ ध्रुव पटेल है, नए बल्लेबाज के रूप में अकाउंट ओपन किया है एक गेंद के ऊपर। 15 गेंदों में 42 के ऊपर नीरव पटेल खेल रहे हैं। 27 गेंदे 85 रन। हवा में गेंद और एक मर्तबा स्पीड वेरिएशन कारगर साबित हुआ, कैच ड्रॉप हुआ है। आ, गेंदबाज करे तो क्या करे, तीन स्टंप के सामने गेंदबाजी करनी है। बल्लेबाज के पास पूरा ग्राउंड है, 15 से 16 टाइप के शॉट है। डिल स्कूप, पल्लू स्कूप, रिवर्स स्वीप है, शॉर्ट आर्म पुल शॉट है, मिड विकेट के ऊपर से लॉफ्टेड शॉट है, ऑन ड्राइव है, ऑफ ड्राइव है, कवर ड्राइव है, स्वीप शॉट है, पैडल स्वीप है, 15 से 17 टाइप के शॉट है। गेंदबाज के पास सिर्फ 3 स्टंप है और अगर फील्डर सहयोग नहीं देंगे ना, हरीश पंड्या सर कहते हैं ना, सटकार सटकेंगे चौकार चटकेंगे, ये पिटाई होगी। सर्फ एक्सेल टाइट के साथ गेंदबाज को धोया जाएगा। 49 आ, ये तो बल्ला तिरछा करोगे ना तो अंकित पटेल बख्शेंगे नहीं। हर मर्तबा स्लोअर गेंद ये कारगर साबित हो रहा है। बहुत अच्छी गेंदबाजी, सूझबूझ वाली गेंदबाजी, कोई गति का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बल्लेबाज को चौंका रहे हैं। आखिरी गेंद है चौथे ओवर की। आ, ये तो ब्लाइंड शॉट था, लुकिंग लंदन टॉकिंग टोक्यो गेंद, कहीं बल्ला कहीं निगाहें कहीं, सोच समझकर बल्ला चलाना पड़ेगा क्योंकि ये रिक्वायर्ड रन रेट अब हाई होती जा रही है। 24 गेंदों में 84 रन चाहिए, 21 रन प्रति ओवर, बहुत ही मुश्किल लक्ष्य। अब बारह आसानी दो पांच का करंट रन रेट चल।
चार ओवर की समाप्ति पर स्कोर है 49 रन, तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। आने वाली 24 गेंदों के ऊपर 84 रन प्रति ओवर 21 रन के हिसाब से बल्लेबाजी करनी होगी। गेंदबाजी करने के लिए विकी पटेल जो कि कमेंट्री बॉक्स एंड से अपने स्पेल का दूसरा अपनी टीम के लिए पांचवा ओवर लेकर गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हैं, बिल्कुल स्टाइल अक्षर पटेल वाली। पहली गेंद बल्ले का बाहर होने किनारा, शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर खिलाड़ी तैनात, काफी तेज भागते हुए वहां पर एक रन चुरा लिया नीरव ने। जहां तक नीरव की बात करें, नए बल्लेबाज प्रिंस का आगमन हुआ है। स्कोर है 50 रन, चार विकेट के नुकसान के ऊपर। आ, इस बार हल्की सी फ्लाइटेड गेंदबाजी करने की कोशिश, वहां पर डाउन the ground खेला है, वहां पर फील्डर ने फील्ड की तब तक एक रन, एक रन के साथ यहाँ पर प्रिंस जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की। अब सिंगल या डबल से काम नहीं चलेगा क्योंकि हर ओवर में 21 रन चाहिए।
फुल टॉस गेंद थी, इनसाइड आउट खेला है, जड़ दिया। यस, मेरी बात सुन ली यहाँ पर। इन छह रनों के साथ यहाँ पर नीरव पटेल जिन्होंने अपने पचास रन पूरे कर लिए। अठारह गेंदों के ऊपर पचास रन। हर मैच में मैन ऑफ द मैच होने वाले खिलाड़ी को आकांक्षा होजियरी की ओर से पांच सौ रुपए का वाउचर। इस बार हल्की सी आउट स्विंग गेंदबाजी करने की कोशिश, शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर की दिशा में खिलाड़ी तैनात, एक बहुत ही खूबसूरत चिकी सिंगल, स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश। स्कोर बढ़ता हुआ अट्ठावन रन, चार विकेट के नुकसान के ऊपर। अब यहां से एक बल्लेबाज को जोखिम उठाना होगा। प्रिंस पटेल एक गेंद के ऊपर एक रन बनाकर खेल रहे हैं। फुल टॉस गेंद, यस, यहां पर गेंद हवा में, आ, विकेट कीपर ने नए आउट हिरल पटेल। यस, यहां पर मैन ऑफ द मैच का खिताब पा रहे हैं यहां पर अंकित पटेल, जिन्होंने एक तूफानी पारी खेली, बयासी रन बनाए थे अपने टीम के लिए। मैन ऑफ द मैच का खिताब पाया यहां पर जયેશ भाई के हाथों यहां पर मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार और एक पांच सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर आकांक्षा होजियरी की ओर से। Thank you very much Ankit.
ફિલ્ડિંગ ટીમના કેપ્ટનને નમ્ર વિનંતી, નમ્ર વિનંતી, આવી જાઓ.
ट्वेल्थ मैन का होना बहुत शुरू होने की तैयारी में यहाँ से जय पाटीदार सादकपुर वर्सेस बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स। भावेश अपने Bowling मार्क के ऊपर
અહીંયા નહીં કામ છે. ડોટ ડેડ બોલ.
डेड गेंद करार दिया गया। इस बीच यहाँ से स्टेप आउट हुआ था।
શું કઈ બોલ ને.
अब राइट हैंड बल्लेबाज स्ट्राइक के ऊपर मानव पटेल और राइट हैंड गेंदबाज भावेश पटेल। देखिए इस बीच हवाई चार्ज किया है, लेकिन पीछे खिलाड़ी और अच्छा कैच, वन बाउंस अच्छा कैच। एक बहुत बड़े बल्लेबाज को पहली गेंद के ऊपर पेविलियन का रास्ता दिखाया, पहली गेंद के ऊपर छेड़खानी करने के लिए गए और अपनी विकेट दिया। यहां अगर यहाँ पे देखिए पहली गेंद के ऊपर प्रहार करने के लिए गए और एक बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज मानव पटेल आउट होने के बाद पेवेलियन की ओर रुख कर चुका है। अब नए बल्लेबाज के रूप में स्ट्राइक के ऊपर राइट हैंड बल्लेबाज पहुंच चुका है विनीत और गेंदबाजी के ऊपर भावेश तैयार। विनीत पटेल, देखिए इस बार गेंद हवा में, विकेट कीपर गेंद के नीचे और इस बीच कैच ड्रॉप हुआ। दो खिलाड़ी साथ में इकट्ठे हुए थे, थोड़ा सा हल्का सा यहां खिलाड़ी का किनारा लिया और कैच हो चुका था कंप्लीट, उसके बाद गेंद हाथ में से लुढ़क गई। ऐसे मोमेंट कैमरामैन जिग्नेश बहुत ही बेहतरीन कैप्चर करते हैं। वही माहौल बना था इस ग्राउंड के ऊपर। भावेश पटेल गहरी सोच में, क्योंकि एक दूसरी विकेट मिलने वाली थी। पावर प्ले का पहला ओवर, पहली गेंद के ऊपर विकेट, दूसरी गेंद के ऊपर विकेट मिलने वाली थी, लेकिन कैच ड्रॉप। बाएं हाथ के बल्लेबाज विकी के लिए फील्डिंग सजाने का काम कर रहे हैं यहाँ से कप्तान और मेंटर के रूप में भावेश पटेल, डीप स्क्वायर लेग और मिड विकेट बाउंड लाइन के ऊपर। बल्ला चला था वहां पे, अपील और आउट, किनारा लिया था, मोटा किनारा था, आवाज यहां तक आई थी और लगने वाला यहां पे विकेट नंबर एक और। अगर कैच ड्रॉप नहीं हुआ होता तो हैट्रिक हो जाता, ये रिकॉर्ड हो जाता। पावर प्ले का पहला ओवर, पहली तीन गेंद के ऊपर तीन विकेट होती, लेकिन इस बार तीसरी गेंद के ऊपर सफलता। अब भावेश पटेल यहां साथ चुके हैं इस ग्राउंड के ऊपर। बहुत ही बेहतरीन यहां से गेंदबाजी भावेश पटेल की बात की जाए तो अब नए बल्लेबाज के रूप में दिव्येश पटेल दो विकेट जा चुके हैं यहां से बोडला sports कॉम्प्लेक्स के। लेकिन इस टूर्नामेंट की बात की जाए तो इसमें सोलह टीम ऑक्शन करने के बाद टीम बनाई, तो मतलब बैलेंस टीम हो सकती है। अब दो विकेट तो चले गए हैं बैक टू बैक। अब भावेश वापस फील्डिंग सेटअप करते हुए राइट हैंड बल्लेबाज के लिए एक लॉन्ग ऑन के ऊपर खिलाड़ी और एक मिड विकेट के ऊपर डीप बाउंड लाइन के ऊपर बाकी खिलाड़ी सात खिलाड़ी थर्टी सर्कल के अंदर विकेट कीपर गेंदबाज के सिवा। इस बीच कवर के ऊपर खेला, हल्की सी मिसफील्ड हुई, थ्रो की मांग थी वहां पे नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर, लेकिन तब तक रन पूरा कर चुके थे दोनों बल्लेबाज। 18 मीटर की दूरी बहुत ही बेहतरीन तालमेल के साथ खत्म हुई और स्कोर कार्ड के ऊपर दो रन दो विकेट के नुकसान के बाद बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स भावेश तैयार वापस अपने Bowling मार्क के ऊपर। इस बीच यहां से खुद फॉलो थ्रो में फील्ड करने का प्रयास किया था, लेकिन मिड ऑफ के ऊपर अमित ने जब तक गेदर किया तब तक एक रन, एक के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर तीन रन दो विकेट के नुकसान के बाद। ओवर की बात की जाए तो पहला ओवर प्रगति के ऊपर है। Shree Pramukh Caterers द्वारा आयोजित पाटीदार प्रीमियर लीग प्रमुख कप जिसे नाम दिया गया है। स्लॉग स्वीप करना चाहते थे इस बार शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर गेंद को रोका, नॉन स्ट्राइक एंड के बल्लेबाज यहां इंटरेस्टेड रन लेने के लिए बहुत तेजी के साथ रन पूरा किया। आंखों ही आंखों में इशारा हो गया और एक रन की चोरी कर ली गई यहां से। अब एक ओवर समाप्त हुआ पावर प्ले का पहला, स्कोर कार्ड के ऊपर चार रन बने दो विकेट के नुकसान के बाद बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स बना जय पाटीदार सड़क पर इलेवन। अब उमेश गेंदबाजी के ऊपर अपने कोटे का पहला पारी की ओर से दूसरा ओवर लेकर आया है उमेश। यहाँ बोडलाई के दो विकेट जरूर चले गए। उमेश की बात की जाए तो एक अच्छे गेंदबाज है, उसके नाम के ऊपर एक अच्छा रिकॉर्ड है, दो सफलता दो ओवर में और बीस रन। टॉप एज दिया इस बीच, तीसरे बल्ले से सीधा शॉट खेलने का प्रयास किया, सीधा कमेंट्री बॉक्स का स्वागत हुआ इस बीच। यहां से बहुत ही बेहतरीन तरीके से गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाद छह रन के लिए। अब छह के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर दो डिजिट में स्कोर पहुंचता हुआ दस रन बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स। अच्छा शॉट इस बार गैप में, बहुत अच्छा शॉट इस बार फ्लिक किया और गेंद को चॉप किया था, गेंद चली गई वन बाउंस चार रन के लिए। चौके के साथ चौदह रन दो विकेट के नुकसान के बाद। अब उमेश तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर, स्ट्राइक के ऊपर दिव्येश पटेल, चार गेंद बारह रन।
ड्राइव कर दिया इस बार वाइड यॉर्कर को, लेकिन मिड ऑफ के ऊपर अमित बहुत ही चौकन्ने लॉन्ग बैरियर पोजीशन के ऊपर फील्ड किया, रन लेने की चेष्टा को खारिज किया। इस बीच डॉट गेंद एक यहां से वापसी करवाई उमेश ने। पिछली दो गेंदों के ऊपर अच्छे शॉट आए थे, उसके बाद एक डॉट गेंद आई है। देखिए इस बार पिकअप शॉट मिड विकेट के ऊपर, घुटने के बल के ऊपर बाउंड्री लाइन के बाद छह रन के लिए ह्यूज एंड हाई मैक्सिमम छह के साथ बीस रन दो विकेट के नुकसान के बाद बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स। बहुत अच्छी गेंद, इस बीच गेंद को अपनी ओर खींचा था, गेंद की लेंथ को गेंदबाज ने अपनी ओर रखा था थोड़ा सा और क्रॉस the line खेलना चाहते थे, बल्ला पहले घुमा दिया, उसके बाद टप्पा खाने के बाद भावेश के हाथों में गेंद गई। इस बीच सूझबूझ वाली गेंदबाजी उमेश। देखिए इस बीच मिडल स्टंप के ऊपर पाए गए, एलबीडब्ल्यू की अपील की गई और आउट करा दिया जाएगा। Pitching in the line, hitting in the stump, LBW के रूप में मिडल स्टंप के ऊपर पाए गए थे इस बीच और लगने वाला यहाँ पे विकेट नंबर तीसरा बीस के ऊपर बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स। पटेल बहुत ही बेहतरीन यहाँ एक अच्छी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। देखिए इस प्रकार जिस प्रकार से गेंद के ऊपर उंगली घुमाई थी, अंदर की ओर लाना चाहते थे, लेकिन गेंद सीधी विकेट कीपर के हाथों में वाइड करा दिया जाएगा। पावर प्ले खत्म हो चुका है, दो ओवर इक्कीस रन तीन विकेट के नुकसान के बाद। अब पावर प्ले खत्म होने के बाद गेंदबाजी के ऊपर पार्थ मिनकच।
इस बीच ऑफ स्टंप के ऊपर एक लेग स्टंप के ऊपर वाइट, एक ऑफ स्टंप के ऊपर वाइट। हमारे यहाँ होमियार कासत सर को एक्सरसाइज करवाते हुए पार्थ मीणकच, मतलब बैक टू बैक दो वाइट चले गए साथ में। इस बार अच्छी गेंद थी। एक कभी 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 ऐसा वाइट गेंद एक गेंदबाज की चालाक लोमड़ी वाला काम रहता है, सकंजा बनाया जाता है। शायद वैसा ही किया था पार्थ ने, दो गेंद को अंदर बाहर करवाया। इस बीच बहुत बेहतरीन गुडलैंड स्पॉट के ऊपर रखा था। देखिए इस बार टॉप एज दिया, पीछे खिलाड़ी इंटरेस्टेड और यहां पुल करने के ऊपर मजबूर किया और सफलता दिलवाई। दो गेंद वाइट, उसके बाद गुडलैंड स्पॉट, उसके बाद हार्डलैंड गेंद और पुल करना चाहते थे मिड विकेट के ऊपर, डीप बाउंड लाइन के ऊपर अच्छा कैच, विकेट नंबर चौथा। विनीत चार गेंद का सामना किया, दो रन बनाकर आउट होकर वापस जा चुके हैं। अब नए बल्लेबाज के रूप में यहां से राज ने प्रस्थान कर लिया है। राज के ऊपर काफी दारोमदार, एक बहुत ही बेहतरीन अव्वल नंबर के ऑलराउंडर माने जाते हैं राज की बात की जाए तो। देखिए इस बार हैंड आई कोऑर्डिनेशन से देखिए कवर की दिशा में जिस प्रकार से शॉट को खेला राज ने सूझबूझ के साथ, एक क्रिकेट ये शॉट बहुत ही बेहतरीन। अब सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ तेईस रन चार विकेट के नुकसान के बाद। ओवर की बात की जाए तो तीसरा ओवर प्रगति के ऊपर है बाबा फड़वेल और जीत खजूरडी। इस बीच आउट करा दिया जाएगा, बल्ले का किनारा, विकेट कीपर का सहारा और लगने वाला एक और झटका, विकेट नंबर पांचवा का पतन हुआ। यह जिस प्रकार से पांच विकेट गिरे, जैसे साइकिल स्टैंड में एक साइकिल गिरने से सब गिर जाती है, इसी प्रकार से पांच विकेट चले गए। पांच विकेट चले गए इस ओवर में। देखा जाए तो बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी पार्थ द्वारा मानना पड़ेगा। यहां से लेंथ और लाइन के साथ गेंदबाजी करता हुआ पहले दो वाइड किए, उसके बाद देखो वापसी की। मैंने बताया था कि ये कोई सकंजा हो सकता है, तो वही काम करता हुआ यहाँ बल्लेबाज को बीट करने का प्रयास करते हुए टोटल पांच विकेट चले गए। बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स, ये आज के दिन का पांचवा मुकाबला, आखिरी मुकाबला लीलापोर लायंस वर्सेस जस रॉकर वापी के बीच में खेला जाएगा। इसके बाद सूरज पटेल नए बल्लेबाज के रूप में और पाथ के अकाउंट में बेहतरीन सफलता। देखिए हल्के हाथों से इस बार कवर की दिशा में गेंद को पुश किया था, पुश करो खुश रहो, उस प्रकार से सिंगल रन पूरा किया। सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 24 रन 5 विकेट के नुकसान के बाद। यहाँ ओवर की बात की जाए तो तीसरा ओवर प्रगति के ऊपर है। साढ़े आठ का करंट रन रेट चलता हुआ प्रोजेक्टेड स्कोर 68 के आसपास जा सकता है। देखिए इस बार संपर्क हुआ और गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाहर मिड विकेट के ऊपर से। गेंद लाने में थोड़ी हमारी सहायता करेंगे तो आपके बहुत ही शुक्रगुजार होंगे। एक अच्छा पिकअप शॉट खेला था पिछली गेंद के ऊपर। राज की बात मैंने कही थी, एक बहुत ही बेहतरीन पिंच हिटर के रूप में मिडल ऑर्डर के एक बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज है, उसी प्रकार से बल्लेबाजी करता हुआ। देखिए अच्छा शॉट इस बीच कवर की दिशा में, यहां से एक सिक्सर लगाया, उसके बाद सिंगल लिया और दूसरे के लिए पलटवार किया। हल्की सी मिसफील्ड हुई और दो रन मुकम्मल किए। बहुत ही बेहतरीन यहाँ दो रन के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 32 रन पूरे हुए। बल्ला जरूर चलाया था इस बार, ऑन साइड के ऊपर खेलना चाहते थे लेकिन गेंद विकेट कीपर के हाथों में चली गई। इस बीच कोई रन नहीं, कोई एक्सीडेंट नहीं, डॉट गेंद। अभी भी स्कोर रुका हुआ 32 रन 5 विकेट के नुकसान के बाद। इस बीच एक और सफलता यहां से भावेश के खाते में एक और विकेट। बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी और राज को जाना पड़ेगा। आज राज ने नाराज किया यहां से।
अब यहाँ से डीजे वाले ने जो गाना बजाया था किसी के समझ में नहीं आया, उसी प्रकार से भावेश की गेंदबाजी भी लोगों को समझ में नहीं आती। पिछले मुकाबले में चार सफलता, इस बार तीन।
બેટ્સમેનનું નામ નહીં ખબર?
हल्के हाथों से ड्राइव किया इस बार एक्स्ट्रा कवर थर्ड सर्कल के अंदर जब तक थ्रो किया जाए, एक रन बहुत तेजी के साथ पूरा किया था।
નામ વાંચી લે ને એનું. ચિરાગ, ચિરાગ.
अब चिराग नए बल्लेबाज के रूप में यहाँ आए हुए हैं। राज का स्थान लेने के लिए से छह विकेट चले गए, बत्तीस रन स्कोर कार्ड के ऊपर, तैतीस रन।
તેત્રીસ, તેત્રીસ.
सम्मान दिया इस बीच, खुद फॉलो थ्रू में फील्ड किया, कोई रन नहीं, कोई एक्सरे नहीं, डॉट गेंद। भावेश एक असर ये पांच गेंद कर चुका है, सात रन दिए, तीन सफलता। अब स्ट्राइक के ऊपर सूरज,
નહીં, નહીં, પેલો
अच्छा शॉट इस बार स्वीपर कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर है, जब तक फील्ड किया जाए। यहां से हल्का सा मिसफील्ड हुआ लेकिन दूसरे की कोई गुंजाइश नहीं है। अब ओवर की समाप्ति की घोषणा की गई यहाँ हमारे अंपायर सर द्वारा। दोनों ऑनफील्ड अंपायर की बात की जाए तो जाबक सर और होमियर कासत सर हमारे साथ कॉम बॉक्स में जीतू पटेल सर, और बहुत ही बेहतरीन यहाँ टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। तो ये सूरज का नाम जैसे ही सुना तो मुझे ये पडारिया वाला सूरज याद आ गया, फिलहाल न्यूजीलैंड में है, और उसके साथ प्रशांत भी याद आता है, प्रशांत भी चला गया है यूके। तो दो अच्छे ऑलराउंडर यहाँ इस टूर्नामेंट में नहीं है क्योंकि जा चुके हमारे से सात समंदर पार। तो दोनों को हमारी ओर से ढेर सारी शुभकामना, प्रशांत भाई और सूरज भाई। तो चार ओवर के बाद चौंतीस रन, छह विकेट के नुकसान के बाद आने वाली कमेंट्री के लिए कमेंट्री बॉक्स में स्वागत है हमारे बहुत ही जाने माने और सुप्रसिद्ध कमेंटेटर सरफराज माकड़ा फ्रॉम चासा। वेलकम, आपका स्वागत है।
शुक्रिया साथी कमेंटेटर राज चौहान साहब, आपने तारीफ मेरी की, लेकिन है सभी को पता है राज चौहान किस टाइप का कमेंटेटर है, बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन जहाँ पर भी जाते हैं टूर्नामेंट होता है ना, तो हर एक चहीते प्लेयर के दिल में कमेंटेटर के रूप में राज चौहान थम जाते हैं, रुक जाते हैं। कॉल आना शुरू हो जाते हैं कि राज भाई मेरा हैट्रिक वाला वीडियो बनाओ, राज भाई मेरी फिफ्टी वाला वीडियो बनाओ। ये होता रहता है। उनकी आवाज़ बहुत ही प्रचलित है। आप उनके मोबाइल में देखोगे ना तो शायद मेरे हिसाब से डेढ़ सौ के आसपास तो कम से कम स्टार प्लेयर जो होते हैं ना पूरी इंडिया के, जिसमें बंटी पटेल भी आ गया, कृष्णा सातपुटे आ गया। ये दो बहुत बड़े हैं। बाकी सभी प्लेयर की बात की जाए ना तो सब जो स्टार है, मुन्ना शेख है, सबके वीडियो राजभाई के मोबाइल में आपको दिखेंगे, उनकी आवाज़ में, उनकी बैटिंग, उनकी Bowling, उनकी किसी भी पल हैट्रिक है, कोई बल्ला अच्छा गेंदबाजी किसी ने की है तो वो उनकी आवाज़ में वीडियो आपको मिलेगा। फिलहाल मैच की तरफ रुख करेंगे। छः छह विकेट के साथ चौंतीस रन बोदला sports कॉम्प्लेक्स को धराशायी किया है जय पाटीदार सादकपुर। पटकी हुई गेंद थी, उछाल लेती हुई विकेट कीपर के दस्तानों में पार्थ ने एंड चेंज किया है। वैसे देखा जाए तो बाईस की बात कीजिए तो फोर्टी प्लस में आते हैं और कल जब चैंपियन हुए थे और एक थोड़ी सी बाहर की तरफ निकली, उंगलियां फेरी थी, डाइव लगाई, गेंद को गेदर किया। फोर्टी प्लस को होने के बावजूद ओपन पाटीदार लेवा पाटीदार टूर्नामेंट में अपना योगदान देते हुए कल जब चैंपियन हुए थे, मैं बात वो कर रहा था कि एक बात की कमी रही थी जो कि विकेट की कॉलम में लीडिंग विकेट टेकर, तो वो आज देखने को मिला है। बल्लेबाजी में दमखम बल्लेबाजी की थी, निन्यानवे रन एक पारी में, एक पारी में अट्ठानवे रन, दो सौ चालीस रन कुल मिलाकर बनाए थे कल। आज बल्ले से रन भी निकले और विकेटें भी निकाली है, तो दोनों और काम हुआ है। दिन इनका है, ये लकी ग्राउंड है इनका। आ, बहुत अच्छी गेंद, बैकफुट में धकेला है। सातवें और आठवें नंबर के बल्लेबाज को खेलना थोड़ा सा मुश्किल है। पुछल्ले बल्लेबाज आ चुके हैं, सूरज पटेल और चिराग पटेल है। वैसे दिन वाला सूरज ढल चुका है, रात की रोशनी चल रही है, लेकिन मैदान के ऊपर एक और सूरज है, बोदला sports कॉम्प्लेक्स की ओर से मैदान के ऊपर है। किस तरीके से रन बनाते हैं देखना पड़ेगा। दुपटी नैया को पार लगाना है। और एक पटकी हुई गेंद थी, कंधों के आसपास से निकली है, छोटी गेंदें कर रहे हैं। फुला लाइन गेंदबाजी का कोई प्रयास नहीं, जानते हैं ऊपर डालोगे तो निकल जाएगी। अपने कोटे का दूसरा और फेंक रहे, बारह रन देकर दो सफलता। कुल मिलाकर छह में से पांच विकेटें मिणकस के गेंदबाजों ने निकाली है, तीन भावेश की है, दो इस गेंदबाज की। क्रॉस बैटेड सीधा खेला है, शॉर्टेस्ट मिड ऑफ सर्कल के अंदर था, सिंगल के साथ संतुष्ट होंगे, एक के साथ रन संख्या सड़तीस रन। आखिरी गेंद है। वैसे देखा जाए तो मिणकस एक छोटा सा गांव है, लेकिन बहुत बड़े बड़े प्लेयर निकल कर आए हैं। ओपन टूर्नामेंट होगा तो इंटर विलेज टूर्नामेंट में भी बहुत अच्छी टीम बनती है मिणकच की। वाइडिश रेखा, बाहरी किनारा, उंगली खड़ी की जापक सर ने। तीन तीन विकेटें दोनों ने निकाल कर दी है, कुल मिलाकर सात विकेटें गिरी और बाईस ने कैच लिया। शायद लीडिंग रन कैचेस में भी उनका नाम ना आ जाए, देखना पड़ेगा। विकेट नंबर सातवां।
बात चल रही थी भावेश पटेल की, लीडिंग विकेट टेकर में आज नाम अंकित किया, लीडिंग रन स्कोर में दूसरे नंबर के ऊपर प्रजय से ठीक नीचे चल रहे हैं और मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर में भी इनका नाम ऊपर है। 24 नंबर है लेकिन काम किया है एक नंबर वाला। चिराग पटेल स्ट्राइक के ऊपर, नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर नए बल्लेबाज के रूप में हीरेन आए हैं। रवि को शामिल किया गेंदबाजी के ऊपर, अपने कोटे का पहला ओवर फेंकेंगे। 18 गेंदों का खेल बाकी है, रन संख्या 37 रन 7 विकेट के नुकसान के ऊपर। आज के दिन का पांचवा मुकाबला। क्रॉस बैटेड हवा में गेंद है लेकिन नो मैंस लैंड, निर्जन क्षेत्र जिसको कहा जाना चाहिए। दो बाउंस गेंद को गेदर किया, दोनों बल्लेबाज सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट की हिरन स्ट्राइक के ऊपर। 38 डाउन द ग्राउंड खेला, दोनों को फील्डरों के बीच में से गेंद चीरती हुई बाउंड लाइन की ओर जा रही है। अच्छी फील्डिंग की है लॉन्ग ऑन के फील्डर ने, पार्थ वहां पर मौजूद है। कम से कम 30 से 35 मीटर का फासला तय किया और टीम के लिए 2 रन बचाए। इन 2 रनों के साथ रन संख्या 40 रन। आहिस्ता आहिस्ता पारी को चलाने का प्रयास है। भावेश पटेल फील्ड की जमावट करते पार्थ मिणकस को थोड़ा सा मिड विकेट के ऊपर परफेक्ट पोजीशन के ऊपर खड़ा किया। ऑन सेट के क्षेत्र में अब 4 फील्डर कर दिए, स्क्वायर लेग के फील्डर को लॉन्ग लेग के ऊपर धकेला है। बैकवर्ड स्क्वायर लेग है, forward backward square leg, forward square leg, long leg, cow corner और लॉन्ग ऑन। अच्छी गेंद थी, क्रॉस बैटेड शॉट खेलने का प्रयास था, ब्लाइंड शॉट हमारे राजेश आचार्य सर कहते हैं लुकिंग लंदन टॉकिंग टोक्यो। गेंद कहीं बल्ला कहीं निगाहें कहीं, और दिशा दिखाने का प्रयास था और बाहरी किनारा बल्लेबाज चल पड़े। अंपायर को उंगली खड़ी करने की जरूरत ही भी नहीं पड़ी। बोदला sports कॉम्प्लेक्स की दूसरी मर्तबा स्पोर्ट्समैन स्पिरिट मैंने देखी है। 4 ओवर पहले भी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जब राजभाई कमेंट्री कर रहे थे तो देखने को मिली थी। पिछली मैच में कैच कैरी नहीं किया था, वहां पर भी बता दिया था कि कैच नहीं था। और एक फेयर प्ले का अवार्ड भी है, वो इनकी नज़र रहेगी प्रमुख कैटरर्स के जो आठवां विकेट गिरा चालीस के ऊपर, कैच आउट कॉट बिहाइंड और फेयर प्ले अवार्ड है, अंपायर घोषित करेंगे और ऑर्गेनाइजर कमेटी उसमें कुछ हिस्सा देंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो हमारे दोनों कमेंटेटर कल से देखेंगे, जीतू भाई और राज भाई, उनका भी योगदान मिलेगा, उनकी भी सलाह सूचन लिया जाएगा और उसके बाद वो फेयर प्ले अवार्ड दिया जाएगा। चालीस के ऊपर आठ विकेट गिर चुकी है। कपिल नए बल्लेबाज के रूप में बीच मैदान के ऊपर। अच्छी गेंद थी, वाइडी से रेखा के ऊपर बल्ले से दूर रखने का प्रयास जरूर है। खेमा खामोश है, जो रन बनने चाहिए बने नहीं। छठी ओवर की आखिरी गेंद है, अच्छा ओवर घटा है और क्या गेंद निकली, जाफा गेंद जिसको कही जानी चाहिए। टप्पा खाया गुडलेन के ऊपर, थोड़ी सी कांटा बदली कीपर के दस्तानों में। ऐसी गेंदों को अनप्लेबल बॉल कहा जाता है। ओवर की समाप्ति, छह ओवर की समाप्ति के बाद चालीस रन आठ विकेट के नुकसान के ऊपर बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स। डीजे एक बल्लेबाज है दिव्येश पटेल अठारह रन बनाकर गए, बाकी कोई भी बल्लेबाज डबल डिजिट में प्रवेश नहीं किया। आ, आ, एक हाथ से कैच, ये कैसा खेल गए पता नहीं चला। आखिरी जोड़ी मैदान के ऊपर डीजे ऑपरेटर ने साउथ घुमाया, कपराडा घुमाया, मुंबई महाराष्ट्र घुमाया, कभी कभार पंजाब भी लेकर जाइए। आखिरी जोड़ी मैदान के ऊपर फ्लिक शॉट सिंगल निकाला, इक्यालीस। तुषार पटेल ने वेरी फर्स्ट बॉल, सॉरी दूसरी गेंद के ऊपर, पहली गेंद के ऊपर तुषार ने अकाउंट ओपन किया। अब स्ट्राइक के ऊपर कप्स पटेल, You miss I will definitely hit. Furniture destroy, नजर हटी दुर्घटना घटी। ऑल आउट इक्यालीस के ऊपर ऑल आउट हो चुकी है टीम। बयालीस का टारगेट दिया है जय पाटीदार सादकपुर को। बयालीस रन ये टूर्नामेंट का लोवेस्ट स्कोर है। ऑल आउट हो चुकी है बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स। एक तरफ अर्श पर तो दूसरी मर्तबा फर्श पर। एक सौ तैंतीस उसको निकालकर सीधी इक्यालीस के ऊपर जाकर रुक गई है बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स। इस टूर्नामेंट की बात की जाए तो ये प्रमुख कैटरर्स कप सीजन दूसरा और खूबसूरत आयोजन किया गया कमेटी मेंबर्स की ओर से। पंकित भाई, विरल भाई, हर्ष भाई, जय किशन भाई, तुलसीत भाई, दिव्येश भाई, अमित भाई, ध्रुव भाई एंड किशन भाई, बहुत बहुत शुक्रिया ऑर्गेनाइजर कमेटी का। इस टूर्नामेंट की ऑफिशियल की बात की जाए तो हमारे तीनों अंपायर जीतू पटेल सर, होमियर कासट सर एंड झापक सर। हमारे स्कोरर की बात की जाए तो क्रिक हीरोज के बीडीसी के क्वालिफाइड जीसीए के अंपायर आकाश। ग्राउंड की बात की जाए तो DZCA cricket ground Kalwada. YouTube की बात की जाए तो Smilechannel, उनके ऑपरेटर आनंद भाई और कैमरामैन है जिग्नेश। आप लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। आप डीजे साउंड जो मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है, सुरीला साउंड है, सुरसागर ऑर्केस्ट्रा के मुकेश भाई और हिरेन भाई उनके ऑपरेटर हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और इस टूर्नामेंट की बात की जाए तो डे नाइट टूर्नामेंट का ऑर्गेनाइज किया गया है। पिछले साल भी वही देखने को मिला था और आज इस टूर्नामेंट की शुरुआत हुई है। पांचवा मुकाबला चलता हुआ बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स इक्यालीस रन के ऊपर धराशायी हो चुकी है जय पाटीदार सादकपुर के सामने। और तीसरी मर्तबा टॉस जीता था जय पाटीदार सादकपुर ने और फील्डिंग करने का फैसला सही हुआ है। बयालीस रन का पीछा करने के लिए दोनों प्रारंभिक जोड़ी को जय पाटीदार सादकपुर के कप्तान को विनती करता हूं मैदान के ऊपर भेजेंगे और बोदलाई sports कॉम्प्लेक्स जल्द से जल्द फील्डिंग सजाएंगे। और इस बीच कमेंट्री बॉक्स में।
Thank you DJ, thank you DJ. आपने हमें पंजाब तो घुमा दिया, ब्राजील कभी कभार घुमाइएगा। और एक ख्वाहिश आई है आज की, आज ही के दिनों में, कल नहीं हूँ, कल से सूरत में कमेंट्री है तो कल से ये दोनों कमेंटेटर रहेंगे। एक ख्वाहिश आई है यूएसए से कि एक डायलॉग है, अगर मौका मिला अगली मैच में तो वो सुनाऊंगा। चली तो चली वाला डायलॉग बहुत प्रचलित है, छक्के वाला। मौका मिलेगा तो हम उसको आपके सामने पेश करेंगे। फिलहाल कमेंट्री बॉक्स में स्वागत है जीतू पटेल सर का।
थैंक यू सरफराज भाई। जीत के लिए यहाँ पर फोर्टी टू बयालीस रनों का लक्ष्य मिला है। इस टूर्नामेंट का लोएस्ट स्कोर Pramukh caterers cup 2023 season two का ये लोएस्ट स्कोर जो कि यहाँ पर बोडलाई sports कॉम्प्लेक्स के नाम रहा है। पहले गेंदबाजी का बार यहाँ पर राज प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में, यस अंपायर की ओर से इशारा हो चुका है दूसरे इनिंग का प्रारंभ। पहली गेंद डाउन द ग्राउंड खेला है वहां पर मिड ऑन के ऊपर हल्का सा फंबल और गेंद सीमा रेखा के पार। यस यहाँ पर शुरुआत अच्छी रही, यहाँ पर पहली गेंद के ऊपर एक फंबल मिला और चौका मिला। इन चार रनों के साथ यहाँ पर भावेश जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की, जय पाटीदार सादकपुर इलेवन जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की। और इस बार पटकी हुई गेंद, शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक खेलने की कोशिश है लगातार, ये दूसरी गेंद के ऊपर दूसरा चौका। कल भावेश की बात करें तो सेमीफाइनल में 99 नाबाद रन बनाए थे और मेगा फाइनल में 98 रन बनाए थे। आज भी वही काम कर रहे हैं। यस पहले बाउंस का इशारा हो चुका है। यहाँ पर स्कोर बढ़ता हुआ आठ रन, 400 की स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी यहाँ पर भावेश पटेल के द्वारा। आ, इस बार जो कि वाइडिश लॉन्ग ऑन के दिशा में खेल दिया है, वहां पर फील्डर तैनात है। पहला रन काफी तेजी के साथ, एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ नौ रन। अगला मुकाबला लीलापुर लायंस और जस रॉक वापी, दोनों टीम के कप्तान से गुजारिश है कि प्लीज जल्द से जल्द टॉस करने के लिए आ जाए। लीलापुर लायंस और जस रॉक्स वापी, स्ट्राइक के ऊपर रवि पटेल।
हाँ, इस बार हल्के हाथों से कट करने की स्ट्रोकिंग, लेकिन काफी अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर राज के द्वारा वापसी करने की कोशिश। यस, यहाँ पर आउट करा दिया, वहां पर काफी लेट डिसीजन दिया, एक सोचा समझा डिसीजन वहां पर। पहला झटका यहाँ पर रवि पटेल आउट। बल्लेबाज के रूप में यहाँ पर प्रथम को प्रथम ओवर में बल्लेबाजी करने का मौका मिला है। स्कोर है 9 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। 4 गेंद हुई है, 9 रन बना लिए है, एक झटका जरूर लगा है। एक इमर्जिंग प्लेयर जिसको कहा जाना चाहिए प्रथम पटेल। हाँ, इस बार डाउन द ग्राउंड वहां पर मिड ऑफ के ऊपर खिलाड़ी तैनात है, रन की कोई गुंजाइश नहीं। सूरज है फील्डर थे वहां पर। स्कोर रुका हुआ 9 रन। पारी का ये पहला ओवर जारी है। जीत के लिए 42 42 रनों का लक्ष्य मिला है। आ, इस बार छोटी पटकी हुई गेंद, शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक, जड़ दिया छक्का। प्रथम जिन्होंने अपना प्रथम रन सिक्सर के साथ। क्या बल्लेबाजी की शुरुआत है, स्कोर बढ़ता हुआ 15 रन। पहले ओवर की समाप्ति पर स्कोर है 15 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। सूरज आ, इस बार स्वागत किया यहाँ पर डीप फाइन लेग की दिशा में। भावेश का बल्ला आग उगल रहा है। एक छक्का यहाँ पर स्वागत किया सूरज का बड़े सिक्सर के बाद। स्कोर बढ़ता हुआ 21, 21 रन। लीलापुर लायंस के कप्तान से गुजारिश है प्लीज टॉस करने के लिए आ जाए।
પેલા એ ફોન કરીને માંગી લીધેલા હતા. જેનું બાકી તેનું માંગીને એ લોકો કરાવ્યા કરતા હતા.
इस बार जो कि खिलाड़ी मौजूद है वहां पर वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर फील्डर फील्ड करे तब तक एक रन। स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश वहां पर।
ટાઈમ
स्कोर बढ़ता हुआ 22, 22 रन। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है। एक झटका जरूर लगा है लेकिन काफी अच्छी शुरुआत मानी जाएगी यहाँ पर।
इस बार बड़े हिट की कोशिश, लेकिन काफी अच्छी फील्डिंग शॉर्टिश मिड विकेट के खिलाड़ी द्वारा, रन की कोई गुंजाइश नहीं। हाँ, इस बार इनसाइड आउट खेलने का प्रयास, गेंद जा रही है सीमा रेखा की ओर, फील्डर के लिए लंबा चेस रहेगा। यस, यहाँ पर गेंद जो कि दूसरे बाउंस के बाद सीमा रेखा पार। क्या बल्लेबाजी यहाँ पर प्रथम के द्वारा लगने वाला ये पहला चौका। स्कोर बढ़ता हुआ 26 रन, एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये दूसरा ओवर जारी। एक बार फिर से गेंद हवा में, फील्डर जिन्होंने कोई गलती नहीं की, प्रथम की पारी समाप्ति, लगने वाला ये दूसरा झटका, सूरज को मिलने वाली पहली सफलता। डीजे नए बल्लेबाज पार्थ पटेल का आगमन हुआ है और इस बार कट करने की कोशिश की थी, वहां पर गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ। बाकी का काम विकेट कीपर ने पूरा किया। दो ओवर की समाप्ति, स्कोर है 26 रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। जय पाटीदार सादकपुर इलेवन। राज अपने स्पेल का दूसरा अपनी टीम के लिए तीसरा ओवर लेकर फील्डिंग रिस्ट्रिक्शन का समय समाप्त हो चुका है। जहां तक जय पाटीदार सादकपुर इलेवन जो कि एक ड्राइविंग सीट के ऊपर बैठी हुई है, क्योंकि आने वाली 36 गेंदों के ऊपर 16 रनों की जरूरत। स्ट्राइक के ऊपर भावेश पटेल 5 गेंदों के ऊपर 16 रन। हाँ, इस बार गेंद को घूम कर खेल दिया है डीप मिड विकेट की दिशा में खिलाड़ी तैनात, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। इन एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। जीत के लिए 15 रनों की जरूरत है आने वाली 35 गेंदों के ऊपर। छोटी पटकी हुई गेंद, पटकोगे तो फटका जरूर खाओगे। यहां पर पाट के बल्ले से निकलने वाला ये पहला सिक्सर। स्कोर बढ़ता हुआ 33।
हेलो लीलापुर लायंस के कप्तान प्लीज, लीलापुर लायंस के कप्तान से गुजारिश है टॉस करने के लिए आ जाए। मनन भाई से गुजारिश है, हल्के हाथों से खेला वहां पर पॉइंट के ऊपर खिलाड़ी तैनात, रन की कोई गुंजाइश नहीं। स्कोर रुका हुआ तैंतीस रन, अभी भी तैंतीस गेंदों के ऊपर नौ रन, मुकाबला एक तरफ हो चुका है। इस बार हल्के हाथों से एक कलाई के सहारे मोड़ दिया, खूबसूरत चीकी सिंगल जिसको कहा जाना चाहिए। एक रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ चौंतीस रन, बत्तीस गेंदों के ऊपर आठ रन। आ, इस बार गति परिवर्तन करने की कोशिश, हल्की सी अपील जरूर हुई थी लेकिन उत्साह में ज्यादा विश्वास में कम। स्कोर रुका हुआ चौंतीस रन। ओवर की समाप्ति हुई, तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्कोर है थर्टी फोर रन, चौंतीस रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर। पहली गेंद, यस, यहां पर पांच की पारी समाप्ति, लगने वाला तीसरा झटका। अगला मुकाबला लीलापुर लायंस के कप्तान मनन पटेल, जिन्होंने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है।
इस बार दिशा से भटके वाइड करार, अतिरिक्त रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 35 35 रन। पारी का ये चौथा ओवर जारी है, जीत के लिए 7 रनों की जरूरत है।
आनंद खाधું આનંદભાઈ. આનંદ ભાઈ બી આનંદ ખાય એમ ને.
और इस बार हल्के हाथों से जेंटली पुश किया है, देखना वहां पर फ्लिक शॉट जिसको कहा जाना चाहिए। गेंद जा रही है सीमा रेखा पर, अमित के बल्ले से निकलने वाला ये पहला चौका।
जीतने के लिए तीन।
जीत के लिए सिर्फ 3 रनों की जरूरत है यहां पर। ये मुकाबला जीतने के लिए जय पाटीदार सादकपुर 11 को।
बस बस बस, thank you.
और इस बार गेंद हवा में, फील्डर जिन्होंने कोई गलती नहीं की, एक सेफ हैंड कैच लिया वहां पर। लगने वाला चौथा झटका, अमित आउट होकर पेविलियन। नए बल्लेबाज के रूप में प्रतीक पटेल का आगमन हुआ है। जीत के लिए 3 रनों की जरूरत यहाँ पर। विक्की पटेल जो कि अपने स्पेल में पहले ओवर में 2 विकेट चटका चुके हैं। और इस बार, अ, पुश करने की कोशिश वहां पर, रन आउट का मौका, देखना वहां पर एक और झटका, एक और झटका लगने वाला ये पांचवा झटका। प्रतीक पटेल जो कि दुर्भाग्यवश रन आउट होकर पेविलियन बिना कोई खाता खोले जल्दबाजी करने की कोशिश वहां पर। नए बल्लेबाज के रूप में यहां पर भूमिन पटेल का आगमन हुआ है। जीत के लिए अभी भी 3 रनों की जरूरत है। पारी का ये चौथा ओवर जारी है, 2 गेंद इस ओवर से आनी बाकी है।
और इस बार हल्के हाथों से कट कर दिया है, लेट कट, जानबूझकर खेला हुआ स्ट्रोक, गेंद जा रही है, अंपायर का इशारा चार रन। और ये मैच जो कि यहाँ पर जय पाटीदार सादकपुर इलेवन जिन्होंने पांच विकेट से जीत लिया है। कॉन्ग्रेचुलेशन जय पाटीदार सादकपुर इलेवन।
કેવું કેવું?
के मैन ऑफ द मैच, इस मैच के मैन ऑफ द मैच जिन्होंने दो ओवर कोई मेडन नहीं, आठ रन और तीन विकेट, जबकि बल्लेबाजी में आठ गेंदों के ऊपर दो चौके एक छक्का, सत्रह रन बनाकर मैन ऑफ द मैच खिताब पाने वाले तीसरी बार Bhavesh Patel man of the match. Akanksha hosiery की ओर से पांच सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर और एक ट्रॉफी इनाम के रूप में दी जाएगी।
तो यस, यहाँ से Lilapor Lions versus Just Rock 11 के बीच में मुकाबला खेला जाएगा। जस्ट रॉक के ट्वेल्थ मैन से निवेदन है कि यहाँ आपको उपस्थित होना है। तो आज भावेश पटेल छा चुके हैं इस ग्राउंड के ऊपर, तो आपका स्वागत है और वेल डन एंड कॉन्ग्रेचुलेसन। तीन मैचों में मैन ऑफ द मैच हुए भावेश पटेल। पहले मुकाबले में 67 रन बनाए थे, दो विकेट लिया था और दूसरे मुकाबले में चार सफलता हासिल की थी और तीसरे मुकाबले में तीन सफलता और सत्रह रन बनाए। Well done and congratulation Bhavesh Patel, बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस आपका चल रहा है। यही परफॉर्मेंस फाइनल दिन और फाइनल मोमेंट तक चले, ऐसी हम यहाँ से प्रार्थना करते हैं। राहुल भाई ट्वेल्थ मैन ने मोकलावजो, थैंक यू। तो इस बीच लीलापोर ने टॉस जीता और फील्ड करने का फैसला किया और बल्लेबाजी के ऊपर इनवाइट किया है जस रॉक वापी इलेवन। तो जस रॉक आपको जल्दी से अपने प्रारंभिक बल्लेबाज को भेजना है, समय को ध्यान में रखते हुए। समय अपना काम करता है, हमें अपना काम करना पड़ता है, ना ही तो हम समय से आगे जा सकते हैं, ना ही तो पीछे जा सकते हैं। तो इस टूर्नामेंट को सफल बनाने के लिए हमारी जो स्पॉन्सरशिप मिली हुई है अशोक भाई पटेल और अंकित भाई पटेल सादकपुर की ओर से हमें ट्रॉफी स्पॉन्सरशिप में मिली हुई है। बॉल के स्पॉन्सर की बात की जाए तो उंडा Dreamland, man of the match के स्पॉन्सर की बात की जाए तो यहाँ ट्रॉफी और वाउचर पाँच सौ रुपया Akanksha enterprise ladies and menswear Valsad की ओर से, डीजे साउंड के स्पॉन्सर मुकेश भाई, सुर सुरसागर ऑर्केस्ट्रा के प्रोपराइटर और हमारे ऑपरेटर है हिरन, प्रमुख मेडिकल और समाज के कमेटी मेंबर्स की ओर से हमें ग्यारह हजार रुपया मिला हुआ है। श्री मितेश भाई जोशी की ओर से पाँच हजार एक सौ रुपया मिला है। तो उस प्रकार से हमारे स्पॉन्सर की जो सूची है बढ़ती हुई, इस टूर्नामेंट का जो पर्पस है वो एक ही है कि लोगों की सेवा करना। अन्नदान महादान का एक कुंभ मेला चल रहा है। यहाँ पे हमारे अनाथालय जो है सुकेश में, वहाँ 91 बच्चे हैं, उसको अनाज दिया जाएगा। इधर से जो भी जमा राशि बचेगी तो जो कोई साथ और सहकार देना चाहता है वो सपोर्ट कर सकता है। हमारे कमेटी मेंबर्स को मिलने के बाद आप कांटेक्ट कर सकते हो। कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए वो भी आपको मिलेगी। सबका साथ सबका विकास। Thank you. तो फिर से लेके चलता हूं ग्राउंड के ऊपर।
तो इस बीच हल्के हाथों से खेला कवर की दिशा में, पीछे खिलाड़ी थी बाउंड लाइन के ऊपर जब तक फील्ड किया जाए और थ्रो किया जाए गेंदबाज की और सिंगल रन पूरा किया। सिंगल के साथ यहाँ से अकाउंट ओपन हुआ। आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा। पहली गेंद के ऊपर single run. Lilapor Lions versus Just Rock Vapi के बीच में खेला जाने वाला ये मुकाबला। प्रजय पटेल आज बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा है। प्रजय पटेल की बात की जाए तो दो half century back to back लगाए दो मैचों में। अब ये तीसरा मुकाबला है। देखिए इस बार चॉप किया और पीछे खिलाड़ी, यस यहाँ पे खिलाड़ी थोड़े से बैकफुट पर गए, एक हाथ से कैच करने का प्रयास किया लेकिन कैच ड्रॉप हुआ। कैच ड्रॉप मैच ड्रॉप ऐसा हमारे क्रिकेट पंडित बताते हैं, लेकिन इसमें क्या होगा वो तो आने वाला समय बताएगा। फिलहाल यहाँ शुरुआत हुई है, पावर प्ले का पहला ओवर प्रगति के ऊपर है। बहुत अच्छी गेंद, इस बीच उल्टा बल्ला चलाया, अपने ही माया जाल में फंसे और बनी तो बनी नहीं तो सिंगम का गनी, उस प्रकार का शॉट था ये और सीधी विकेट कीपर के पास, कोई रन नहीं, कोई क्षति नहीं, डॉट गेंद। देखिए इस बीच बल्ले से बहुत तेजी के साथ आवाज निकली थी, ध्वनि निकली थी, लेकिन वहां से सिंगल रन मिला और सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर जरूर बढ़ोतरी होगी। यहां से ओवर की बात की जाए तो पावर प्ले का पहला ओवर प्रगति के ऊपर है और स्कोर कार्ड के ऊपर तीन रन बने हैं। इस बीच फील्ड किया जाए, शॉर्ट स्क्वायर के ऊपर हल्का सा मिसफील्ड हुआ और दूसरे के लिए पलटवार किया, पहला रन पूरा किया। पहला लेना चाहते थे लेकिन वापस किया था, उसके बाद वापस प्लान किया, मतलब एक रन। चार रन हुए स्कोर कार्ड के ऊपर जस्ट रॉक वापी इलेवन। देखिए इस बीच अच्छा शॉट और सीधा कमेंट्री बॉक्स के पास स्वागत हुआ है इस शॉट का और दोनों हाथ खड़े किए हमारे सर ने और सिक्सर अनाउंस किया। अब छह के साथ दो डिजिट में स्कोर दस रन। पावर प्ले का पहला ओवर समाप्त हुआ और स्कोर कार्ड के ऊपर दस रन बने। तो अभी अभी मैंने फिलहाल स्पॉन्सर के बारे में बता रहा था, तो अभी अभी यहां से एक बहुत ही बेहतरीन अनाउंस होने जा रहा है, सबको सुनना पड़ेगा, सबको उसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। अभी मैंने बताया कि ये जो यज्ञ है, ये जो हवन चल रहा है, अन्नदान महादान, तो इक्यानवे बच्चे हैं। तो अभी अभी यूएसए से कॉल आया है हमारे आयोजक के पास, वो इक्यानवे बच्चों के लिए टी शर्ट देने का स्पॉन्सरशिप मिल चुकी है हमें। तो हमारे स्पॉन्सर का तहे दिल से तालियों के साथ स्वागत किया जा रहा है यहाँ पे। इसे कहते हैं सफलता, इसे कहते हैं पाटीदारों वाला टूर्नामेंट, इसे कहते हैं प्रमुख कैटरर्स वाला कप, इसे कहते हैं DZCA पर चलने वाला पाटीदारों वाला मुकाबला।
लोग यहाँ सुकून ढूंढते हैं, सुकून के लिए मंदिर में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं और हिल स्टेशन के ऊपर जाते हैं। एक बार DZCA क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर आइए, यहाँ माहौल देखिए तो आपको पता चलेगा कि किस प्रकार का माहौल चल रहा है। तो सर ये जो यज्ञ है या सेवा के लिए, तो वो लाइन जो हो उसको खत्म करनी पड़ती है। Thank you. तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, लेकिन हम आयोजक की भी रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, जो बताते हैं वो बताना पड़ता है। तो इस बीच डाउन द ग्राउंड खेला, पीछे खिलाड़ी है यहाँ पे, जब तक फील्ड किया जाए और थ्रो किया जाए, यहाँ से रन पूरा किया था। तो इस बीच होमियर सर जो बात बताने की रहती है वो बतानी पड़ेगी, हमारे आयोजक बता रहे हैं, उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। आपको थोड़ी सी तकलीफ हुई, लेकिन टूर्नामेंट का पर्पस है उसको क्लियर करना, इसके लिए आयोजक बताते हैं वो बताया मैंने। Thank you. इस बीच सामने खेला है, पीछे खिलाड़ी और सीधा बाउंड लाइन के बाहर गेंद चली गई छह रन के लिए। बहुत ही बेहतरीन सिक्सर, सीधा यहाँ कमेंट्री बॉक्स का स्वागत हुआ और छह के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर जरूर बढ़ोतरी होगी। यहां से छह के साथ सत्रह run without loss, just rock Vapi. Yes, इस पे फ्लिक किया, देखिए यहां गेंद चली गई सीधी मिड विकेट के ऊपर। इसे कहते हैं नजाकत, इसे कहते हैं ताकत वाला शॉट। तो इस बीच तेईस रन स्कोर कार्ड के ऊपर पावर प्ले का दूसरा ओवर। देखिए इस बार एक और स्टैंड एंड डिलीवर, दो डाला इस बार सर्फ एक्सल के साथ। इस ओवर में तीन सिक्सर जड़ दिए यहां पे ताबड़तोड़ ताले बालाजी टेट के साथ और निरमा के साथ, सर्फ एक्सल के साथ दो डाला प्रिंस को इस बीच ताबड़तोड़ सिक्सर। इस बीच टॉप एज दिया है, पीछे खिलाड़ी यहां मिड ऑफ के ऊपर और अच्छा कैच लगने वाला ये यहाँ पे झटका। तो इस बीच यहाँ पे उनतीस रन के ऊपर जस रकर को लगने वाला पहला झटका। बहुत ही बेहतरीन यहाँ से गेंदबाजी और इस बीच सफलता दिलवाई।
पावर प्ले के दो ओवर खत्म हुए स्कोर कार्ड के ऊपर 29 रन बने एक विकेट के नुकसान के बाद। पिछले ओवर में 19 रन आए, बहुत ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी देखने को मिली, एक सफलता जरूर मिले लेकिन 19 रन। अब स्कोर कार्ड के ऊपर देखा जाए तो 29 रन, एक विकेट, पावर प्ले खत्म हो चुका है। फील्डिंग डिसीजन खुल जाएगा यहाँ से। थर्टी सर्कल के अंदर चार खिलाड़ी और डीप बाउंड लाइन के ऊपर पांच खिलाड़ी। गेंदबाज तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर मनन पटेल। इस बीच जगह बनाई, क्रीज की गहराई का इस्तेमाल किया और मिड विकेट स्क्वायर के बीच में सीधे यहां से जस रॉक के डगआउट के पास अच्छे रन। प्रजय पटेल के बल्ले से निकलने वाला सिक्सर। तो इस बीच यहां से 35 के ऊपर स्कोर पहुंच चुका है। मनन पटेल ने पहला ओवर किया था, 10 रन दिए थे, कोई सफलता हासिल नहीं की थी। इस बीच तीसरे ओवर की शुरुआत में सिक्सर के साथ प्रजय ने स्वागत किया है। प्रजय के बल्ले से निकलने वाला इस इनिंग का पहला सिक्सर और उसके निजी सिक्सर की बात कर रहा हूं। इस बीच डाउन द ग्राउंड खेला, शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर खिलाड़ी है, रन नहीं मिलेगा। इस बीच डॉट गेंद, कोई रन नहीं, कोई एक्सट्रा नहीं। मनन पटेल तैयार वापस अपने Bowling मार्क के ऊपर। 35 रन स्कोर कार्ड के ऊपर एक विकेट के नुकसान के बाद जस रॉकर्स 11 बना। अच्छा शॉट सीधे बल्ले से सीधा इस बीच, लेकिन यहाँ पे अच्छा फील्ड किया और फील्ड करने के बाद जब तक थ्रो किया जाए एक रन पूरा किया था। अब सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 36 रन। यहां चौका जाने वाला था, 3 रन बचाए अपने फील्ड के लिए, टीम के लिए बहुत अच्छा फील्डिंग परफॉर्मेंस मानना पड़ेगा। देखिए इस बार आड़े बल्ले से सीधा घसीटा और 6 रन, बहुत ही बेहतरीन शॉट, 6 के साथ 42 रन।
इस बीच यहाँ कैच का साउंड जरूर आया था, लेकिन अगेन नॉकआउट बाउंस के ऊपर बाउंड्री लाइन के बाहर चार रन के लिए। यहाँ वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर चौका मिलेगा और चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर छियालीस रन एक विकेट के नुकसान के बाद जस रॉक और वापी इलेवन। अब गेंदबाज तैयार। देखिए इस बार फुल टॉस गेंद थी, बल्ला जरूर चलाया लेकिन नो मैन लैंड में टप्पा खाई। या प्री प्लानिंग खेला गया था शॉट, यहाँ जो खिलाड़ी नहीं रहता वहां टप्पा खाई और इस बीच रन पूरा किया। अब सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 47 loss of the one wicket, third over incomplete. सैंतालीस रन एक विकेट तीन ओवर, तीन ओवर समाप्त हो चुके हैं। करंट रन रेट की बात की जाए तो साढ़े पंद्रह का चलता हुआ यहां से प्रजय दस रन और चिराग ग्यारह रन।
નીરવ ને
मनन ने दो ओवर किए और अट्ठाईस रन दिए, कोई सफलता नहीं। बहुत अच्छी गेंद थी इस बार ऑफ स्टंप के ऊपर, थोड़ी सी बाहर, दिशा खराब थी, टप्पा बहुत ही बेहतरीन था, गुडलैंड स्पॉट के ऊपर टप्पा खाई थी और वाइड करार दिया गया तो एक अतिरिक्त के साथ अड़तालीस रन एक विकेट के नुकसान के बाद। अच्छा शॉट इस बीच यहां से एक और चौका मिलेगा। टप्पा खाने के बाद यहां निविया हैवी वेट बॉल है, टप्पा खाने के बाद बाउंस मिल रहा है। जिस प्रकार से वो मूवी का गाना है ना, उड़ी उड़ी जाए, उसी प्रकार से गेंद टप्पा खाने के बाद थोड़ा सा बाउंस मिल रहा है और खिलाड़ी को फील करने से थोड़ी सी तकलीफ महसूस करते हुए दो बार ऐसा हुआ और दो चौके गए। इस बीच पीछे खिलाड़ी है, टॉप लिया था और काउ कॉर्नर के ऊपर कोई गलती नहीं की। वहां पे चिराग आउट होने के बाद वापस पेविलियन की ओर पंद्रह रन बनाकर पांच गेंदों के ऊपर।
अब नए बैटर्स के रूप में कृणाल ने प्रस्थान कर लिया है। यहाँ पे दो विकेट चले गए हैं 52 के ऊपर जस्ट रॉकर वापी 11। देखिए इस बीच ऑन साइड के ऊपर जमीन के सहारे खेला, अलंग द ग्राउंड, पीछे खिलाड़ी जब तक फील्ड किया जाए सिंगल रन सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर तिरपन रन दो विकेट के नुकसान के बाद चौथे ओवर की शुरुआत हो चुकी है। और यहां से देखा जाए तो तीन आसारिया तीन गेंद हो चुके हैं चौथे ओवर की। अब नीरव तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर। एक अच्छी नफीतुली अब तक गेंदबाजी, छह रन दिए और एक सफलता उसके नाम के ऊपर है इस ओवर में। पिंटू विकेट कीपर के रूप में काफी डीप खड़े हुए हैं प्रजय स्ट्राइक के ऊपर। देखिए शॉट की नजाकत देखिए, उसके ही बेहतरीन यहाँ पे कैच करने का प्रयास किया लेकिन कैच ड्रॉप हुआ। सीधा सामने खिलाड़ी को ढूंढ लिया था इस बीच गेंद ने, मगर कैच ड्रॉप हुआ। देखिए उसी दिशा में खेला इस बीच यहाँ पे खिलाड़ी, लेकिन झुके ड्राइव किया लेकिन गेंद चली गई बाउंड लाइन के बाहर। वहां पे हमारे इंपैक्ट पे खिलाड़ी भी थे लेकिन गेंद बाउंड लाइन के बाहर। अच्छा शॉट इस बीच सामने स्टैंड एंड डिलीवर, कड़क बेधड़क सिक्सर और छह के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 63 रन, तिरसठ रन बन चुके हैं। बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी। चार ओवर की समाप्ति हुई, स्कोर कार्ड के ऊपर 63 रन बने दो विकेट के नुकसान के बाद। साढ़े पंद्रह का करंट रन रेट चलता हुआ या प्रजय 20 के ऊपर पहुंच चुके हैं। नीरव ने एक ओवर किया, 16 रन दिए, एक सफलता। अब आने वाली कमेंट्री के लिए कमेंट्री बॉक्स में सरफराज माकड़ा का स्वागत है।
शुक्रिया सती कमेटी ने चार ओवर की समाप्ति, तिरसठ रन दो विकेट का नुकसान के ऊपर गेंदबाजी के ऊपर अब शामिल किया गया गेंदबाज मितेश पटेल।
ऑन साइड के क्षेत्र में खेला, पीछे फील्डर तैनात है, वन बाउंस गेंद को घेर क्या स्ट्राइक मिली है प्रजय को, वेरी फर्स्ट बॉल स्ट्राइक मिली है। प्रजय पटेल की बात की जाए तो नौ गेंदों का सामना किया, बीस के नीचे स्कोर के ऊपर खेल रहे, ज्यादा स्ट्राइक नहीं मिली है। पच्चीस गेंदों में से सिर्फ नौ गेंदें खेले हैं। कुणाल दो गेंदों में दो रन के ऊपर खेल रहे हैं। रन संख्या चौसठ रन। प्रजय की बात की जाए तो टूर्नामेंट के लीडिंग रन स्कोरर बन चुके हैं। पहले मैदान के ऊपर खड़े हैं, अच्छी पारी है खेली है, तीसरी मैच तीसरी अच्छी पारी। अभी तो देखा जाए तो स्ट्राइक रेट अच्छा। ऑन साइड के क्षेत्र में और एक मरतबा खेला है, मिड विकेट की दिशा में फील्डर तैनात है, दो दो बाउंस गेंद को गेदर किया, सिंगल से संतुष्ट, दो गेंदे दो सिंगल इस ओवर की अभी तक बात की जाए तो अच्छा ओवर घटता हुआ सफल करके ऑफसेट वाली गेंद को मिड विकेट की तरफ घसीटा था। विकेट कीपिंग की सेवा बजाते हुए पिंटू। हवा हवा में गेंद है, इनसाइड आउट शॉट खेला है, गेंद जा रही है बाउंड लाइन के बाहर, अंपायर का इशारा दोनों बाहर फैला की छह रन का छक्के के साथ रन संख्या जा पहुंची है इकहत्तर रन, इकहत्तर रन, इकहत्तर रन, इकहत्तर रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर, चार आश्चर्य तीन गेंदे। फील्डर है सीधी catch drop, home delivery parcel दिया था, एक तरफ हुआ दूसरी तरफ खाई थी, दोनों तरफ बचे। पहले कैच आउट के रूप में ड्रॉप किया गया, फिर रन आउट का भी मौका मिला था, फंसे थे रनिंग बिटवीन द विकेट में, दोनों तरफ बचे। किस्मत के घोड़े के ऊपर सवार है किस्मत। इस बीच बड़ा शॉट मिड विकेट दिशा में डाउन द ग्राउंड खेला, गेंद दिखी नहीं शायद, चौका देकर गई है और ये ब्लाइंड चौका कहा जाएगा फील्डर के हिसाब से। रन संख्या 76। इस मर्तबा एयरटेल स्पॉन्सर के रूप में नहीं है, पिछले साल था। ऑफसाइड के क्षेत्र में चांटा लग गया, हाथ खोलने का मौका दिया तो रूम दिया था, गोली की रफ्तार से tracer like a bullet went to the boundary line पर फोर रन, अस्सी, पांच ओवर अस्सी रन।
पांच ओवर की समाप्ति के बाद 80 रन, 16 रन प्रति ओवर रन बन रहे, पिटाई हो रही है। सर्फ एक्सेल टाइडर निरमा के साथ सभी गेंदबाजों को धोया जा रहा है। वक्त रात्रि का है लेकिन पिटाई हो रही है। 12 गेंदों में 29 के ऊपर प्रजय खेल रहे हैं। 4 गेंदों में 9 रन के ऊपर कृणाल स्ट्राइक के ऊपर है, नीरव गेंदबाजी के ऊपर। चली तो चली, मन चली तो कहां चली, तुझे नहीं जाना चाहिए था वहां चली, सनम बेवफा होकर 6 रन देकर चली। खूबसूरत सिक्सर। ऑनसाइड के क्षेत्र में खेला है, स्क्वेले के पीछे अंपायर तैनात है। ये जो पिछला वाला जो छक्के वाला डायलॉग था ना, हमारे तेजलाउस के one of the best commentator है, उनकी सुरीली आवाज की बात की जाए तो परिमल भाई तेजलाव से बिलोंग करते हैं, उनका ये डायलॉग था और हम उनको याद करेंगे। अच्छी कमेंटेटर। वाइड ने कहा क्या कैच लिया, क्या कैच लिया पिंटू भाई, कद काठी के हिसाब से डाई लगाना मुश्किल, लेकिन डाई भी लगाई, कैच को गेदर भी किया और डेंजर मैन को पेविलियन भेजा। आखिरकार Prajay back to the pavilion. दो सौ इक्यालीस की स्ट्राइक रेट के साथ 13 गेंदों में 29 रन बनाकर back to the pavilion. Wicket number तीसरा। डीजे करण पटेल स्ट्राइक के ऊपर, क्रॉस बैट शॉट खेला, पीछे फील्डर तैनात है, पटकी हुई गेंद थी, ऑन सेट के क्षेत्रों में खेला, स्क्वेयर अंपायर के पीछे से सिंगल निकाला, अकाउंट ओपन किया, वेरी फर्स्ट बॉल, रन संख्या 88 रन, 3 विकेट के नुकसान के ऊपर। छठा ओवर जारी है, 2 गेंदे बाकी है, 8 रन देकर सफलता निकाली है इस ओवर में। और जैसे वैसे फ्लिक शॉट, नजाकत भरा शॉट था, डाउन द ग्राउंड खेला, सिंगल के साथ रन संख्या 89। खूबसूरत कैच लिया गया था, ये देखिए स्क्रीन के ऊपर। ऊपर वाली गेंद थी, बल्ला टेढ़ा किया था, सीधे बल्ले से खेलते तो नतीजा कुछ अलग हो सकता था। आखिरकार डॉट बॉल के साथ इस ओवर को खत्म किया। 6 ओवर की समाप्ति के बाद रन संख्या 89।
नवासी रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। बारह गेंदों का खेल बाकी है। जस रॉक वापी बहुत ही महत्वपूर्ण मुकाबला खेल रही, इनके लिए इस मुकाबले को जीतना जरूरी है। अगर यहां से इस मुकाबले को जीत लिया तो ये क्वालिफाई कर जाएगी, क्योंकि बोदलाई एक मुकाबला जीती है, लीलापुर एक भी मुकाबला जीती नहीं है, इनके लिए भी आखिरी मुकाबला है। और जस रॉक्स वापी भी एक मुकाबला जीती है। तीनों मुकाबले जीतकर जय पाटीदार सादकपुर टेबल पॉइंट के ऊपर पहले नंबर पर है। पटकेंगे तो यहां पर पड़ेंगे फटके, उड़वला पठवला सटकार दाखवला कड़क बेधड़क सिक्सर। रन संख्या 95। लीजिए Bowler दीपक भाई कंफर्म कीजिए।
हाँ, रुद्र, रुद्र।
रुद्रा यस सन ऑफ दीपक भाई। वाइडिश रेखा लेग स्टंप के बाहर गेंद थी, छोटे कद के अंपायर जीतू पटेल की ओर से वाइड का इशारा। एक अतिरिक्त रनों के साथ रन संख्या 96। 96। आ बेल मुझे मार, पटकेंगे तो यहाँ पर मिस्टर 360 देखने को मिलेगा। एबी डिविलियर्स को याद करेंगे। और एक सिक्सर जहां से प्रजय ने खत्म किया वहां से कुणाल ने शुरुआत कर दी है। आठ गेंदों में तेईस के ऊपर पहुंच चुके, सॉरी नौ गेंदों में उनतीस। डीजे ऑपरेटर सबकी ख्वाहिश पूरी करते हुए दोनों कप्तान स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। ये वाइड है, नो बॉल होगा शायद। यस इट इज। जीतू भाई का जितना हाथ है उतना हाथ फैलाया जीतू भाई ने। और नो बॉल, फ्री हिट, बड़ा शॉट का प्रयास रहेगा, बड़ा हिट, बहुत ऊंची बहुत लंबी, पीछे फील्डर है लेकिन सिर्फ देखते रह जाएंगे। फील्डर दर्शक, दर्शक फील्डर बनते हुए उड़ाया, अडकीने एक मोठा फटकार, चेंडू सीमारेषा बाहर, सहा धावा, षटकार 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 षटकार।
ये क्या है, कहा यस इट इज, दोनों अंपायर ने साथ में हाथ खड़े किए, नो बॉल है, कैच आउट नहीं है, यस इट इज, रन नहीं लिया, लिया है दूसरे की मांग है, रन आउट हो सकते हैं। फ्री हिट के ऊपर रन आउट वैलिड है, इस मर्तबा लिया है वापस से दो रन। ये मिसफील्ड है, क्या चौका है, देखना पड़ेगा। चौके का इशारा किया। स्पोर्टमैन स्पिरिट लीलापुर लायंस की टीम खेल रही है, लेकिन उनकी डगआउट से और से इशारा हुआ है कि मिसफील्ड का चौका है। ये पांच या छह काउंट किए जाएंगे। अंपायर सर, दोनों अंपायर सुनिश्चित करेंगे। पांच रन, नौ बॉल यानी कि कुल छह, बल्ले से पांच और एक नौ बॉल का छह रन काउंट किया जाएगा। एक सौ पंद्रह। इनसाइड आउट शॉर्ट कवर के ऊपर खेलने का प्रयास था। फ्री हिट थी, सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट की है। रन संख्या एक सौ सोलह रन है। सत्ताईस रन चार गेंदों में दे चुके, दो गेंदों में दो छक्के लगेंगे। टूर्नामेंट का महंगा ओवर बन सकता है। कल पैंतीस जड़े थे, वो लेजेंड वाला टूर्नामेंट था। आ, इस मर्तबा डॉट गेंद, आखिरकार दर्शन करवाए पिंटू भाई को गेंद का। आती नहीं थी गेंद, बहुत समय हो गया था, दर्शन हुआ है। लोअर फुलटॉस गेंद थी, बल्ले का निचला हिस्सा लगा, जमीन को छूने के बाद कीपर के दस्तानों में के दौड़, आखिरी दो गेंदें दौड़ फेंक कर खत्म किया इस ओवर को। सत्ताईस रन दिए इस ओवर में, सात ओवर की समाप्ति, एक सौ सोलह रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। जस रॉक्स वापी इलेवन। आखिरी छह गेंदें बाकी है, कप्तान कौन से गेंदबाज को बुलाते ही देखना पड़ेगा। वैसे आज के दिन का आखिरी मुकाबला भी है, इसके बाद चार चार ओवर राजभाई और जीतू भाई के रहेंगे, जो उसके बाद मेरी बारी नहीं आएगी। ये मेरा आखिरी दिन है, कल से सूरत कमेंट्री है, तो मैं ऑर्गेनाइजर कमेटी की ओर से बहुत ढेर सारी शुक्रिया अदा करता हूँ कि और पाटीदार समाज की ओर से कि जिन्होंने इस मैदान के ऊपर मुझे बुलाया, कमेंट्री के लिए न्योता दिया, तो बहुत बहुत आभारी रहूँगा। मेरी आवाज़ इन प्लेयरों तक पहुँचाई, सभी लोगों तक पहुँचाई, यूएसए तक पहुँचाई। तो मैं एज अ कमेंटेटर सरफराज माकड़ा, खास करके पंकित भाई और रसिक भाई और जिन जिन लोगों ने कमेटी मेंबर है, जिन्होंने मुझे सहयोग दिया है, जिन्होंने मुझे बुलाया इस टूर्नामेंट के लिए, ऑर्गेनाइजर कमेटी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और कहीं वापस मौका मिलेगा तो फिर वापस मिलेंगे, वही दुआ के साथ आज ख़त्म करेंगे। आखिरी छह गेंदें बाकी है, एक सौ सोलह रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर।
पटकेंगी गेंद तो यहाँ पर छक्का देखने को मिलेगा। सीधे पीछे फील्डर है, कैच किया फील्डर ने, दर्शक ने खूबसूरत कैच लिया गया। एक छक्के के साथ रन संख्या 122 रन, बड़ा स्कोर खड़ा करता है। टूर्नामेंट का हाईएस्ट स्कोर 132 है, 122 बन चुके हैं जस रॉक्स वापी के। क्रॉस बैट है, सीधा छक्का है या सीरीज कड़क बेधड़क उडवला पाठवला षटकार दाखवला। पुराने प्लेयर रॉबिन सिंह ऐसा खेला करते थे। क्रॉस बैट है, सीधा छक्का और उड़ाया। तीन गेंदे तीन सिक्सर। इस ओवर की बात की जाए तो कुल मिलाकर टूर्नामेंट का हाईएस्ट स्कोर बन चुका है 134 रन। चौथी गेंद है, गैप में खेला, वन बाउंस चौका है, नहीं सिंगल है, और सिंगल के साथ 135 रन और 14 गेंदों में 40 के ऊपर कुणाल खेल रहे हैं, उनको स्ट्राइक दी है करण ने। करण ने भी बहती गंगा में हाथ धोए। बड़ा हिट, छक्का है, बल्ले की आवाज से जो साउंड निकला था ना, साउंड को इंग्लिश में ध्वनि कहते हैं और ध्वनि का रासायनिक सूत्र है E is equal to M C square, Albert Einstein. और उसी अंदाज में गेंद टक करके निकल गए 6 रन के लिए। छक्की के साथ रन संख्या 141 रन। दो गेंदे बाकी है, सॉरी एक गेंद है, 141। आह, फ्लिक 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 सिक्सर, 5 छक्के इस ओवर से। एक सौ, एक सौ सड़तालीस, वन फोर्टी सेवन बने और 50 रन बनाकर गए। 16 गेंदों में 52 रन की पारी के लिए 147 टूर्नामेंट का हाईएस्ट स्कोर जड़ा है लीलापुर लायंस को। जस रॉक्स वापी ने 148 का टारगेट दिया है चेस करने के लिए। लीलापुर लायंस पिंटू भाई का बल्ला चला नहीं है, जो लेजेंड Cricketer है उनका बल्ला नहीं चला, मेन आइकॉन प्लेयर का बल्ला नहीं चला। लीलापुर लायंस का दबदबा इस टूर्नामेंट में देखने को नहीं मिला। बहुत सारी जगह पर क्वालिफाई होकर आखिरी दिन खेलने को मिल, देखती है लीलापुर लायंस की टीम है। दो तीन जगह पर चैंपियन भी हुई, जैसे संजय पंप मैदान के ऊपर दो मरतबा चैंपियन हुई है और इसी मैदान के ऊपर पिछले साल रनर्स अप टीम थी और इस मर्तबा खास कुछ घटा नहीं है। क्या जीत के साथ खत्म करेंगी या बड़े हार के साथ टूर्नामेंट से अलविदा कहेगी, वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल मैं सरफराज माकड़ा, सभी दर्शकों का, ऑर्गेनाइजर कमेटी का, ऑफिशियल पैनल का, जिन जिन लोगों ने सहयोग दिया है, मुझे आमंत्रित किया है, सबका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। Thank you once again and tata bye bye. अगले टूर्नामेंट में कहीं और मिलेंगे और आने वाली तीन दिनों के लिए जो भी टीमें होगी सबको बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं के साथ अलविदा। कल से जीतू भाई और राज भाई दिखेंगे। Thank you, thank you, thank you.
है होमयार कासट सर की ओर से जीत के लिए एक सौ अड़-, पहली गेंद हवा में, फील्डर जिन्होंने कोई गलती नहीं की। पिंटू भाई का बल्ला आज इस मैच में भी खामोश रहा। पिछली मैच में भी पहली गेंद के ऊपर आउट होकर पेविलियन, इस मैच में वापस वही रिप्ले। लीलापुर लायंस को लगने वाला है ये पहला झटका।
वन डाउन बल्लेबाज के रूप में यहाँ पर नीरव का आगमन हुआ है। जीत के लिए 148, 148। इस बार हल्के हाथों से जेंटली पुश किया है वहां पर। शॉर्टिश कवर की दिशा में खिलाड़ी रोहन खड़े थे वहां पर। जब तक फील्डर फील्ड करे तब तक एक रन चुरा लिया। एक रन के साथ नीरव जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की, स्कोर बढ़ता हुआ एक रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। आ, इस बार कुछ आवाज जरूर आई थी वहां पर। विकेट कीपर ने प्रयास अच्छा किया था, ये कैच होना चाहिए था। प्रजय थोड़े से नाखुश वहां पर। स्कोर रुका हुआ एक रन। और इस बार जमीन के समान अंडर स्ट्रोक खेलने की कोशिश है, हाफ स्टॉप किया था वहां पर। मिड ऑफ के खिलाड़ी जिन्होंने पैर से गेंद को रोका, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा इन एक रन के साथ। यहाँ पर मनन पटेल जिन्होंने अपने अकाउंट की शुरुआत की, स्कोर बढ़ता हुआ दो रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये पहला ओवर जारी, काफी अच्छी और नियंत्रित गेंदबाजी। आ, इस बार टॉप शॉट, कड़क शॉट, पहले बाउंड के बाद गेंद सीमा रेखा पार, डीप एक्स्ट्रा कवर के ऊपर। फील्डिंग रिस्ट्रिक्शन का जो फायदा है वो उठाया वहां पर। नीरव के बल्ले से निकलने वाला ये पहला चौका। स्कोर बढ़ता हुआ छह रन। कल जो कि यहां पर एक बजे मुकाबला स्टार्ट होगा, रिपोर्टिंग टाइम साढ़े बारह बजे। इस बार जो कि प्रोटेक्शन जरूर है रोहन के रूप में, डीप एक्स्ट्रा कवर की दिशा में पहले बाउंस के बाद फील्डर जिन्होंने फील्ड की, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। स्कोर बढ़ता हुआ सात रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पहले ओवर की समाप्ति हो चुकी है। कल जो कि यहाँ पर शार्प एक बजे मुकाबला शुरू होगा। दोनों टीम के कप्तान, पहली मैच जो है दोनों टीम के कप्तान से गुजारिश है, साढ़े बारह बजे रिपोर्टिंग टाइम है।
Sumit, Sumit ને સુમિત જ ને? Bowler કોટ બિહાઇન્ડ થયો. આઉટ થઈ ગયો.
धीमी शुरुआत यहाँ पर, स्कोर है सात रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। लीलापुर लायंस जो कि डगआउट में थोड़ा सा सन्नाटा छाया हुआ है। आ, इस बार गेंद हवा में। आ, यस, यहाँ पर फील्डर जिन्होंने प्रयास किया था, लेकिन पहला सिक्सर यहाँ पर डरसिल के बल्ले से निकलने वाला, ये पहला सिक्सर। स्कोर बढ़ता हुआ थर्टीन तेरह रन। आ, इस बार शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक खेल दिया है, गेंद जा रही है सीमा रेखा की और अंपायर का फैसले का इंतजार रहेगा। यस, यहाँ पर पहले बाउंस के बाद, यस पहले बाउंस के बाद गेंद सीमा रेखा पार, अंपायर का इशारा चार रन, स्कोर बढ़ता हुआ सत्रह रन। एक और, एक और इस बार जो कि डीप फाइन लेग की दिशा में अंपायर का इशारा छह रन। दर्शिल का बल्ला आग उगल रहा है।
स्कोर बढ़ता हुआ 23 रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। काफी अच्छी इस ओवर से बल्लेबाजी, चार गेंदों के ऊपर 16 रन आ चुके हैं। पहली गेंद के ऊपर विकेट जरूर मिला था, लेकिन आ, इस बार जो कि जड़ में डालने का प्रयास, हल्की सी अपील जरूर हुई थी, लेकिन उत्साह में ज्यादा विश्वास में कम। बिंडी गेंद वापसी करने की कोशिश वहां पर सुमित पटेल के द्वारा। स्कोर रुका हुआ 23 रन दो विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये दूसरा ओवर जारी है। हाँ, इस बार इनसाइड आउट, इनसाइड आउट गेंद जो कि यहां पर पहले बाउंस के बाद सीमा रेखा पार। इन चार रनों के साथ अब स्कोर बढ़ता हुआ 27 रन। आने वाली 36 गेंदों के ऊपर 121 रनों की जरूरत। फील्डिंग रिस्ट्रिक्शन का समय समाप्त हो चुका है। दो ओवर में 27 रन बना लिए है यहां पर लीलापोर लायंस है जिन्होंने। गेंदबाजी के ऊपर एक बार फिर से खुद कप्तान प्रजय पटेल अपने स्पेल का दूसरा अपनी टीम के लिए तीसरा ओवर लेकर कमेंट्री बॉक्स एंड से गेंदबाजी करेंगे। पहले ओवर में सात रन लेकर एक बड़ी सफलता उन्होंने पिंटू को पेवेलियन की राह दिखाई थी। पहली गेंद बल्ले का टॉप एज जरूर लगा था वहां पर, विकेट कीपर को बीट किया, लेकिन शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर जो खिलाड़ी थे काफी अच्छी फील्डिंग वहां पर, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश वहां पर। रिक्वायर्ड रन रेट जो है प्रति ओवर बीस रन के हिसाब से बल्लेबाजी करनी होगी। हाँ, इस बार गेंद हवा में नो मैंस लैंड में पहले बाउंस के बाद गेंद जो कि यहाँ पर सुमित को बीट करती हुई, सुमित जो कि लंबे कट के खिलाड़ी है लेकिन उनको भी बीट किया वहां पर। ये जो निविया हैवी गेंद है टप्पा खाने के बाद बहुत ही उछ-, उछाल लेती है। चार रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ थर्टी टू बत्तीस रन। आ, इस बार फॉलो थ्रू में एक अच्छा प्रयास किया था, अपने ही फॉलो थ्रू में कैच लेना इतना आसान नहीं होता है। स्कोर रुका हुआ थर्टी टू रन बत्तीस रन। पारी का ये तीसरा ओवर जारी है। जहां तक प्रजय की बात करें तो काफी अच्छी नियंत्रित गेंदबाजी, अभी तक नौ गेंद के ऊपर बारह रन खर्च किए हैं। हाँ, इस बार उड़ाया, उड़ाया जाएगी आधा दर्जन रन देकर। यस, यहां पर डरसील के बल्ले से निकलने वाला एक और बड़ा सिक्सर।
हाँ, इस बार शॉर्ट आर्म पुल स्ट्रोक खेल लिया है, फील्डर मात्र दर्शक बनकर रह जाएंगे। लगातार बैक टू बैक दूसरा सिक्सर। क्या बल्लेबाजी यहां पर। स्कोर बढ़ता हुआ चौवालीस, फोर्टी फोर रन। काफी अच्छी बल्लेबाजी, नौ गेंदों के ऊपर छत्तीस रनों की निर्णायक पारी दर्शिल पटेल के द्वारा। इस बार सीधे बल्ले से देखना वहां पर लॉन्ग ऑन की दिशा में काफी अच्छी फील्डिंग वहां पर, सिर्फ एक रन से संतुष्ट करना पड़ेगा। स्ट्राइक को रोटेट करने की कोशिश वहां पर, एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ पैंतालीस। तीन ओवर की समाप्ति पर स्कोर है पैंतालीस रन। आने वाली तीस गेंदों के ऊपर एक सौ तीन रनों की जरूरत। रिक्वायर्ड रन रेट प्रति ओवर साढ़े बीस का। Shree Pramukh Caterers लीलापुर द्वारा आयोजित पाटीदार समाज cricket tournament day night tournament season two का आगाज हो रहा है। Shree Pramukh Caterers Cup दो हज़ार तेईस आज के दिन का ये आखिरी लीग मैच। कल जो कि यहाँ पर मुकाबला ठीक एक बजे शुरू होगा। दोनों टीम के कप्तान ध्यान दे, साढ़े बारह बजे रिपोर्टिंग टाइम है आपका।
Bowler કુણાલ કે કરણ?
गेंदबाजी में परिवर्तन, करण पटेल पहली गेंद के ऊपर स्वागत किया। यस, यहां पर बड़े सिक्सर के साथ दर्शिल पटेल का बल्ला बोल रहा है। स्कोर बढ़ता हुआ चीयर अप द फिफ्टी, इक्यावन रन। आ, इस बार जड़ में डाला, बदला ले लिया, ईंट का जवाब पत्थर से लगने वाला ये तीसरा झटका यहां पर, बहुत ही बड़ा झटका यहां पर। दर्शिल पटेल आउट। डीजे।
नए बल्लेबाज के रूप में प्रिंस आए हैं। पहली गेंद है जो कि यहाँ पर डॉट गेंद, स्कोर रुका हुआ 51, इक्यावन रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये चौथा ओवर जारी है। आ, इस बार सीधे बल्ले से कमेंट्री बॉक्स के ठीक बगल से गेंद जो कि out of the park, Prince के बल्ले से निकलने वाला ये कड़क। स्कोर बढ़ता हुआ 57 रन तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। तीन, अ, तीन ओवर चार गेंद हो चुकी है। और इस बार लोअर फुलटॉस गेंद बनाकर खेलने की कोशिश है डीप मिड विकेट की दिशा में। खिलाड़ी तैनात थे जब तक फील्डर फील्ड करे एक रन, इन एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 58 रन। रिक्वायर्ड रन रेट अब धीरे धीरे ऊपर चढ़ती हुई। कदमों का इस्तेमाल करके खेलना चाहते थे, बल्ले का अंदरूनी किनारा लिया, शॉर्ट फाइन लेग के फील्डर द्वारा हल्का सा फंबल हुआ, गेंद जा रही है सीमा रेखा की ओर। काफी अच्छा वहां पर बैकअप किया था वहां पर डीप थर्डमैन के फील्डर द्वारा दो रन चुरा लिए। इन दो रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ साठ सिक्सटी। चार ओवर की समाप्ति हो चुकी है, स्कोर है साठ सिक्सटी तीन विकेट के नुकसान के ऊपर। आने वाली 24 गेंदों के ऊपर 88 रन, प्रति ओवर 22 रन के हिसाब से बल्लेबाजी करनी होगी। अब आगे का आंखों देखा हाल सुनाने के लिए साथी और expert commentator voice from Tejlav Raj Chauhan sir ji.
सर आपका भी स्वागत है। यहाँ चार ओवर समाप्त हुए, साठ रन बने तीन विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस यह मैच को जीतने के लिए चौबीस गेंदों के ऊपर अठासी रन चाहिए। अब छोड़ बदल चुका है, हमारे सामने फारेन की ओर से गेंदबाजी की जाएगी। और अब तक देखा जाए तो यहाँ से सुमित ने एक ओवर किया, बीस रन दिए, एक सफलता, और करण ने एक ओवर किया, पंद्रह रन दिए, एक सफलता। अब रिक्वायर्ड रन रेट की बात की जाए तो बाईस रन चाहिए हर ओवर में मैच को जीतना है तो लीलापोर लायंस। फुल टॉस गेंद इस मैच सामने गेंदबाज के ऊपर से खेला, लेकिन पीछे खिलाड़ी कैच ड्रॉप हुआ और सिंगल रन पूरा किया। सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर इकसठ रन, इकसठ, तीन विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस वर्सेस यहाँ पे जस रॉक वापी इलेवन के बीच में खेला जाने वाला ये आज के दिन का लीग मैच का आखिरी मुकाबला। देखिए इस बार लेग स्टंप के ऊपर गेंद की हुक कर दिया और लॉन्ग लेग के ऊपर गेंद चली गई छह रन के लिए। बहुत अच्छा शॉट, बल्ले से छह रन की छाप लेके निकली। अब सुमित तैयार। देखिए इस बीच आगे आने के बाद बल्ले के ऊपर लेना चाहते रहे, लेकिन या पीछे जब तक फील्ड किया जाए और गेंद चली गई वहां से चार रन के लिए। दो खिलाड़ी ने ड्राइव भी किया लेकिन चौका मिला। बहुत अच्छा शॉट मनन पटेल के बल्ले से निकलने वाला एक और चौके के साथ इकहत्तर रन तीन विकेट के नुकसान के बाद चौदह के ऊपर बल्लेबाजी करता हुआ छह गेंदों के बाद मनन पटेल। देखिए इस बीच पूरी लंबाई के साथ ना आगे जाऊं ना पीछे जाऊं, जाऊं तो कहां जाऊं, उस प्रकार की गेंद थी ये वाली। और डाउन द ग्राउंड खेला सिंगल के साथ बहत्तर रन तीन विकेट के नुकसान के बाद लीलापोर लायंस। अभी से सेवेंटी सिक्स रन चाहिए ट्वेंटी गेंदों के ऊपर, बीस गेंद छिहत्तर रन। बल्ला चलाया इस बीच यहां से, लेकिन थ्रो भी हुआ, तब तक रन पूरा कर चुके थे दोनों बल्लेबाज। लेग बाई का इशारा हमारे मेन एम्पायर की भूमिका में जीतू पटेल सर, स्क्वायर लेग के ऊपर होमियर कासत सर, हमारे साथ कॉम बॉक्स में जहां बक्सर कमेंटर जीतू पटेल, सरफराज माकड़ा, आकाश गरणिया हमारे क्रिक हीरोज के scorer, YouTube operator Anand Patel, cameraman Jignesh.
बहुत अच्छा शॉट इस पर बैकफुट पर गए और वाइड यॉर्कर को एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से गेंद को भेजा बाउंड्री लाइन के बाहर। बेहतरीन शॉट और स्कोर कार्ड के ऊपर यहां से जरूर बढ़ोतरी होगी। एक अच्छा शॉट देखने को मिला मनन पटेल के बल्ले से, एक मैक्सिमम आता हुआ यहां से सिक्सर। अभी भी देखा जाए तो 18 गेंदों के ऊपर 69 रन, 18 बॉल्स और 69 रन, 23 का रिक्वायर रन रेट है हर ओवर में। अ, या सुमित ने 2 ओवर किए, 38 रन दिए, एक सफलता लीलापोर लायंस बल्लेबाजी के ऊपर। इस बीच पैरों के ऊपर अटैक किया था, गेंद हवा में है, खिलाड़ी गए लेकिन नहीं पहुंच पाए वहां तक। नो मैन लैंड में टप्पा खाई, तब तक एक रन। अब एक के साथ 80 रन 3 विकेट के नुकसान के बाद छठा ओवर प्रगति के ऊपर है। अब मनन पटेल 8 गेंदों के ऊपर 21 रन, 2 सिक्सर, एक चौका, टीम के कप्तान है मनन की बात की जाए तो। टॉप एज लिया, शॉर्ट फाइन लेके ऊपर चिराग, जिन्होंने कोई गलती नहीं की और इस बीच चिराग ने कैच किया। बहुत ही बेहतरीन एक अव्वल नंबर के खिलाड़ी माने जाते हैं, डेगाम कराया की ओर से बिलोंग करने वाले चिराग, जिन्होंने कोई गलती नहीं की। 17 नंबर की टी शर्ट लगाई और कैच किया। अच्छे बल्लेबाज को पेवेलियन का रास्ता दिखाया। 80 रन स्कोर कार्ड के ऊपर यहाँ छठा ओवर प्रगति के ऊपर है। गेंदबाज मितुल तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर। पिछली गेंद के ऊपर एक सफलता जरूर मिली और बहुत अच्छा कैच किया चिराग शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर।
રાવજી કયા બેટા બેટ્સમેન કોણ ભાઈ?
हल्के हाथों से इस बीच कवर की दिशा में गेंद को धकेला, वहां से सिंगल रन पूरा किया। कल 13 तारीख के रॉयल चैलेंज बोस्टन्स आपके प्लेइंग 11 कॉन्टैक्ट नंबर के साथ देना है। किंग 11 वांडरवेला और सोनवाड़ा इंडियंस और कमल टाइगर राबड़ा, चारों टीमों के कप्तान ऑनर से निवेदन है कि आपके प्लेइंग 11 और कॉन्टैक्ट नंबर के साथ। इस बीच गेंद आ रही है विकेट कीपर के पीछे, यहां से वाइड और चौका मिलेगा। वाइड और चौके के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर 5 रन की बढ़ोतरी होगी और 5 के साथ 86, 86 रन।
अब मितुल तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर दूर वाले छोर से।
બરોબર જીતુભાઈ જોઈ લે ને.
देखिए इस बीच एक्स्ट्रा कवर के ऊपर टारगेट किया है, खिलाड़ी गेंद के पीछे जा रहे हैं, लेकिन वहां जब तक बाउंड्री लाइन के ऊपर रोका जाए और थ्रो किया जाए, दो रन मुकम्मल किए अच्छे रनिंग के साथ। अब दो के साथ अठासी रन चार विकेट के नुकसान के बाद।
જો ને કમલની તો છે જ મારા.
चौदह गेंदों के ऊपर साठ रन चाहिए प्रिंस स्ट्राइक के ऊपर। बहुत अच्छा शॉट इस बीच में पॉइंट के ऊपर कैच ड्रॉप हुआ। अब प्रजय के और थ्रो किया जाए तब तक एक रन एक के साथ नवासी चार विकेट के नुकसान के बाद लीला पॉल लायंस वर्सेस जस रॉक वापी इलेवन के बीच में खेला जाने वाला ये लीग मैच का आज के दिन का आखिरी मुकाबला।
કમલના આવી ગયેલા છે.
બીજી કાલની ચાર કઈ છે તે જો ને.
जड़ वाली गेंद करने का प्रयास किया, जमीन के सहारे खेला, जब तक फील्ड किया जाए यहां से एक रन अच्छे रनिंग के साथ पूरा किया।
કોઈ બી બે બાકી
તન આરસીબી બાકી.
બીજું એક બાકી છે. આરસીબી ને બીજી કોઈ એક બાકી છે. સોનવાડા બાકી છે. બે જણ બાકી છે આરસીબી.
रॉयल चैलेंज बोस्टन्स और सोनवाड़ा इलेवन आपका प्लेइंग इलेवन कॉन्टैक्ट नंबर के साथ जमा करवाना है। क्रिक हीरोज के ऊपर कल यहाँ तकलीफ नहीं होनी चाहिए, सही टाइम के ऊपर मुकाबला शुरू करना है, तो इतना सहकार आपका चाहिए। Thank you, आपका आभार। बारह गेंदों के ऊपर अट्ठावन रन। देखिए इस बीच एक्स्ट्रा कवर को टारगेट किया, उसके ऊपर से गेंद जा रही है, लेकिन पीछे खिलाड़ी काफी दूर और चौका मिलेगा। बहुत ही बेहतरीन चौका बटोरा इस एक्स्ट्रा कवर के ऊपर और चौके के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ चौरानवे रन चार विकेट के नुकसान के बाद सातवां ओवर प्रगति के ऊपर है। अभी रिक्वायर्ड रन रेट की बात की जाए तो हर ओवर में उनतीस रन चाहिए। आने वाली गेंद और एक ओवर को पकड़ेंगे तो उनतीस रन बनाना है, एक ओवर में मैच जीतना है तो लीला पोल लायंस को। करण पटेल गेंदबाजी के ऊपर। देखिए एक और बैकफुट पंच किया है, पीछे खिलाड़ी extra cover deep bound line के ऊपर फील्ड किया, लंबे कद के खिलाड़ी जिन्होंने थ्रो किया गेंदबाज की और सिंगल रन, सिंगल के साथ स्कोर कार्ड के ऊपर पचानवे चार विकेट के नुकसान के बाद सातवां ओवर प्रगति के ऊपर है। अभी भी दस गेंदों के ऊपर तिरपन रन चाहिए। प्रजय विकेट कीपर के रूप में गेंद को गेदर किया, इस बीच कोई रन नहीं, कोई एक्सेप्ट नहीं, डॉट गेंद। बल्लेबाज खेलने का प्रयास किया था ऑफ स्टंप के ऊपर, लेकिन संपर्क हुआ नहीं।
કઈ જગ્યાએ?
इस बीच लॉन्ग ऑफ के ऊपर प्रहार किया है, पीछे खिलाड़ी इंटरेस्टेड है और अच्छा कैच, बहुत ही बेहतरीन कैच किया और लगने वाला विकेट नंबर पांचवा लीलापोर लायंस 95 के ऊपर पांचवा विकेट गया और विकेट करण पटेल के अकाउंट में। देखिए इस बीच ऑन साइड के ऊपर खेलना चाहते थे, गेंद चली गई पॉइंट की दिशा में, खिलाड़ी गेंद ढूंढ रहे थे ऑन साइड के ऊपर, प्लेटफॉर्म नंबर एक की गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर पांच के ऊपर और कोई रन नहीं, कोई अक्षर नहीं, डॉट गेंद। एक और अच्छी गेंद इस बीच सीधी विकेट कीपर के हाथों में, कोई रन नहीं, कोई अक्षर नहीं, डॉट गेंद। अब ओवर की समाप्ति की घोषणा की गई जीतू पटेल सर द्वारा और यहां से सात ओवर के बाद पंचानवे नाइन्टी फाइव रन बने। अब आने वाली छह गेंदों के ऊपर तिरपन रन चाहिए, छह गेंद तिरपन रन, છ બોલમાં ત્રેપન રન જોઈએ મેચ જીતવા માટે। डगआउट की ओर से चिराग के नाम का आवाज आ रहा है कि उसको ओवर देनी चाहिए, लेकिन फिलहाल शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर चिराग, विकेट कीपर के ऊपर प्रजय और गेंदबाजी के ऊपर जय। कल जय के पिताश्री भी यहाँ खेले थे शैलेश भाई चालीस प्लस वाली टूर्नामेंट में। डाउन द ग्राउंड खेला इस बीच वाइड लॉन्ग ऑन के ऊपर पीछे खिलाड़ी को तैनात किया था, जब तक थ्रो किया जाए एक सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट किया दोनों बल्लेबाजों ने और स्कोर आगे बढ़ता हुआ 96 रन, छियानवे रन पांच विकेट के नुकसान के बाद। 148 का पीछा करना है जिसमें से 96 बन चुके हैं, अभी भी 52 चाहिए। एक पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा किया था जिसका पीछा करती हुई यहां से लीलापोर लायंस।
ચાર જ બોલ છે બેહી
जय पटेल तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर, हेलीकॉप्टर उड़ाने का प्रयास किया लेकिन व्हाइट बॉल, एक अतिरिक्त रन और अतिरिक्त के साथ 97 loss of the five wicket, eight over in progress.
अब अजय तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर। देखिए इस बीच स्टंप आउट किया और विकेट मिला यहां से लगने वाला एक और झटका। હર્ષ પડારિયા ગ્રાઉન્ડ ઉપર હોય તો તમારા મમ્મી શ્રી ગેટ પર વેઇટ કરે છે। હર્ષ પડારિયા इस बीच यहां से बॉडी के साथ गेंद टकराई, डॉट गेंद, कोई रन नहीं, कोई एक्सट्रा नहीं। अभी भी इस ओवर की चार गेंद हो चुकी है, दो गेंद का खेल बाकी है। दो गेंदों के ऊपर इक्यावन रन चाहिए मैच को जीतने के लिए। जय तैयार अपने Bowling मार्क के ऊपर। इस बीच कवर की दिशा में हल्के हाथों से खेला, पीछे खिलाड़ी एक रन यहां से रनआउट का मौका जरूर बना था वहां पे और रनआउट भी किया प्रजय ने। अभी भी देखा जाए तो यहां से एक और विकेट का पतन हुआ। अब इस बीच डाउन द ग्राउंड खेला, लॉन्ग ऑन के ऊपर पीछे खिलाड़ी है, रन यहां से पूरा नहीं होगा, डॉट गेंद। तो इस बीच यहां से जस रॉकर्स ने ये मुकाबला जीत लिया है। बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला बल्लेबाजी के ऊपर, अब गेंदबाजी के ऊपर भी बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा। और Krunal man of the match, और कृणाल को मैन ऑफ द मैच के लिए वहां इनवाइट किया जा रहा है, तो प्लीज आप वहां जाइए और ट्रॉफी और वाउचर आपको मिलेगा आकांक्षा एंटरप्राइज की ओर से और होशियारी की ओर से आपको पांच सौ रुपये का वाउचर और ट्रॉफी दी जाएगी। कृणाल सुभाष भाई के हस्तक से मैन ऑफ द मैच दिया जाएगा, तो सुभाष भाई को भी आना है और कृणाल को भी जल्दी से आना है। तो आज के दिन यहाँ से लेते हैं हम सब विदा। कल ठीक एक बजे यहाँ से मैच शुरू किया जाएगा, तो सभी को साढ़े बारह बजे रिपोर्टिंग करना है। Thank you.